Okay, good evening everyone and welcome to Testbook Super Coaching. आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है shubham agarwal और आज का हमारा स्पेशल सेशन बीएमसी का आप लोगों को सिविल इंजीनियरिंग कैप्सूल आज हम शुरू करने जा रहे हैं। तो इस सीरीज के अंदर, सिविल इंजीनियरिंग कैप्सूल की सीरीज के अंदर हम लोग सबसे पहली जो मैराथन सेशन करने जा रहे हैं that is on building materials and construction. क्योंकि आपका एग्जामिनेशन के अंदर सबसे ज्यादा अगर किसी एग्जाम से पूछे जाने वाला है तो सबसे पहले आपसे जो पूछा जाएगा that is on, सबसे ज्यादा किससे पूछा जाएगा? सबसे ज्यादा पूछा जाएगा तो बिल्डिंग मटेरियल से। और एक एक करके हम सभी सब्जेक्ट्स के ऊपर इसी तरह के सेशंस करने वाले हैं। इस सेशन को मैं आपको बता देता हूं, ये सेशन थोड़ा सा आपको एक सेशन के अंदर लगभग पूरा सब्जेक्ट कंप्लीट करना है, ठीक है ना। तो इस सेशन के अंदर सारे इंपॉर्टेंट टेबल्स, सारे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट। अब जैसे बीएमसी तो फॉर्मूला तो नहीं होगा, लेकिन बाकी के सारे सब्जेक्ट्स में तो फॉर्मूले होंगे ही, ठीक है ना। तो उसके अंदर फॉर्मूलेज भी रहेंगे। इसीलिए आप सभी लोगों को इस बात का ख्याल रखना है कि हमें इस सेशन को पूरा कंप्लीट करना है। देखिए मैं आपको एक चीज बता देता हूं, पढ़ने का मन हो सकता है बहुत ही कम बच्चे हों जिनको करता हो, ठीक है ना, लेकिन ये मेहनत ही है जो हमें आगे ले जाएगी, ये मेहनत ही है जो हमारे सपने पूरे करेगी, ये मेहनत ही है आने वाले समय में हमें जेई ओए जेई से जेई साहब कहलाएगी। So I want to know from every one of you that everyone, आप सब में से कितने लोग ऐसे हैं जो इस सेशन को पूरी तरह से कंप्लीट करने वाले हैं, जिनको लगता है कि वो पूरी तरह से कंप्लीट कर सकते हैं, then you can comment in the comment section, yes I am ready with hundred power of hundred power of the full energy, ठीक है ना। तो पूरी एनर्जी के साथ हम लोग को, कोशिश करेंगे कि इस सेशन को कंप्लीट करें। इस सेशन के अंदर क्या रहेगा मैं बता देता हूं। इस सेशन के अंदर हम लोग पूरी बिल्डिंग मटेरियल को एक बार में रिवाइज करेंगे और हर टॉपिक के ऊपर कुछ कुछ क्वेश्चन मैं दूंगा, आपको कराऊंगा भी, लेकिन इसके साथ साथ कुछ कुछ क्वेश्चन से तो काम नहीं चलने वाला है। तो इसीलिए आज हम लोग बिल्डिंग मटेरियल्स का पूरा रिवीजन करेंगे और रिवीजन के साथ साथ अगले सेशन के अंदर यानी कि कल के सेशन के अंदर 120 प्लस क्वेश्चन जो भी टॉप क्वेश्चन थ्रू आउट बीएमसी हो सकते हैं उनको कल करेंगे। परसों ऐसे ही नया सब्जेक्ट रिवाइज करेंगे, फिर अगले दिन उसके ऊपर क्वेश्चन करेंगे, फिर अगला सब्जेक्ट रिवाइज करेंगे, फिर उसके ऊपर क्वेश्चन करेंगे। इस तरह से हम पूरी सिविल इंजीनियरिंग को रिवाइज भी करेंगे और उसके ऊपर क्वेश्चंस भी लगाएंगे, क्योंकि एग्जाम के अंदर, ठीक है ना, हमें रिवीजन पूरी तरह से करके जाना है और क्या कहते हैं इसके साथ साथ क्वेश्चंस भी करके जाने हैं। इसमें जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम एक बच्चों के लिए बनती थी वो रिवीजन की थी, वो मैंने सॉल्व कर दी, ठीक है ना, इन इस तरह के कैप्सूल सेशन से। दूसरी जो प्रॉब्लम बनती थी वो बनती थी शॉर्ट नोट्स की, तो मैं आपको बता देता हूं हर एक रिवीजन सेशन के आपको शॉर्ट नोट्स मेरे टेलीग्राम ग्रुप, ग्रुप के में आपको मिल जाएंगे। तो टेलीग्राम ग्रुप का नाम क्या है?
shubham agarwal sir testbook. क्या नाम है, सब लोग लिखकर बताएंगे, shubham agarwal sir testbook. जो बच्चे नए हो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाएं, लिंक लगा हुआ मिल जाएगा shubham agarwal sir testbook का, उस पर क्लिक करके टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। और सेशन के बाद, ठीक है ना, मैं उसके शॉर्ट नोट्स भी आप लोगों को प्रोवाइड कर दूंगा। लेकिन चलिए शुरुआत करते हैं इस सेशन को बिना रुके, ठीक है ना। तो शॉर्ट नोट्स भी आप लोग डाउनलोड कर पाएंगे, ठीक। चलिए अब यहां पर रही बात, ठीक है, कि हम इसके अंदर पूरा रिवीजन एक सेशन के अंदर करेंगे। उसके बाद भी आपको लगता है कि कोई प्रॉब्लम और है जिससे आप फेस कर रहे हैं और आपको प्रॉब्लम फेस हो रही है और आपकी बात मुझ तक पहुंचनी चाहिए, then you can email me on shubham dot agarwal dot faculty at the rate testbook dot com. और पीडीएफ जैसा कि मैंने आपको बताया मेरे टेलीग्राम ग्रुप द्वारा आपको मिलेगी, जिसका नाम है shubham agarwal sir testbook, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की और एक जानदार सेशन को शुरू करेंगे। देखिए सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि इस पूरे क्लास के अंदर किस किस टॉपिक का आप रिवीजन करने वाले हैं। सीमेंट का करने वाले हैं, कंक्रीट का अलग से आएगा, ठीक है ना, ब्रिक क्योंकि कंक्रीट अपने आप में एक सब्जेक्ट है, टिम्बर का करेंगे, स्टोन्स का करेंगे, लाइम का करेंगे, बिटुमिन का करेंगे, तार का करेंगे, पेंट का करेंगे, वार्निश का करेंगे, मोटार का करेंगे, ग्लास का करेंगे, टाइल का करेंगे, प्लास्टरिंग का, डैम प्रूफिंग का, पोजोलाना का और एस्बेस्टॉस का। ये सारे टॉपिक्स इस पर्टिकुलर क्लास के अंदर कवर किए जाने वाले हैं, ठीक है। इसमें कि मैंने इसको तीन तरह से बांट भी दिया है, जिससे कि आपको पता चले कि सबसे ज्यादा सवाल कहां से आते हैं, इन पहले दो टॉपिक से आते हैं। उसके बाद जनरली इनसे काफी ज्यादा क्वेश्चंस आते हैं और इनसे एक आध एक आध क्वेश्चन हर साल एग्जाम के अंदर आता रहता है, तो इसके लिए भी आप सभी लोग रेडी रहेंगे। चलिए रही बात, सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं ब्रिक्स के साथ। देखिए ब्रिक का अगर हम बात करते हैं तो इंडियन स्टैंडर्ड कोड जिसके लिए आप फॉलो करते हैं that is 1077। एक चीज आप सभी लोग याद रखेंगे, देखिए मैं तो रिवाइज कराऊंगा ही कराऊंगा, लेकिन जो क्लास में इन्वॉल्व होगा वही इवॉल्व होगा। तो कोशिश करें कि सभी बच्चे कमेंट सेक्शन में जितना लिखते रहें, जितना भी आपको उसके बारे में पता है लिख लिख कर याद करें, ठीक है ना। तो आप जितना इन्वॉल्व होंगे मैं आपको उतना ही इवॉल्व करने में मदद कर पाऊंगा। हो सकता है यूट्यूब के द्वारा कुछ बफरिंग का छोटा मोटा इशू आ रहा है, ठीक है ना, तो जिन बच्चों को भी ये बफरिंग का इशू फेस हो वो थोड़ा सा अपने आप को संभाल कर बैठाएंगे, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि ये इशू बाद में नहीं आ रहा है, लाइव में आ रहा है। हमने यूट्यूब को कंप्लेन कर दी है और हो सकता है एक आध दिन के अंदर ये प्रॉब्लम भी आपकी सॉल्व हो जाए, ठीक है ना। तो हमारी तरफ से कोई एरर नहीं है, बच्चों की तरफ से कोई एरर नहीं है, यूट्यूब की तरफ से ही है। अब यह आपके और मेरे कंट्रोल में नहीं है, ठीक है ना। तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए इंडियन स्टैंडर्ड कोड का कहना यह है कि मैं एक ब्रिक को ब्रिक तब कह सकता हूं जब उसकी लेंथ 300 mm से ज्यादा ना हो, ठीक है ना, अगर उसकी विड्थ जो है 150 mm से ज्यादा ना हो और उसकी जो थिकनेस है वो 100 mm से ज्यादा ना हो। हालांकि एक मॉडुलर ब्रिक की जो आपकी साइज होती है वो 19 इंटू नाइन इंटू नाइन सेंटीमीटर होती है। अगर साइज लेंथ में 300 एमएम से ज्यादा, विड्थ में 150 एमएम से ज्यादा, थिकनेस में 100 एमएम से ज्यादा होता है तो मैं उसे ब्लॉक बुलाता हूं। क्या बुलाता हूं? ब्लॉक। अब ये ब्रिक जो है मेरा एक आर्टिफिशियल मटेरियल है जो कि हमने बनाया है, ठीक है ना, जिसके अंदर मेजर इंग्रेडिएंट सिलिका का होता है 50 से 60%, एलुमिना 20 से 30%, उसके बाद अगर मैं बात करता हूं लाइम की तो वो भी होता है 4 से 5%, आयरन ऑक्साइड जो है वो 5 से 6% और मैग्नीशिया लेस देन 1%। लेकिन इसके अंदर अगर आप बात करते हैं सिलिका, सिलिका आपको क्या प्रोवाइड करता है? स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने का काम करता है। एलुमिना जो आपको शेप एंड साइज ब्रिक का मिल रहा है तो वो रिक्वायर्ड प्लास्टिसिटी आपको एलुमिना प्रोवाइड करता है ताकि वो रिक्वायर्ड शेप एंड साइज आप दे पाए, ठीक है ना। और सिलिका उसकी शेप एंड साइज में आपको स्ट्रेंथ देता है। लाइम जो है कोशिश करता है कि आपकी ब्रिक के अंदर श्रिंकेज ना हो, क्रैकिंग ना हो, वर्पेज ना हो। लेकिन उसके साथ साथ आयरन ऑक्साइड की बात की जाए तो आयरन ऑक्साइड ब्रिक का जो लाल रंग है, रेडिश ब्राउन कलर है, वो बेसिकली इसी आयरन ऑक्साइड की वजह से होता है, ठीक है ना। वहीं पे मैग्नीशिया जो है अगर आप देखेंगे तो ब्रिक को थोड़ा थोड़ा येलोइश शेड भी देखने को मिलता है हमें उसके अंदर, तो वो जो येलोइश टिंग शेड होता है वो मैग्नीशिया की वजह से होता है और मैग्नीशिया की परसेंटेज एक ब्रिक के अंदर लेस देन 1% होती है। वहीं पर अगर बात की जाती है एक ब्रिक को मैन्युफैक्चर करने के बेसिकली चार छोटे से सीक्वेंशियल स्टेप्स हैं, एक के बाद एक स्टेप। पहला स्टेप है प्रिपरेशन ऑफ क्ले, दूसरा है आपका मोल्डिंग ऑफ ब्रिक्स, फिर तीसरा है उसको ठंडा करना है, ठीक है ना, ड्राई करना है, ठीक है ना, और मतलब ठंडा करने मतलब ड्राई करना है, उसको सुखाना है, और उसके बाद उसकी बर्निंग करनी है, ठीक है ना। बर्न कितने डिग्री टेम्परेचर पर करेंगे आप हमें बताएंगे। अब यहां पर प्रिपरेशन करते समय भी इसमें कुछ स्टेप्स आपको फॉलो करने होते हैं और ये भी कुछ सीक्वेंशियल स्टेप्स हैं। सबसे पहला स्टेप है अनसॉइलिंग। जिस भी जमीन से आप चाहते हैं उस जमीन से आप मिट्टी निकालेंगे, लेकिन ऊपर की कुछ मिट्टी को हटा दिया जाता है, इसलिए हटा दिया जाता है क्योंकि उसके अंदर काफी सारी गंदगी भी होती है, ठीक है ना। तो वो ऊपर की जो करीब 20 सेंटीमीटर की जो थिकनेस की सॉइल है उसको रिमूव कर दिया जाता है। उसके नीचे डिगिंग की जाती है। डिगिंग बेसिकली नीचे की 60 से 120 सेंटीमीटर की डेप्थ में की जाती है और वो मिट्टी वहीं से ऑब्टेन की जाती है। उसके बाद उसको निकाल के जमीन पर रख दिया जाता है, उसको क्लीन किया जाता है। अगर उसमें किसी तरह की कोई छोटी थोड़ी बहुत गंदगी है तो उसको निकाल देते हैं। उसके बाद हम वेदरिंग करते हैं ताकि उसको थोड़ा सॉफ्ट बनाया जा सके क्योंकि वो मिट्टी नीचे दबी हुई थी। उसके बाद ब्लेंडिंग की जाती है ताकि उसके अंदर रिक्वायर्ड इंग्रेडिएंट्स को मिलाया जा सके। एंड फाइनली टेम्परिंग की जाती है पग मिल में। इसको और हम क्या कहते हैं आप मुझे बताएंगे। तो टेम्परिंग की जाती है पग मिल में कि आप रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ वाटर उसके अंदर मिला देते हैं। मिलाने की मदद से क्या होता है? मिलाने की मदद से यह होता है कि भाई आप उसको रिक्वायर्ड प्लास्टिसिटी दे पाते हैं ताकि आप उसको जिस शेप और साइज में मोल्ड करना चाहते हैं मोल्ड कर पाए, ठीक है ना। इसी टेम्परिंग को एक और नाम से बुलाया जाता है नीडिंग, और इसको पगमिल में किया जाता है, इसीलिए इसको पगिंग के नाम से भी बुलाया जाता है, ठीक है ना। अब इसको मोल्ड करने के लिए आप चाहे लकड़ी का मोल्ड ले आए, आप चाहे स्टील का मोल्ड ले आए, ठीक है ना। अब जो मोल्ड है उसका साइज लगभग 8 से 12% ज्यादा रखा जाता है, ताकि जब श्रिंकेज होने के बाद, सूखने के बाद भी ब्रिक का जो साइज रिड्यूस है वो एक्चुअल साइज के बराबर आ जाए। ठीक है, मोल्ड मैंने कर दिया। अब मोल्ड करने के बाद मैं उसको क्या करूंगा, ठीक है ना, उसको कोशिश करूंगा थोड़ा सुखाऊंगा। सुखाऊंगा इसलिए क्योंकि अगर मैं डायरेक्टली उसकी बर्निंग कर देता तो उसके अंदर क्रैक पड़ जाते, इसीलिए मैंने कोशिश करी कि पहले उसको सुखाया जाए। सुखाने से भी उसमें कुछ स्ट्रेंथ आ जाती है, लेकिन इतनी स्ट्रेंथ नहीं आती कि मैं उसको डायरेक्टली इस्तेमाल कर सकूं। ठीक है ना, जो उसके अंदर स्ट्रेंथ सुखाने से आ जाती है वो लगभग 15 से 25 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर की होती है, यानी कि लगभग लगभग आप कह सकते हैं डेढ़ से ढाई न्यूटन पर एमएम स्क्वायर, डेढ़ से ढाई न्यूटन पर एमएम स्क्वायर की स्ट्रेंथ आ जाती है। लेकिन इतनी स्ट्रेंथ काफी नहीं होती, क्योंकि एक ब्रिक को बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में इस्तेमाल करने के लिए उसकी मिनिमम स्ट्रेंथ कितनी होती है, it should not be less than 3.5 newton per mm square. अब ध्यान दिया कि मैंने कहा चलो ठीक है भाई ऐसा कर देंगे, तो फिर सुखा दिया, सुखाकर भाई साहब उसका मॉइस्चर कंटेंट रिड्यूस कर दिया। कितने परसेंट मॉइस्चर कंटेंट तक रिड्यूस किया, दो परसेंट मॉइस्चर कंटेंट तक रिड्यूस किया। दो परसेंट तक रिड्यूस करने के बाद उसकी बर्निंग की गई। बर्निंग जो है वो लगभग 900 से 1200 डिग्री सेल्सियस पर की जाती है, जिसकी वजह से ब्रिक के अंदर अच्छी खासी स्ट्रेंथ आ जाती है, अच्छी खासी हार्डनेस आ जाती है, अच्छी खासी ड्यूरेबिलिटी आ जाती है। लेकिन आपसे दो नए सवाल भी बनाए जा सकते हैं कि आप मुझे डिहाइड्रेशन टेम्परेचर बता दीजिए ब्रिक का, that is 400 to 650 degree Celsius. आपसे ऑक्सीडेशन टेम्परेचर पूछा जा सकता है साढ़े छह से साढ़े छह सौ से नौ सौ डिग्री सेल्सियस। वर्टिफिकेशन टेम्परेचर पूछा जा सकता है, ठीक है, तो आप बता सकते हैं 900 से 1200 डिग्री सेल्सियस, ठीक है ना। तो कोशिश करेंगे कि जितना लिख सकते हैं लिखें, क्योंकि आज की करी हुई मेहनत ही कल काम आएगी। Today your learning will be tomorrow's earning. तो जो आज आप मेहनत कर जाएंगे वो कल आपको फ्यूचर में नजर आएगी और आप याद करेंगे इन दिनों को। चलिए कोशिश करते हैं। अब मैंने जो ब्रिक बनाई उस ब्रिक के अंदर ऊपर एक ऐसा घेराव सा बनाया जाता है जिसे मैं कहता हूं फ्रॉग, ठीक है ना। अब ये फ्रॉग जो है इसका जनरली साइज जो होता है 10 centimetre into four centimetre into one centimetre होता है, लेकिन कई कई जगहों पर यह 1 सेंटीमीटर की बजाय 2 सेंटीमीटर भी लिखा गया है। तो कहीं पे एक लिखा हो, कहीं पे दो लिखा हो, बुरा मानने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। अब इस फ्रॉग को बनाने के लिए किस इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल करते हैं पूछा जा सकता है, तो स्टॉक बोर्ड का इस्तेमाल करते हैं। स्टॉक बोर्ड का अपना क्या साइज होता है, 21 इंटू दस इंटू छह सेंटीमीटर होता है। एक ब्रिक को जब ड्राई किया जाता है तो उसको ड्राई करने के लिए पैलेट बोर्ड की जरूरत पड़ती है, और पैलेट बोर्ड का अपना क्या साइज होता है, तीस इंटू बारह इंटू एक सेंटीमीटर। तो जितना याद रख सकते हैं उतना याद रखेंगे हम लोग, कोशिश करेंगे बहुत अच्छा करने की, ठीक है भाई। अब इसके बाद अगर आ जाती है तो देखिए उनके शेप के हिसाब से कई बार हमने देखा एग्जाम के अंदर शेप दे देते हैं, कहते हैं बताओ पहचान के कि भाई साहब ये कौन सी ब्रिक है। तो जैसे कि मैं खासकर बता देता हूं, बुल नोज ब्रिक जो एक एंड से क्या होती है, कर्व्ड होती है। अगर दोनों एंड से कर्व्ड है तो उसे हम काउ नोज ब्रिक बोल देंगे, ठीक है ना। वहीं पर आपकी एक हो जाएगी कैंट ब्रिक, ये कई बार एग्जाम में पूछी गई है, जिसको साइड से क्या किया जाता है, कट कर दिया जाता है, that is can't brick. जो ऊपर से चकोर टाइप की हो, चकोर कह रहा हूं मैं, ट्रायंगुलर टाइप की होती है, इस तरह की ब्रिक, ये ये कई बार पूछी जाती है। This is nothing but coping brick, इसको हम कोपिंग ब्रिक के नाम से जानते हैं और इसे टॉप ऑफ the wall पर लगाया जाता है। अगर आपसे इस तरह से भी सवाल बनाया जा सकता है कि मुझे परफोरेटेड ब्रिक बता दीजिए कि उसकी वाटर एब्जॉर्प्शन लिमिट क्या होती है या उसकी स्ट्रेंथ बता दीजिए, तो एक परफोरेटेड ब्रिक की मिनिमम स्ट्रेंथ सात न्यूटन पर एमएम स्क्वायर। खास बात यह है कि आप केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर में बात करते हैं, then it is 70 KG per centimetre square, कम से कम इतनी होनी चाहिए। खास बात यह है आपसे हॉलो ब्रिक की भी पूछी जा सकती है, तो हॉलो ब्रिक की जो स्ट्रेंथ है वो कम से कम मतलब मिनिमम स्ट्रेंथ के बराबर ही होती है, जिसको हम कहते हैं साढ़े तीन newton per mm square. KG per centimetre square में बोलेंगे तो कितनी हो जाएगी, पैंतीस केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। खास बात यह है कि आपसे पेविंग ब्रिक की भी स्ट्रेंथ पूछी जा सकती है। पेविंग ब्रिक एक हैवी ड्यूटी ब्रिक होती है जिसकी स्ट्रेंथ मिनिमम 40 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर होती है, लेकिन अगर आप केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर में कहते हैं तो 400 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है ना। मैं खास उन उनका नाम ले रहा हूं जो आपसे बहुत ज्यादा चांसेस हैं पूछे जाने के, ठीक है भाई, मेरे को इसके बारे में पता चल गया। अब जैसे कि बुलनोज ब्रिक, ठीक है ना, जिसका एक एंड क्या है, कर्व्ड है। काउ नोज ब्रिक जिसके दो एंड कर्व्ड होते हैं, ठीक है ना। कोपिंग ब्रिक जो ऊपर से ट्रायंगुलर होती है। चैनल ब्रिक जो बेसिकली क्या होती है, ड्रेन जिससे बनाया जा सकता है। एक जनरल ब्रिक मेरी कुछ ऐसी होती है, लेकिन एक ड्रेन ब्रिक जो है ऊपर से थोड़ी सी कर्व्ड होती है, जिसको जोड़कर आप क्या बना सकते हैं, नाली बना सकते हैं। इसलिए इसका इस्तेमाल ड्रेन्स बनाने में काम आता है। रिसेंटली एक एग्जाम के अंदर पूछा गया था, ठीक है भाई। उसके बाद हॉलो ब्रिक की जैसे कि हम लोग बात कर रहे थे, तो कई बार यह सवाल पूछा जाता है कि हॉलो ब्रिक का इस्तेमाल कहां किया जाता है। हॉलो ब्रिक का इस्तेमाल thermal insulation as well as sound insulation में किया जाता है। इसकी जो मिनिमम स्ट्रेंथ है, जैसा कि मैंने बताया, साढ़े तीन न्यूटन पर एमएम स्क्वायर या फिर पैंतीस केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर होती है। वाटर एब्जॉर्प्शन लिमिट क्या है कि भैया बीस परसेंट से पानी ज्यादा एब्जॉर्ब ना करे, कितने समय में, चौबीस घंटे में, ठीक है ना, कितने समय में, चौबीस घंटे में। ये किस तरह के पानी में एब्जॉर्प्शन टेस्ट किया जाता है, कोल्ड वाटर में किया जाता है या हॉट वाटर में किया जाता है। This test is performed under cold water, ठीक है। अगला जो है पेविंग ब्रिक, जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसको स्ट्रीट्स में इस्तेमाल किया जाता है पेव करने के लिए, क्योंकि इसकी रेजिस्टेंस टू एब्रेशन बहुत अच्छी होती है और रेजिस्टेंस टू एब्रेशन बढ़ाने के लिए इसके अंदर एक केमिकल की प्रेजेंस ज्यादा रखी जाती है, that is iron oxide. इसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ की बात की जाए तो कम से कम 40 newton per mm square, water absorption limit पांच परसेंट, ठीक है ना, किसी भी हाल में दस परसेंट से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, लेकिन पूछेंगे तो कितने कहेंगे आप सब लोग, पांच परसेंट लिखकर बताएंगे। देखिए कोशिश करनी है जो यहां हाथ बांध कर बैठा है एग्जाम में भी बैठा रह जाएगा, ठीक है ना। महीनों की मेहनत आपको एज it is they रहा हूं, अब ये आपके ऊपर है कि कितना आप मेहनत कर जाएं, कितना इस सेशन का इस्तेमाल कर जाएं। ठीक है भाई, कोशिश करते हैं हम, मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं, आपको भी पूरी कोशिश करनी है। परफोरेटेड ब्रिक, जिसके अंदर परफोरेशंस होती हैं, छेद होती हैं, इससे आप रीइंफोर्स्ड ब्रिक वर्क कर सकते हैं, ठीक है ना। इसकी मिनिमम कंप्रेसिव स्ट्रेंथ सात newton per mm square, water absorption limit बीस परसेंट होती है। वहीं पे अगर मैं हैवी ड्यूटी ब्रिक की बात करता हूं तो इसको एक और नाम से जाना जाता है इंजीनियरिंग ब्रिक। तो बड़ी-बड़ी जो न्यूक्लियर पावर प्लांट्स हैं, हैवी ब्रिजेस हैं, लॉन्ग स्पैन के ब्रिजेस हैं, मल्टी स्टोरी बिल्डिंग्स हैं, उनमें जहां पर आपको ज्यादा स्ट्रेंथ के लिए ब्रिक्स की रिक्वायरमेंट होती है वहां पर हैवी ड्यूटी ब्रिक्स का इस्तेमाल किया जाता है। इनकी मिनिमम स्ट्रेंथ चालीस न्यूटन पर एमएम स्क्वायर होती है और इनकी वाटर एब्जॉर्प्शन लिमिट जो होती है दस परसेंट। हालांकि एक नॉर्मल ब्रिक की डेंसिटी आप मुझे बताएंगे, लेकिन हैवी ड्यूटी ब्रिक की जो डेंसिटी है it should not be less than twenty five hundred KG per metre cube. लेकिन एक नॉर्मल ब्रिक की जो डेंसिटी होती है, ठीक है ना, that density normal brick की इज अठारह सौ से लेकर दो हज़ार केजी पर मीटर क्यूब। एक नॉर्मल ब्रिक की जो वजन है वो लगभग लगभग तीन से साढ़े तीन किलो होता है। तो आपसे ये सब एग्जाम में पूछा जा सकता है। वहीं पर ब्रिक्स में कई तरह के टेस्ट किए जाते हैं, compressive strength test, water absorption test, ठीक है ना, आपका हो गया efflorescence test, warpage test, shape and size test. Compressive strength test के लिए कई बार आपसे कोड के ऊपर भी सवाल पूछा गया है और टेस्ट करने के लिए कितने सैंपल्स की जरूरत होती है यह भी एग्जाम में पूछा गया है। जैसे कंप्रेसिव स्ट्रेंथ टेस्ट के लिए हम I S three four nine five part one को फॉलो करते हैं। अगर आपने कल की क्लास करी हो तो उसमें इसी के ऊपर क्वेश्चन भी था, ठीक है ना। Number of samples required for compressive strength test, आपको कम से कम छह ईंटों की जरूरत पड़ेगी। वाटर एब्जॉर्प्शन टेस्ट परफॉर्म करने के लिए आप पार्ट टू का इस्तेमाल करेंगे और कम से कम आपको पांच ईंटों की जरूरत पड़ेगी। एफ्लोरेसेंस टेस्ट के लिए आपको पार्ट थ्री का इस्तेमाल करना है। वार्पेज टेस्ट करने के लिए आपको पार्ट फोर का इस्तेमाल करना है। कौन से इंडियन स्टैंडर्ड कोड का लिखकर बताएंगे? I S three four nine five, जिसमें कि कम से कम दस ईंटों की जरूरत पड़ती है। और सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला सवाल, डायमेंशन टेस्ट के लिए आप किस इंडियन स्टैंडर्ड कोड को फॉलो करते हैं? तो ब्रिक के लिए सबसे important Indian standard code is one zero seven seven और इसके लिए कम से कम बीस ईंटों की जरूरत पड़ती है। कितनी ईंटों की जरूरत पड़ती है? कम से कम बीस ईंटों की जरूरत पड़ती है। वहीं पे आपसे स्ट्रेंथ के ऊपर भी सवाल पूछे जा सकते हैं, जैसे कि फर्स्ट क्लास ब्रिक जो होती है उसकी मिनिमम स्ट्रेंथ 10.5 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर, यानी कि 105 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है ना। वहीं पे सेकंड क्लास ब्रिक की जो स्ट्रेंथ होती है कम से कम कितनी होनी चाहिए? सात न्यूटन पर एमएम स्क्वायर, यानी कि सत्तर केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। वहीं पे थर्ड क्लास ब्रिक की कम से कम स्ट्रेंथ कितनी होनी चाहिए? फाइव न्यूटन पर एमएम स्क्वायर, यानी कि पचास केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। कॉमन ब्रिक की कम से कम एक ब्रिक को अगर आप इस्तेमाल भी करना चाहते हैं तो कम से कम उसकी स्ट्रेंथ साढ़े तीन न्यूटन पर एमएम स्क्वायर यानी कि पैंतीस केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर होनी चाहिए। आप उसको ग्रेड के हिसाब से भी देख सकते हैं। ग्रेड ए की स्ट्रेंथ 105 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर कम से कम। ग्रेड ए ए की अभी रिसेंटली एक एग्जाम में पूछा गया है 140 KG per centimetre square. Grade B की 70 KG per centimetre square, grade C की 35 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये सब सवाल आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। चलिए उसके बाद अगर मैं आ जाता हूं तो आपसे वाटर एब्जॉर्प्शन के ऊपर भी सवाल पूछा जा सकता है। देखिए वाटर एब्जॉर्प्शन लिमिट जो है फर्स्ट क्लास ब्रिक की 20% होती है, सेकंड क्लास ब्रिक की 22% होती है और थर्ड क्लास ब्रिक की कहीं पे 24% भी दिया रहता है, कहीं पे 25% भी दिया रहता है। तो इन दोनों के हिसाब से हो सकती है। दूसरा, आपसे इंडियन स्टैंडर्ड कोड 1077 एक बात और भी कहता है कि भाई साहब अगर क्लास ऑफ ब्रिक 12.5 तक है तो मैं 20% की वाटर एब्जॉर्प्शन लिमिट अलाउ करता हूं, लेकिन अगर क्लास ऑफ द ब्रिक 12.5 से ज्यादा है तो मैं सिर्फ 15% का अलाउ करता हूं। और इसके ऊपर सवाल ssc je में भी पूछा जा चुका है। ठीक है भाई, एक कोशिश और। ठीक है, अब उसके बाद अगर मैं आ जाता हूं तो एफ्लोरेसेंस टेस्ट, जिसपे काफी बार सवाल आता है। एफ्लोरेसेंस होने की वजह सबसे पहली बात एल्कलीज है, यानी कि एल्कलीज जो हैं वाटर एब्जॉर्ब कर लेते हैं एटमॉस्फेयर में से और बेसिकली क्या कर देते हैं, ईंट को डैम्प बना देते हैं। वो इंडिकेट होता है इस, इस तरह के व्हाइट पाउडर की वजह से। अगर यही ब्रिक के 10% हिस्से में हो जाता है तो मैं इसे स्लाइट एफ्लोरेसेंस कहता हूं। अगर यही ब्रिक के 50% तक के हिस्से में हो जाता है तो मैं इसे मॉडरेट एफ्लोरेसेंस कहता हूं। और यही अगर ब्रिक के 50% से ज्यादा हिस्से में हो जाता है तो मैं इसे हेवी या फिर सीरियस एफ्लोरेसेंस कहता हूं। किसी भी तरह की ब्रिक के अंदर हेवी या फिर सीरियस एफ्लोरेसेंस को अलाउ नहीं किया जाता। जैसे कि अप टू 12.5 के ग्रेड की या फिर क्लास की ब्रिक है तो उसके अंदर मॉडरेट एफ्लोरेसेंस अलाउ कर दिया जाता है, लेकिन अगर वो 12.5 से बड़े ग्रेड की ब्रिक है तो उसके अंदर स्लाइट एफ्लोरेसेंस ही अलाउ किया जाएगा। सबको क्लियर है? तो सब लोग क्लियर लिखकर जरूर बताते रहेंगे भाई, सबको क्लियर है? ठीक है भाई। अब यहां पर अगला जो यहां पर आ जाता है शेप एंड साइज टेस्ट। देखिए बेसिकली यहां पर एक ब्रिक का जो साइज है कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। अगर वो आपसे स्टैंडर्ड साइज पूछता है, अगर वो आपसे मॉडुलर साइज पूछता है एक मॉडुलर ब्रिक का, that is 19 into nine into nine centimetre. But अगर वो आपसे नॉमिनल साइज पूछता है तो विद मोटार वाला साइज हुआ। स्टैंडर्ड साइज या modular size is without mortar including the thickness of mortar 19 into 9 into 9, but including the thickness of mortar that size becomes nominal size 20 into 10 into 10 centimeter. अगर वो आपसे कन्वेंशनल साइज पूछता है तो 23 into 11.2 into 7 centimeter. वहीं पे अगर आपसे नॉमिनल साइज पूछा जाता है तो that is 23 into 11.4 into 7.4।
0.6 सेंटीमीटर। जितना कोशिश करके लिखेंगे, हो सकता है पीछे रह जाए, हो सकता है गलत हो जाए, हो सकता है डिमोटिवेशन आए, हो सकता है कि दूसरा अच्छा कर रहा है, लेकिन जो करता रहेगा, जो आखिरी तक करेगा, वो आगे बढ़ जाएगा। ठीक है ना। आपको स्ट्रेटेजी पता है, करके आपको दिखाना है। सभी बच्चों की तरफ से सेशन में लाइक होने चाहिए। अब यहां पर जैसे कि मैंने आपसे कहा कि डायमेंशन टेस्ट के लिए मिनिमम 20 ईंटों की जरूरत होती है, वारपेज टेस्ट के लिए मिनिमम 10 ईंटों की जरूरत होती है और कंप्रेसिव स्ट्रेंथ टेस्ट के लिए कम से कम 6 ईंटों की जरूरत पड़ती है। वहीं पर अगर मैं यहां पर आ जाता हूं, आपसे एक सवाल और भी बनाया जा सकता है, जैसे कि मुझे बता दीजिए कि ब्रिक को बेसिकली कितनी क्लासों में बांटा जाता है। चार क्लासों में बांटा जाता है, class one, class two, class three and class four. Class one की ब्रिक का इस्तेमाल फेसिंग वर्क में किया जाता है, एक्सपोज्ड मैसनरी वर्क में, ये कई बार सवाल पूछा गया है, ठीक है ना। क्लास टू ब्रिक का इस्तेमाल जो होता है वो हिडन मैसनरी वर्क में किया जाता है। क्लास थ्री ब्रिक का इस्तेमाल जो है वो टेम्पररी स्ट्रक्चर्स को बिल्ड करने में लिया जाता है। और क्लास फोर ब्रिक जो होती है वो एक झामा ब्रिक होती है, वो एक ओवरबर्न ब्रिक होती है, इसलिए उसको एज अ बलास्ट, उसे रोड़ी बजरी की तरह इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है ना। वहीं पे अगर फर्स्ट क्लास ब्रिक की आपकी स्ट्रेंथ और वाटर एब्जॉर्प्शन रेशियो की हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं, लेकिन अगर आपसे इस तरह से सवाल पूछा जाता है कि मुझे ये बताइए कि एक अच्छी ब्रिक के लिए उसकी वाटर एब्जॉर्प्शन लिमिट क्या होनी चाहिए, और आपको ना दिया गया हो कि भाई मैं फर्स्ट क्लास की बात कर रहा हूं या कौन सी क्लास की ब्रिक की बात कर रहा हूं, तो आप सिंपली कह सकते हैं कि मेरे हिसाब से एक अच्छी ब्रिक वो ब्रिक है जिसकी स्ट्रेंथ, ठीक है ना, आ, कम से कम 10.5 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर हो, यानी कि हम तो चाहते हैं हर ब्रिक फर्स्ट क्लास ही हो, और वाटर एब्जॉर्प्शन लिमिट उसकी 20% हो, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। अब यहां पर अगला मैं बात करता हूं, तो जैसे कि कुछ क्वेश्चन, कुछ चुनिंदा क्वेश्चन करा रहा हूं, बाकी तो क्वेश्चन कल ही कराऊंगा, ठीक है ना। लेकिन जैसे कि good brick earth should contain dash of alumina, 20 से 30 परसेंट, पैंतीस से 40 परसेंट, पंद्रह परसेंट, नौ से 10 परसेंट। तो एक ब्रिक अर्थ के अंदर जो एलुमिना की परसेंटेज है वो 20 से 30 परसेंट के बीच में होनी चाहिए, ठीक है। अगला कहता है अब brick masonry could fail due to, एक ब्रिक मैसनरी किसमें फेल कर सकती है? Rupture along a vertical joint in a poorly bonded wall, या shear along a horizontal plane, या क्रशिंग ड्यू टू ओवरलोडिंग, या फिर एनी ऑफ these. तो देखिए सिंपल सी बात है, एक ब्रिक मैसनरी का जो फेलियर है वो जनरली किसकी वजह से होता है? वो क्रशिंग में भी फेल हो सकती है, वो शियर में भी फेल हो सकती है, वो रप्चर में भी फेल हो सकती है, एनी ऑफ these, यानी कि सरकारी ऑप्शन। Very nice everyone. चलिए अगला क्वेश्चन कहता है कि भाई the minimum compressive strength of second class brick should be, second class brick की कम से कम स्ट्रेंथ कितनी होनी चाहिए? 70, 90, 100 या 120 KG per centimetre square. The minimum strength could be आपकी 70 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर, या फिर आप कह सकते हैं 7 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर, ठीक है। तो कम से कम इतनी स्ट्रेंथ होनी चाहिए एक सेकंड क्लास ब्रिक की, ठीक है। तो ए आपका एक परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल कहता है the, the phenomena in which clay is made loose.
And any ingredient to be added to it is spread out on the top of the and turned and down. यानी कि कह रहा है कि भाई मैंने मिट्टी निकाली और मिट्टी निकाल के उसको लूज कंडीशन में छोड़ दिया, कोई इंग्रेडिएंट उसमें मिलाना था तो मिलाया, उसको मिलाया ऊपर नीचे करके ऐसे ऐसे करके मिला दिया, ठीक है ना, वर्टिकल डायरेक्शन में। इसको हम क्या कहते हैं? वेदरिंग कहते हैं, ब्लेंडिंग कहते हैं, टेम्परिंग कहते हैं, क्लीनिंग कहते हैं, हम इसे क्या कहेंगे, ठीक है ना। तो बेसिकली यहां पर ये कह सकते हैं कि इस तरह के सिचुएशन को हम क्या कहते हैं, इसको हम क्या कहेंगे भैया? हमारे पास यहां पर करीब करीब नौ स्टेप्स थे, इसके अंदर blending will be the right answer. बहुत अच्छे। अब यहां पर ध्यान देने की बात यह है कि आपसे इस तरह के मैच the following भी पूछे जा सकते हैं, hardness, water absorption, soundness, compressive strength. तो भाई साहब pressing the brick till it breaks, ये तो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ होगी, डी के साथ वन, एक ही ऑप्शन में आ रही है हालांकि, फिर भी। Hardness, no impression should be left on the surface of the brick, तो वो तो हम कील लेकर ऐसे स्क्रैच करके देखेंगे तो ए के साथ आ जाएगा सेकंड, ए के साथ सेकंड आ रहा है भैया, ठीक है ना, यानी कि ऑप्शन वैसे भी डी बनना है, जब पहला भी मैच हो गया, आखिरी भी मैच हो गया, इसके अलावा कोई ऑप्शन मैच ही नहीं हो रहा है, यानी कि D will be the right answer. ठीक है, अगला देख लेते हैं। ठीक है, अगला क्या कहते हैं, according to I S two one eight zero one nine eight eight what is the minimal bulk density of a heavy duty burn clay brick. एक नॉर्मल ब्रिक की जो डेंसिटी है वो बेसिकली कितनी होती है, 1.8 से 2 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब या फिर 1800 से 2000 केजी पर सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है, सॉरी केजी पर मीटर क्यूब। लेकिन अगर मैं यहीं पर एक हैवी ड्यूटी ब्रिक की बात करता हूं तो उसकी डेंसिटी कम से कम 2.5 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब यानी कि 2500 केजी पर मीटर क्यूब होनी चाहिए, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। बहुत बढ़िया, अगला देख लेते हैं भाई। Based on their physical and mechanical properties clay bricks are classified into dash classes, 6 classes, 2 classes, 4 classes या फिर 1 क्लास। तो भाई हमने अभी अभी चर्चा की है कि हम ब्रिक को बेसिकली 4 क्लासों में बांटते हैं। फर्स्ट क्लास ब्रिक का इस्तेमाल हम एक्सपोज्ड मैसनरी वर्क में करते हैं, सेकंड क्लास ब्रिक का इस्तेमाल हम लोग हिडन मैसनरी वर्क में करते हैं, थर्ड क्लास ब्रिक का इस्तेमाल हम लोग टेम्पररी स्ट्रक्चर्स को बिल्ड करने में करते हैं, और फोर्थ क्लास ब्रिक का इस्तेमाल जो कि ओवरबर्न ब्रिक या फिर एक झामा ब्रिक होती है उसका इस्तेमाल हम लोग एज अ बलास्ट करते हैं। तो यानी कि 4 will be the right answer. बहुत बढ़िया। बेरोजगार इंजीनियरिंग, अरे भाई सब बच्चे ऐसा ऐसा नाम रख दे रहे हैं आजकल, ठीक है। The permissible और allowable compressive stress F A C of a brick masonry does not depend on type and strength of the brick, efflorescence of the brick, strength of mortar या फिर स्लेंडरनेस रेशियो। देखिए एक परमिसिबल या फिर अलाउबल कंप्रेसिव स्ट्रेस एक ब्रिक मैसनरी की कभी भी, ब्रिक मैसनरी की, ठीक है ना, कभी भी एफ्लोरेसेंस ऑफ the brick पर डिपेंड नहीं करती, वो टाइप के ऊपर डिपेंड करेगी, आपने उसमें कैसी ब्रिक, कैसा मोटार, उसका क्या स्लेंडरनेस रेशियो है, इन सारे फैक्टर्स पे वो डिपेंड करती है, ठीक है ना आलम साहब। चलिए अगला यहां पर एक final question, as per I S 3102 1965 F one class brick The percentage water absorption after 24 hours of immersion in cold water shall not be, shall not exceed 20%, 12%, 25% या फिर 5%। तो F1 class बोला है उसने, F1 class brick यानी कि फर्स्ट क्लास ब्रिक। तो फर्स्ट क्लास ब्रिक की जो आपकी जो वाटर एब्जॉर्प्शन लिमिट है आप सब जानते हैं कि वो क्या है, 20% है, ठीक है ना। फर्स्ट क्लास ब्रिक की एब्जॉर्प्शन लिमिट इज 20%। चलिए एक और question, when the deposit of efflorescence is more than 10% but less than 50% of the exposed area of the brick, the presence of efflorescence is classified as, यानी कि एफ्लोरेसेंस ब्रिक के 10% से ज्यादा हिस्से में हुआ है लेकिन 50% से कम हिस्से में हुआ है, इस तरह की एफ्लोरेसेंस को हम लोग मॉडरेट एफ्लोरेसेंस की कैटेगरी में डालते हैं, ठीक है ना। अगर 50% से ज्यादा हिस्से में होता तो हम इसे क्या कहते, हम इसे सीरियस एफ्लोरेसेंस कहते। और किस तरह की ब्रिक में हम सीरियस एफ्लोरेसेंस अलाउ करते हैं आप सब कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है ना। अब वहीं पर आ जाते हैं सीमेंट के ऊपर। सीमेंट क्या है, एक बाइंडिंग मटेरियल है। क्या है, एक बाइंडिंग मटेरियल। सीमेंट के अंदर जो मेजर दो इंग्रेडिएंट होते हैं, एक है लाइम और एक है सिलिका। लाइम की बात की जाए तो lime 62 to 67% in the form of calcium oxide present होता है। यही सीमेंट को स्ट्रेंथ भी प्रोवाइड करता है और साउंडनेस भी प्रोवाइड करता है। वहीं पे सिलिका जो है 17 से 25% सिलिकॉन डाइऑक्साइड के फॉर्म में प्रेजेंट होता है और स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने का काम करता है, ठीक है ना। उसके बाद जो सबसे मेजर इंग्रेडिएंट है वो है एल्यूमिना, 3 से 8%, जो कि ब्रिक में 20 से 30% था। ब्रिक में सबकी परसेंटेज आप बताएंगे, सीमेंट में मैं बता रहा हूं, ठीक है ना। तो भाई एल्यूमिना का 3 से 8% यहां है, 20 से 30% वहां है, ठीक है ना। A L two O three के फॉर्म में ये आपको क्या देता है, यहाँ पे फ्लैश सेटिंग प्रॉपर्टी देता है। आयरन ऑक्साइड, ठीक है ना, आयरन ऑक्साइड यहां पर 3 से 4%, लेकिन वहां पर 5 से 6% था, ठीक है ना। F E two O three के फॉर्म में, जो कि यहां पर एक फ्लक्स की तरह भी काम करता है और एज वेल एज आपका रेडिश कलर प्रोवाइड करता है, लेकिन जो फाइनल कलर ग्रे कलर जो निकल के आता है सीमेंट का, वो इसी की वजह से निकल के आता है, that is iron oxide. Magnesia का परसेंटेज एक सीमेंट के अंदर जनरली 1 से 3% होता है, मैग्नीशियम ऑक्साइड के फॉर्म में एमजीओ, ठीक है ना, जो कि यहां पर उसको strength, hardness as well as yellow shade provide करने में मदद करता है। जिप्सम एक रिटार्डर की तरह काम करता है, ठीक है ना, in the form of calcium sulphate, जो कि लगभग लगभग अगर आप यहां पर बात करते हैं तो एक सीमेंट के अंदर आपको ये 3 से 4% की मात्रा में मिलेगा और ये उसके सेटिंग प्रोसेस को डिले करने के काम आता है। सल्फर जो कि 1 से 3% अगर रिक्वायर्ड परसेंटेज के अंदर है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन इससे ज्यादा होता है तो अनसाउंडनेस इन the cement के लिए रिस्पॉन्सिबल हो जाता है। एल्कलीज टू से वन परसेंट के बीच में इन द फॉर्म ऑफ किसके आप अवेलेबल होते हैं आप मुझे बताएंगे। लेकिन ये एल्कलीज एफ्लोरेसेंस के लिए रिस्पॉन्सिबल हो सकते हैं एक सीमेंट के अंदर, एक पेंट के अंदर, एक प्लास्टर के अंदर, ठीक है ना, अलग अलग चीजों के अंदर। यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है? सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये सोडा और पोटैश के फॉर्म में अवेलेबल होता है इन एनी सीमेंट, ठीक है ना। और यही एल्कलीज आपको ध्यान होगा तो ब्रिक के अंदर भी आप लोगों के लिए एफ्लोरेसेंस ला रहे थे। वो आपको बताना है कि कौन कौन से इंग्रेडिएंट हैं जो कि अनसाउंडनेस इन द सीमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ठीक। वहीं पे अगर मैं बात करता हूं तो इसी सीमेंट के अंदर चार तरीके के बॉक्स कंपाउंड फॉर्म होते हैं। एक का नाम है ट्राई कैल्शियम सिलिकेट, दूसरे का नाम है डाई कैल्शियम सिलिकेट, तीसरे का नाम है ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट और चौथे का नाम है टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनोफेरेट। इसमें सबसे पहले जो है वो है ट्राई कैल्शियम सिलिकेट। एक सीमेंट के अंदर अगर आप देखेंगे तो लगभग 45 से 65 परसेंट के बीच में अवेलेबल होता है। इसको हम प्यार से क्या बुलाते हैं? एलाइट बुलाते हैं। सब लोग लिखकर बताएंगे क्या बुलाते हैं? एलाइट बुलाते हैं, ठीक है ना। सबसे ज्यादा सीमेंटिंग प्रॉपर्टी अगर कोई देता है आपको सीमेंट के अंदर तो ट्राई कैल्शियम सिलिकेट देता है, ठीक है। तो मैक्सिमम सबसे अच्छी सीमेंटिंग प्रॉपर्टी इसी की होती है। अर्ली स्ट्रेंथ सीमेंट के अंदर इसी की वजह से मिलती है। यह हाइड्रेशन का प्रोसेस पानी मिलाने के लगभग एक हफ्ते के अंदर पूरा कर लेता है और इसी की वजह से आप कह सकते हैं कि फ्रॉस्ट एक्शन से रेजिस्टेंस एक सीमेंट की बढ़ जाती है। वहीं पे जो डाई कैल्शियम सिलिकेट है इसको मैं प्यार से बुलाता हूं छोटू भाई, ठीक है ना। छोटू भाई क्यों बुलाते हैं? क्योंकि भाई इसकी परसेंटेज जो है 15 से 35 परसेंट के आसपास है, लेकिन इसको हम प्यार से बिलाइट बुलाते हैं। ये अपना हाइड्रेशन का प्रोसेस कंप्लीट करने में लगभग एक साल लगाता है, ठीक है ना। क्योंकि भाई साहब ये स्ट्रेंथ जो है ट्राई कैल्शियम सिलिकेट के बाद सबसे ज्यादा दे रहा है, लेकिन हीट ऑफ हाइड्रेशन और रेट ऑफ हाइड्रेशन सबसे कम इसी का होता है। केमिकल रेजिस्टेंस से सबसे ज्यादा रेजिस्टेंस यही प्रोवाइड करता है। हीट ऑफ हाइड्रेशन ये लीस्ट प्रोड्यूस कर रहा है, यानी कि आराम से काम करता है, ज्यादा हीट प्रोड्यूस नहीं करता। रेट ऑफ हाइड्रेशन इसका कम है, स्ट्रेंथ अच्छी देता है, आराम से काम कर रहा है, घर के छोटे बच्चे की तरह छोटू भाई, ठीक है ना। अगला है यहां पर ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट, 6 से 14 परसेंट के आसपास। लेकिन वहीं पर अगर देखा जाए तो सबसे जल्दी पानी के साथ रिएक्ट करने वाला जो कंपाउंड है वो ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट है। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि मैक्सिमम एफिनिटी टुवर्ड्स वाटर किसकी होती है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट की, ठीक है ना। 24 आवर्स में अपना हाइड्रेशन प्रोसेस पूरा करता है, maximum heat of hydration produce करता है। लेकिन अगर जरूरत से ज्यादा मात्रा में सीमेंट के अंदर अवेलेबल हो जाए तो सीमेंट के अंदर क्रैक्स के लिए भी रिस्पॉन्सिबल हो सकता है, ठीक है ना। आपको अर्ली सेटिंग की प्रॉपर्टी ये प्रोवाइड करता है, किसकी? अर्ली स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है ट्राई कैल्शियम सिलिकेट। लेकिन अर्ली सेटिंग की प्रॉपर्टी कौन प्रोवाइड करता है? ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट, ठीक है। वहीं पर एक और है, ये आराम से अपना काम करते हैं, थोड़े गुस्सैल है, टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनोफेरेट, 10 से 18 परसेंट के बीच अवेलेबल होते हैं। इनको हम प्यार से फिलाइट बुलाते हैं। अच्छा, इनसे पहले वाले को हम प्यार से सिलाइट बुलाते थे, ठीक है ना। ध्यान देने की बात यह है कि इसका रेट ऑफ हाइड्रेशन मैक्सिमम होता है और जो स्ट्रेंथ जो हमें एक सीमेंट से चाहिए उसमें सबसे कम स्ट्रेंथ देने का काम यही करते हैं, ठीक है ना। इसीलिए इनको प्यार से निकम्मा भी बुलाया जाता है, लीस्ट स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने का काम यही कर रहे हैं, ठीक है ना। ये भी अपना 24 घंटे में हाइड्रेशन प्रोसेस पूरा कर लेते हैं। अब जैसे एग्जाम में पूछा जाए अगर कि भाई साहब decreasing order of binding property के हिसाब से लगा दीजिए, तो आप कैसे लगाएंगे? C three S, then C two S, then C three A और सबसे निकम्मा कौन? सी फोर ए एफ, ठीक है ना। लेकिन इसके साथ साथ अगर हीट ऑफ हाइड्रेशन के हिसाब से कह दे तो आप ये कह सकते हैं सबसे ज्यादा हीट प्रोड्यूस करने का काम करता है C three A, then C three S, then आपका सी फोर ए एफ, और सबसे कम हीट प्रोड्यूस करता है छोटू भाई सी टू एस। वहीं पर रेट ऑफ हाइड्रेशन के हिसाब से अगर पूछे तो आप कह सकते हैं क्या, सब लोग लिखकर बताएंगे, सी फोर ए एफ उससे कम सी थ्री ए, उससे कम सी थ्री एस और सबसे कम सी टू एस, छोटू भाई। तो सबसे कम हीट ऑफ हाइड्रेशन और सबसे कम रेट ऑफ हाइड्रेशन किसका है? छोटू भाई का है, सी टू एस यानी कि डाई कैल्शियम सिलिकेट, ठीक है। तो उनकी परसेंटेज भी मैंने आपको अभी बताई थी, लेकिन अगर आपसे एक एक पैरामीटर की मैं बात करता हूं तो एलाइट यानी कि C three S early setting property आपको देता है, ठीक है ना। सी टू एस आपको अल्टीमेट स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है, early strength C two C three S, ultimate strength C two S, ठीक है ना। अर्ली सेटिंग की प्रॉपर्टी सी थ्री ए और मैक्सिमम हीट ऑफ हाइड्रेशन और सबसे कम cementing property C four A F, ठीक है ना। I hope सबको क्लियर होगा। अब यहीं पे आपके सीमेंट को बनाने के दो तरह के प्रोसेस होते हैं, एक होता है ड्राई प्रोसेस और एक होता है वेट प्रोसेस। ज्यादा अच्छा सीमेंट आपको वेट प्रोसेस से मिलता है, क्वालिटी के मामले में ज्यादा अच्छा कौन है? आपका वेट प्रोसेस है। वहीं पे कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन ज्यादा किसकी होती है? ड्राई प्रोसेस की होती है, ठीक है ना। अब यहीं पे अगर बात की जाए तो अल्टीमेटली सारा सवाल ड्राई और वेट प्रोसेस में यही आता है कि मुझे बता दीजिए ज्यादा अच्छी क्वालिटी का सीमेंट मुझे किससे मिलेगा, तो ज्यादा अच्छी क्वालिटी का सीमेंट मुझे वेट प्रोसेस से मिलता है। वहीं पे आपसे ओपीसी 33, ओपीसी 43 और OPC 53 grade of the cement पे अलग-अलग पैरामीटर्स पे सवाल पूछे जा सकते हैं। जैसे सबसे पहला पैरामीटर है कि फाइननेस बता दीजिए, तो चाहे वो 33 ग्रेड का सीमेंट हो, चाहे वो 43 ग्रेड का सीमेंट हो, चाहे वो 53 ग्रेड का सीमेंट हो, the fineness should be maximum, ठीक है ना, आपकी जो सॉरी मिनिमम, ठीक है ना, 225 मीटर स्क्वायर पर केजी, या फिर आप कह सकते हैं 2250 सेंटीमीटर स्क्वायर पर ग्राम। वहीं पे अगर आपसे पूछते हैं कि सेटिंग टाइम बता दीजिए, तो initial setting time should not be less than 30 minutes, 30 minute से कम नहीं होना चाहिए। वहीं पे फाइनल सेटिंग टाइम जो है वो 600 मिनट से ज्यादा नहीं होना चाहिए। सब लोग लिखकर बताएंगे, ठीक है ना। ली चैटलियर्स एक्सपेंशन जो कि अनसाउंडनेस इन द सीमेंट बताता है ड्यू टू लाइम, ठीक है ना, वो 10 एमएम से ज्यादा नहीं होना चाहिए। वहीं पे ऑटोक्लेव एक्सपेंशन जो कि अनसाउंडनेस इन द सीमेंट बताता है due to lime and magnesia both, ठीक है ना, वो 0.8% से ज्यादा नहीं होना चाहिए। वहीं पे अगर आपसे स्ट्रेंथ पूछी जाती है एक ओपीसी 33 ग्रेड के सीमेंट की, तो वहीं पे आप ये बता सकते हैं कि तीन दिन में कम से कम 16, सात दिन में कम से कम आपकी 22 मेगापास्कल और 28 दिन में कम से कम 33 मेगापास्कल स्ट्रेंथ मिलनी चाहिए। वहीं पर 43 ग्रेड में कम से कम आपको तीन दिन में कम से कम 23, सात दिन में कम से कम 33 और 43 मेगापास्कल मिलनी चाहिए 28 दिन में। ग्रेड वही बताता है 28 दिन की स्ट्रेंथ, ठीक है ना। 53 मेगापास्कल जो है वो आपको कम से कम तीन दिन के अंदर 27 मेगापास्कल, ठीक है ना। उसके बाद सात दिन में लगभग 37 मेगापास्कल और 28 दिन में कम से कम तिरपन मेगापास्कल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करे। वहीं पे आपसे एक नया सवाल बनाकर पूछा जा सकता है कि मुझे यह बताइए कि 33 ग्रेड का सीमेंट 28 दिन में मैक्सिमम कितनी स्ट्रेंथ दे सकता है, तो आप सब लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। तो maximum strength in case of OPC for 33 grade of the cement can be, ठीक है ना, मिनिमम तो आपको 28 दिन में 33 देगा, लेकिन मैक्सिमम 48 मेगापास्कल देगा, 48 मेगापास्कल, वेरी नाइस। वहीं पे 43 ग्रेड ऑफ द सीमेंट आपको 28 दिन में मैक्सिमम जो स्ट्रेंथ दे सकता है दैट इज 58 मेगापास्कल। और ओपीसी अगर 53 ग्रेड का सीमेंट है तो मैक्सिमम कितनी स्ट्रेंथ देगा आपको 28 दिन में? Not specified. ये इंडियन स्टैंडर्ड कोड ने स्पेसिफाई ही नहीं किया है, नहीं किया है, ठीक है ना। चलिए बहुत अच्छे। अब वहीं पे आपसे ये पूछा जा सकता है कि रैपिड हार्डनिंग सीमेंट कहां पर इस्तेमाल किया जाता है, तो रैपिड हार्डनिंग सीमेंट वहां पर इस्तेमाल किया जाता है जहां पर आपको जल्दी स्ट्रेंथ गेन करनी हो, जैसे कि इमरजेंसी वर्क, ठीक है ना। इसका जो इनिशियल सेटिंग टाइम और फाइनल सेटिंग टाइम है वो ओपीसी सीमेंट के बराबर है। High alumina cement, high alumina cement का इनिशियल सेटिंग टाइम होता है साढ़े तीन घंटे और फाइनल सेटिंग टाइम होता है पांच घंटे, ठीक है ना। इसकी रेजिस्टेंस टू केमिकल अटैक ज्यादा होती है और इसके साथ साथ ये ज्यादा टेम्परेचर रेजिस्ट कर सकता है। क्विक सेटिंग सीमेंट का इनिशियल सेटिंग टाइम पांच मिनट और फाइनल सेटिंग टाइम कितना होता है, सब लोग लिख लिख कर बताएंगे, जितना लिखेंगे उतना याद रहेगा। एग्जाम से आने के बाद ये कोई नहीं कहेगा कि भैया मैं भूल गया था, तो भूल तो, तो गए थे ना, क्योंकि तुम कर नहीं रहे हो, ठीक है ना। तो देखिए मेहनत करनी पड़ेगी ना, मैं मतलब बिना मेहनत के कोई बढ़ता ही नहीं आगे। आप सोचिए मैं अभी यहाँ खड़ा हुआ हूँ, तीन तीन चार चार घंटे तक आपको पढ़ा रहा हूँ, क्यों पढ़ा रहा हूँ? लॉजिकल बात है, ठीक है ना। इसलिए पढ़ा रहा हूँ ताकि ज्यादा से ज्यादा बच्चे सेलेक्ट हों, ज्यादा से ज्यादा बच्चे सेलेक्ट होंगे तो भाई आ, होगा कि यार चलो यार पढ़ा था यार उनसे तो यार बढ़िया हो गया जीवन में, ठीक है ना। तो आप भी बेहतर तब कर पाएंगे जब आप मेहनत करेंगे। तो बेहतर करने के लिए हर किसी को अपना रोल निभाना पड़ता है, अपनी मेहनत करनी पड़ती है, तो आपको भी अपनी मेहनत करनी होगी, ठीक है ना। Final setting time quick setting cement का 30 मिनट, ठीक है ना। लो हीट सीमेंट का इनिशियल सेटिंग टाइम तो 60 मिनट होता है, इनिशियल सेटिंग टाइम कितना होता है? 60 मिनट होता है। फाइनल सेम है वही 10 घंटे या 600 मिनट कह लो, ठीक है ना। पोर्टलैंड पोजोलाना सीमेंट का बिल्कुल सेम होता है ओपीसी सीमेंट की तरह।
सुपर सल्फेटेड सीमेंट का, ठीक है ना, same, super sulphate resisting cement का सेम, पोर्टलैंड स्लैग सीमेंट का सेम, व्हाइट सीमेंट का सेम, हाइड्रोफोबिक सीमेंट का अनडिफाइंड है, ठीक है ना, इसका अनडिफाइंड है, इसका सेम होता है, ठीक है भाई। तो आपको सारे टाइप के सीमेंट्स पता होनी चाहिए। अगर आप ध्यान देंगे तो मैंने हर एक सीमेंट के लिए उसका इंडियन स्टैंडर्ड कोड भी टेबल में लिखा है। किसी का भी इंडियन स्टैंडर्ड कोड आपसे पूछा जाए आप जवाब देने में सक्षम होंगे, ठीक है ना। सिर्फ लो हीट सीमेंट का, बहुत अच्छे नंदलाल कुमार, ठीक है ना, सिर्फ लो हीट सीमेंट का इनिशियल सेटिंग टाइम 60 मिनट होता है और हाई एल्यूमिना सीमेंट का साढ़े तीन घंटे, बाकी सबका सेम है। बहुत बढ़िया, ठीक है। अब यहां पर वहीं पे मैंने देखो इसको भी शॉर्ट कर दिया क्योंकि स्पेसिफिक सरफेस एरिया भी पूछ लिया जाता है, फाइननेस। तो ओपीसी सीमेंट की आपको याद है 2250 centimetre square per gram, rapid hardening cement की बढ़ा दी थी 3250। मैं इसमें मार्क कर रहा हूं जो जो आपको खास याद रखनी है, ठीक है ना। सो आपका sulphate resisting cement 2250, Portland pozzolana cement 3000, ठीक है ना। एक आप याद रखेंगे super sulphated cement, super sulphated cement की भाई साहब 400 मीटर स्क्वायर पर केजी, यानी कि 4000 सेंटीमीटर स्क्वायर पर ग्राम। खास याद रखेंगे, खास याद रखेंगे, खास याद रखेंगे, ठीक है ना। और एक खास याद, high alumina cement H A C 2250 centimetre square per gram. ये चार खास आपसे एग्जाम में रेगुलर बेसिस पे पूछे जाते हैं। व्हाइट सीमेंट जो होता है स्केल, और एक है आईएसआई स्केल। हंटर स्केल जो है उसकी व्हाइटनेस कहती है कि भाई साहब जो सीमेंट के व्हाइट सीमेंट की जो व्हाइटनेस है should be not less than 90, और आईएसआई स्केल जो है उस पर कहती है कि it should not be less than 70, ठीक है। तो whiteness should not be less than 70 on ISI scale, Indian sorry Indian कह रहा हूं, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड, ठीक है ना। लेकिन वहीं पे हंटर स्केल पे 90 से कम नहीं होनी चाहिए, ठीक है भाई। इसके अलावा आपसे जो सीमेंट पे टेस्ट किए जाते हैं जैसे fineness test, soundness test, setting time test, strength test, इनसे भी कुछ सवाल पूछे जा सकते हैं। जैसे कि भाई आप मुझे बता दीजिए इनिशियल सेटिंग टाइम टेस्ट किस पे परफॉर्म करते हैं आप? वाइकेट सेपरेटर्स पे परफॉर्म करते हैं, ठीक है ना। कितना मॉइस्चर कंटेंट मिलाते हैं उसमें? 0.85 टाइम्स ऑफ पी, ठीक है ना। साउंडनेस टेस्ट किस पे परफॉर्म करते हैं आप? ठीक है ना, ली चैटलेस एपरेटस में करते हैं और ऑटोक्लेव एपरेटस में करते हैं। पानी कितना मिलाते हैं? 0.78 times of P. Compressive strength test किसमें करते हैं? कंप्रेशन टेस्टिंग मशीन में करते हैं, ठीक है ना। उसमें कितना पानी मिलाते हैं जी? P by four plus three percent, P by four plus three percent, three point five गलत लिखा है भाई, थ्री परसेंट, ठीक है ना। Tensile strength test briquette mould में करते हैं और इसके लिए जो मॉइस्चर कंटेंट ऐड किया जाता है that is P by five plus two point five percent. ध्यान देने की बात यह है कि आपसे अगर यह पूछा जाता है कि जब आप इसके लिए मोटार तैयार करते हैं कंप्रेसिव स्ट्रेंथ टेस्ट के लिए और टेंसाइल स्ट्रेंथ टेस्ट के लिए, तो सीमेंट और सैंड का रेशियो क्या होता है? तो सीमेंट और सैंड का रेशियो जो वहां पर रखा जाता है that is one ratio three. सभी लोग कमेंट करके बताएंगे वन रेशियो थ्री। दूसरी बात, जब कंसिस्टेंसी ऑफ the cement निकाली जाती है तो कंसिस्टेंसी ऑफ the cement निकालने के लिए भी आप वाइकेट्स एपरेटस का इस्तेमाल करते हैं। तो फाइननेस एक ओपीसी सीमेंट की जो है वो आपका, आप कह सकते हैं it should not be less than sieve analysis के हिसाब से दस परसेंट से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। लेकिन वहीं ब्लेन्स परमेबिलिटी एपरेटस का इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं, ठीक है ना, जिसके हिसाब से आपकी two two five zero centimetre square per gram से कम नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना। कंसिस्टेंसी टेस्ट जब आप करते हैं तो उससे आप क्या कर सकते हैं, अनसाउंडनेस टेस्ट भी कर सकते हैं। अनसाउंडनेस टेस्ट जो किया जाता है वो ली चैटलेस एपरेटस पे किया जाता है, ठीक है ना, ड्यू टू लाइम, ठीक है ना। इसका जो लेग है ये लगभग एक सौ पैंसठ एम एम लंबा होता है। इन दोनों लेग्स के बीच की जो इनिशियल स्पेसिंग होती है that is point five M M, ठीक है ना। इसका डायमीटर तीस एम एम, इसकी हाइट तीस एम एम, ठीक है। और इससे जो रिजल्ट मिलता है वो कितने से ज्यादा नहीं होना चाहिए, दस एम एम से ज्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। ऑटोक्लेव एपरेटस से जो आप यहां पर टेस्ट करते हैं that is unsoundness due to lime and magnesia both, लेकिन इसके अंदर जो आप मोल्ड बनाते हैं वो पच्चीस इंटू पच्चीस इंटू ढाई सौ एम एम का होता है साइज में, और उसमें स्टीम प्रेशर लगाया जाता है कितने का, इक्कीस केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर का। कितने का, इक्कीस केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर का लगाया जाता है। वहीं पे इस, इस तरह के कुछ सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं। If P is the percentage of water required for normal consistency, what to be added for determination of initial setting time is. तो इनिशियल सेटिंग टाइम टेस्ट के लिए अभी अभी मैंने आपको बताया कि आप कितना पानी ऐड करते हैं, ठीक है ना, it should be zero point eight five times of P, ठीक है ना, zero point eight five times of P. Unsoundness test के लिए आप zero point seven eight times of P करते थे। Which constituent in cement is to be kept minimum to avoid sulfate attack? Sulfate attack आपको अवॉइड करने के लिए इनमें से किस इंग्रेडिएंट को सबसे कम रखा जाए? C four A F, C three A, C two S या सी थ्री एस, ठीक है। Basically tri calcium silicate, di calcium silicate, tri calcium aluminate या टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनोफेरेट, सबसे कम किसको रखा जाए? तो ध्यान देने की बात यह है कि सल्फेट अटैक से रेजिस्टेंस आपकी कम करने का काम करता है सी थ्री ए, ठीक है। तो सी थ्री ए की परसेंटेज को सबसे कम रखना चाहिए अगर आप सल्फेट अटैक से रेजिस्टेंस ज्यादा चाहते हैं। केमिकल अटैक से अगर रेजिस्टेंस ज्यादा चाहते हैं तो आप सी टू एस की मात्रा को ज्यादा रखेंगे, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। वहीं पर what will be the depth of penetration of the plunger in Vicatt's apparatus as per I S five five one three from the bottom of the Vicat mold when the cement paste is tested for the standard consistency. जब स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी टेस्ट करते हैं तो भाई बॉटम ऑफ the mould से जो उसके अंदर पेनिट्रेशन है वो पांच से सात एम एम का होना चाहिए। लेकिन टॉप से अगर बात करते हैं, ठीक है ना, तो it can be how much, टॉप से अगर मैं बोलूं, टॉप से सब लोग लिखकर बताएंगे भाई 33 से 35 mm लिखकर बताएंगे, 33 से 35 mm। चलिए बहुत अच्छे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, what is the approximate composition of silicon dioxide present in ordinary Portland cement? तो भाई साहब 40 से 50 परसेंट, सत्रह से 25 परसेंट, तीन से 8 परसेंट, साठ से 67 परसेंट। तो 62 टू 67 परसेंट तो लाइम होता है मैक्सिमम परसेंटेज में। उसके बाद 17 से 25 परसेंट जो है वो सिलिका होता है, सिलिकॉन डाइऑक्साइड के फॉर्म में। आज की क्लास में हमारी चर्चा हुई है, बहुत अच्छे। अगला यहाँ पे है which of the following test is not used for taking fineness of cement. ठीक है ना, अगर आपको सीमेंट की फाइननेस निकालनी है तो इनमें से किन टेस्ट का इस्तेमाल नहीं करेंगे? सीव टेस्ट का करते हैं जी, वैगनर्स टर्बिडिटी मेथड का करते हैं जी, एयर परमेबिलिटी मेथड का करते हैं जी। इंडियन स्टैंडर्ड कोड द्वारा दो ही हैं, या तो सीव टेस्ट या एयर परमेबिलिटी मेथड। लेकिन डेंसिटी बॉटल मेथड का इस्तेमाल हम लोग नहीं करते। डेंसिटी बॉटल मेथड का इस्तेमाल किस लिए किया जाता है ये आप मुझे कमेंट करके बताएंगे, ठीक है ना, सभी बच्चे कमेंट करके बताएंगे भाई। यस एवरीवन, सभी बच्चे कमेंट करके बताएंगे। यस, डेंसिटी बॉटल मेथड का इस्तेमाल स्पेसिफिक ग्रेविटी निकालने के लिए काम आता है। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, ठीक है। अगला है यहाँ पे how much water is added in cement to determine compressive strength of the cement. तो compressive strength of the cement निकालने के लिए हम पहले मोटार तैयार करते हैं सीमेंट और सैंड का, जो कि वन रेशियो थ्री में तैयार किया जाता है। उसके अंदर पानी ऐड किया जाता है P by four plus three percent का, P by four plus three percent. तो एक ही ऑप्शन दिया है, that is answer makes, मतलब वो आंसर बना देता है ए। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे नितिन सिंह। अगला है the most suitable type of cement for mass concreting work is rapid hardening cement, high alumina cement, low heat Portland cement या फिर क्विक सेटिंग सीमेंट। तो देखिए most suitable type of cement mass concreting के लिए वो होगा जो सबसे कम हीट प्रोड्यूस करने का काम करे। सबसे कम हीट प्रोड्यूस करने का काम जो करता है that is low heat cement. तो C will be the right answer. Perfect, perfect. अगला क्वेश्चन कहता है hydration of which compound is responsible for an increase in strength of cement in later age? Tricalcium aluminate, tetracalcium aluminoferrite, tricalcium silicate या डाइकैल्शियम सिलिकेट। देखिए आपको responsible for increase in strength in later age, यानी कि अल्टीमेट स्ट्रेंथ देना चाह रहे हो आप, यानी कि बाद में जो स्ट्रेंथ ज्यादा दे आपको, ठीक है ना, that is छोटू भाई, ठीक है ना, छोटू भाई जो सबसे ज्यादा स्ट्रेंथ देने का काम करते हैं बाद में, एक साल लगा देते हैं हाइड्रेशन प्रोसेस में, डाई कैल्शियम सिलिकेट, ठीक है ना, हम उसे क्या कहते हैं, di calcium silicate C two S. चलिए ठीक है, एक चीज सभी बच्चे याद रखेंगे, कल एक और मैराथन सेशन है बीएमसी के ऊपर, अभी सेशन खत्म नहीं हो, चिंता मत करो, ठीक है ना। तो that is 120 plus question हम लोग बीएमसी के ऊपर स्पेशल जो टॉप 120 प्लस क्वेश्चन हो सकते हैं मैंने शॉर्टलिस्ट किए हैं, ठीक है ना, और ये कल शाम आठ बजे से होगा, ठीक है। चलिए लेकिन इसके बाद आ जाते हैं एस्बेस्टॉस, काफी इंपॉर्टेंट मटेरियल है। एस्बेस्टॉस एक फाइब्रस मटेरियल होता है, ठीक है ना। साथ के साथ अगर आप ध्यान देंगे फाइब्रस है, यानी कि जैसे गन्ने को छीलते हैं फाइबर्स में अलग हो जाता है ना, ऐसे फाइब्रस होता है। इसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ बहुत होती है, 3000 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर। इस बार इंजीनियरिंग सर्विसेज में भी पूछा गया था, ssc je में पूछे जाने के इसके बहुत ज्यादा चांसेस हैं। अगर आपसे सवाल पूछा जाता है कि मोस्ट फायर रेजिस्टेंट पेंट कौन सा होता है, एस्बेस्टॉस पेंट, सब लोग लिखकर बताएंगे, ठीक है ना। मोस्ट फायर रेजिस्टेंट सीमेंट कौन सा होता है, ये एस्बेस्टॉस सीमेंट, क्योंकि इसकी फायर रेजिस्टेंस काफी ज्यादा होती है, क्योंकि ये लो हीट कंडक्टिविटी यानी कि थर्मल इंसुलेशन के काम आता है, ठीक है ना। लो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी भी होती है, इसकी रेजिस्टेंस टू अल्कलीज काफी ज्यादा होती है, लेकिन एसिड से इसकी रेजिस्टेंस काफी कम होती है। ध्यान देने की बात यह है कि आपने इस तरह की सीमेंट की शीट्स देखी होंगी, इस तरह के पाइप्स देखे होंगे, ठीक है ना। ये सब एस्बेस्टॉस सीमेंट की मदद से बनाए जाते हैं। तो आप कह सकते हैं कि एस्बेस्ट, इनको बोला जाता है कोरुगेटेड एस्बेस्टॉस सीमेंट शीट, इसको बोला जाता है क्या, एस्बेस्टॉस सीमेंट पाइप, ठीक है ना। तो यहां पर इसकी मदद से शीट्स भी बनाई जाती हैं, पेंट भी बनाया जाता है, सीमेंट भी बनाए जाते हैं और कई सारे ऐसे मटेरियल बनाए जाते हैं, ठीक है। वहीं पे अगर आपसे पोजोलानिक मटेरियल के ऊपर सवाल पूछा जाता है, ये कुछ अंडररेटेड टॉपिक्स हैं, लेकिन इनसे काफी ज्यादा सवाल आज अगर आपने वाकई में तैयारी करी है तो आपको पता भी होगा कि इनसे काफी सवाल पूछते हैं। अब देखिए पोजोलानिक मटेरियल जो होते हैं वो खासकर सिलिका बेस्ड मटेरियल होते हैं, यानी कि नेचर में कैसे होते हैं, ऐसे मटेरियल जिनके अंदर सिलिका की प्रेजेंस ज्यादा होती है, ठीक है ना। अब पोजोलानिक मटेरियल के साथ एक प्रॉब्लम है, ठीक है ना। प्रॉब्लम तो चलो हम डिस्कस करेंगे, लेकिन पोजोलानिक मटेरियल दो तरीके के होते हैं, एक नेचुरल एक आर्टिफिशियल। नेचुरल जो कि नेचुरली हमें अर्थ से मिल जाते हैं, जैसे कि क्ले, ठीक है ना, ये भी एक पोजोलानिक मटेरियल है नेचर के अंदर। लेकिन वहीं पर अगर मैं बात करता हूं आर्टिफिशियल मटेरियल की, आप एग्जांपल के तौर पर बता सकते हैं, जैसे कि मैं आपको बताना चाहूंगा राइस हस्क, ये एक आर्टिफिशियल मटेरियल है। फ्लाई ऐश, ये भी एक पोजोलानिक मटेरियल है। सिलिका फ्यूम, ठीक है ना, ये तीन एग्जाम्पल आप खास याद रखेंगे that are pozzolanic in nature. हम इन्हें पोजोलानिक क्यों कहते हैं? पोजोलानिक इसलिए कहते हैं क्योंकि ये करते हैं पोजोलानिक एक्शन। अब किसे कहते हैं पोजोलानिक एक्शन, ये भी समझने की जरूरत है। लेकिन हम इनके ऊपर चर्चा क्यों कर रहे हैं उससे पहले ये बता देता हूं। इसके ऊपर चर्चा इसलिए की जा रही है दोस्तों क्योंकि हम इन्हीं पोजोलानिक मटेरियल जैसे कि फ्लाई ऐश को हम जब किसमें मिला देते हैं, एक सीमेंट में, तो एक ओपीसी सीमेंट एक पोजोलाना के साथ मिलकर क्या बना रहा था, पोर्टलैंड पोजोलाना सीमेंट बना रहा था। ये पोजोलाना जो था वो हमने जो सीमेंट में जनरली ऐड करते हैं that is in the form of fly ash. कितने परसेंट में? लगभग लगभग 15 से 20% मैक्सिमम मात्रा के अंदर इसको ऐड किया जाता है to make Portland pozzolana cement, क्योंकि ये कई सारे फायदे पहुंचाती है, जैसे कि उसको इकोनॉमिकल बना देती है। ये तो खैर दूसरा पॉइंट है। पहला पॉइंट ये है कि उसमें सबसे पहली बात रेजिस्टेंस टू सेग्रीगेशन बढ़ जाती है, मतलब सेग्रीगेशन होने के चांसेस कम हो जाते हैं, ब्लीडिंग होने के चांसेस कम हो जाते हैं, उसकी इंपरवियसनेस बढ़ जाती है, यानी कि अगर कोई वाटर कंटेनिंग स्ट्रक्चर बनाना है तो आप इस तरह के सीमेंट को ज्यादा सूटेबल मान सकते हैं एक ऑर्डिनरी सीमेंट से, ठीक है ना। इसके साथ साथ हीट ऑफ हाइड्रेशन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट रिड्यूस हो जाती है, ठीक है ना। इसके साथ साथ क्योरिंग टाइम कंक्रीट का बढ़ जाता है, increases curing time of concrete, curing time बढ़ जाता है, ठीक है ना। इसके साथ साथ आप ये कह सकते हैं कि ये सीमेंट की प्लास्टिसिटी एज वेल एज आप कह सकते हैं वर्केबिलिटी को भी बढ़ाने का काम करता है। फ्रीजिंग एंड थॉइंग कंडीशन से रेजिस्टेंस को बढ़ा देता है। अब श्रिंकेज के ऊपर अगर बात की जाए तो पोजोलानिक मटेरियल इंडिविजुअली ज्यादा श्रिंकेज दिखाते हैं एक सीमेंट के कंपैरिजन में, लेकिन अगर आप ये कंपेयर करते हैं कि एक पोर्टलैंड पोजोलाना सीमेंट जो होता है वो एक ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट के कंपैरिजन में कितना श्रिंकेज दिखाता है, ज्यादा, कम या बराबर, तो अगर आप कंपेयर करते हैं तो पोर्टलैंड पोजोलाना सीमेंट एक ओपीसी सीमेंट के रिस्पेक्ट में लगभग लगभग सेम श्रिंकेज दिखाता है, ठीक है ना, पहली चीज। दूसरी चीज अगर मैं आपको बोलता हूं तो पोजोलानिक मटेरियल वैसे ज्यादा श्रिंक करते हैं क्योंकि उनके पार्टिकल का साइज छोटा होता है, ओवरऑल वॉइड उसमें ज्यादा होते हैं, ठीक है ना। अब इसके साथ साथ एक इंपॉर्टेंट एग्जांपल जो कि अगर मैं आपको बताना चाहूं कि भाई जो सीमेंट था, सीमेंट के अंदर जो अनकंबाइंड आपका क्या रह जाता है, लाइम रह जाता है, उसके साथ जो सिलिका पोजोलाना के अंदर अवेलेबल होता है, ठीक है ना, वो सिलिका पोजोलाना का अनकंबाइंड लाइम जो सीमेंट में रह गया था, जब दोनों मिलते हैं तो कैल्शियम सिलिका हाइड्रेट जेल बना लेते हैं, जिसको आप सी एस एच जेल कहते हैं। और एक सीमेंट के अंदर जो स्ट्रेंथ आपको मिलती है वो इसी सी एस एच जेल की वजह से मिलती है, ठीक है ना। खास बात यह है कि पोजोलाना, ठीक है ना, जो यहां पर उसकी मदद से सी एच एच जेल बन रहा है, ठीक है ना, ये आपकी ultimate strength of the cement को बढ़ा देता है। लेकिन अगर आप मुझसे पूछते हैं कि सर फ्लाई ऐश मिलाने की वजह से, यानी कि पोजोलाना मिलाने की वजह से स्ट्रेंथ पर क्या फर्क पड़ता है, तो आपका जवाब होगा कि भाई एक पोजोलाना मिलाने की वजह से एक सीमेंट के अंदर उसकी अर्ली स्ट्रेंथ कम हो जाती है, उसकी अल्टीमेट स्ट्रेंथ बढ़ जाती है, उसकी ड्यूरेबिलिटी बढ़ जाती है, उसकी इंपरमेबिलिटी बढ़ जाती है, यानी कि परमेबिलिटी घट जाती है, इंपरमेबिलिटी बढ़ रही है, ठीक है भाई। तो एक बात यह भी समझ में आई। हमने कहा इसके साथ साथ अगर आप देखते हैं किसी भी पोजोलाना के रिस्पेक्ट में आप मैक्सिमम परसेंटेज ऑफ पोजोलाना, ठीक है ना, एक सीमेंट के अंदर 30% तक मिला सकते हैं, लेकिन as per Indian standard code आप 15 से 20% की मात्रा में ही फ्लाई ऐश को मिलाते हैं एक सीमेंट के अंदर as a replacement of cement. कितने परसेंट तक सब लोग लिखकर बताएंगे? 15 से 20% तक। ठीक है भाई। अब मैंने कहा कि हीट ऑफ हाइड्रेशन पे क्या फर्क पड़ता है? हीट ऑफ हाइड्रेशन कम हो जाती है, ठीक है ना, हीट ऑफ हाइड्रेशन कम हो जाती है, श्रिंकेज लगभग लगभग बराबर रहता है। स्ट्रेंथ पर यह फर्क पड़ता है कि अर्ली स्ट्रेंथ कम हो जाती है लेकिन अल्टीमेट स्ट्रेंथ बढ़ जाती है, यानी कि लॉन्ग टर्म इफेक्ट यह है कि स्ट्रेंथ ज्यादा हो जाती है, शॉर्ट टर्म इफेक्ट यह है कि स्ट्रेंथ कंपैरेटिवली कम मिलती है। बहुत बढ़िया। तो इसका इस्तेमाल इसीलिए ऐसी जगहों पर अगर आप पोजोलाना को एक सीमेंट में मिलाते हैं, जैसे कि एक पोर्टलैंड पोजोलाना सीमेंट बनाते हैं, तो वो हीट भी कम प्रोड्यूस करेगा, वर्केबिलिटी भी ज्यादा देगा, श्रिंकेज भी लगभग सेम दिखाएगा, स्ट्रेंथ भी लगभग उतनी दे देगा, ठीक है ना, अल्टीमेट स्ट्रेंथ उसमें ज्यादा मिलेगी, रेजिस्टेंस टू सेग्रीगेशन और ब्लीडिंग उसमें ज्यादा होगा, freezing and thawing condition resistance ज्यादा होगा। इसीलिए आप इस तरह का मटेरियल का इस्तेमाल मास कॉन्क्रीटिंग, डैम में, रिटेनिंग वॉल में, मैसनरी वर्क्स में, प्लास्टरिंग में, फाउंडेशन कंक्रीट में, भतेरी जगहों में कर सकते हैं। भतेरी मतलब बहुत सारी जगहों में कर सकते हैं। कह रहे हैं अरे ये तो मजा आ गया, ओहो, ठीक है। अब यहां पर इंपॉर्टेंट बात यह है कि एग्जैक्टली आपसे अलग से सवाल फ्लाई ऐश पर भी आ जाता है। देखिए फ्लाई ऐश कोई आपकी एक अलग टाइप की ऐश नहीं है। जैसे कि मान लेते हैं आपके पास कोयला था, कोयला को आपने कहां डाला? थर्मल पावर प्लांट में डाला। इससे क्या बना रहे हैं? बिजली बना रहे हैं। बिजली बनाने के लिए कोयले को जलाया गया भट्टी के अंदर। भट्टी में जलाने के बाद कोयले की क्या बन गई? राख बन गई। वो राख इस चिमनी में से उड़ने लगी, तुमने उसे कैच कर लिया। ये राख को अंग्रेजी में कहते हैं ऐश, और ये उड़ रही थी यानी कि फ्लाई ऐश। आपने उसे एक इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर या फिर साइक्लोन सेपरेटर की मदद से कैद कर लिया, इसलिए उसे कहा फ्लाई ऐश। लेकिन अगर वो ऐश नीचे बैठ जाती, किसमें बैठ जाती? नीचे बैठ जाती, और आप उसे बटोर के ले आते तो आप उसे क्या कहते? बॉटम ऐश। तो बॉटम ऐश जो नीचे बैठ जाती है, फ्लाई ऐश जो उड़ती हुई थी, दोनों में बस इतना ही फर्क है। अब मेरे पास बेसिकली अगर मैं बात करता हूं तो पोजोलानिक मटेरियल सिलिशियस होते हैं, और फ्लाई ऐश भी क्या है? पोजोलानिक मटेरियल है, यानी कि ये भी सिलिशियस होती है नेचर में। इसके पार्टिकल का साइज 1 से 150 माइक्रोन के बीच में होता है। एक सीमेंट के पार्टिकल का साइज 90 माइक्रोन से छोटा होता है, इसीलिए इसके अंदर काफी छोटे साइज के पार्टिकल की फ्लाई ऐश इस्तेमाल की जाती है। हालांकि अगर मैं एक फ्लाई ऐश का क्योरिंग टेम्परेचर बात करूं तो लगभग 38 डिग्री सेल्सियस होता है, जो कि उसके एक्सेलरेट कर देता है किसको, ठीक है ना। अगर आप एक सीमेंट के अंदर मिलाते हैं ना, तो हम देखते हैं भाई जनरली जहां पर भी हम आज की डेट में रूम टेम्परेचर वैसे तो 27 प्लस माइनस 3 डिग्री सेल्सियस है, लेकिन आप देखें तो जनरल टेम्परेचर आजकल 30-35 तो रहता ही है। तो क्योरिंग टेम्परेचर अगर 38 भी है तो रूम मतलब नॉर्मल टेम्परेचर के बराबर ही है, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है ना। तो बेसिकली जो ऐश होती है, ठीक है ना, that is not fly ash, it is just ash. Ash तीन तरीके की होती है, pulverised fuel ash, siliceous ash और कैल्शियरियस ऐश। तो इसमें फ्लाई हम लोग जनरली बोलते हैं, लेकिन फ्लाई कहना ठीक नहीं है, ठीक है ना। तो it is pulverised ash, siliceous ash and calcareous ash. अगर मैंने एक कोयले को जलाया और जलाकर उसका एक चूरा बन गया, एक राख बन गई, उसे कहा पल्वराइज्ड ऐश। उसके अंदर अगर सिलिका की परसेंटेज ज्यादा थी, ठीक है ना। अब देखिए ये पल्वराइज्ड जो ऐश है चार टाइप की, इसके बारे में भी हम अभी बात करेंगे, लेकिन फिलहाल के लिए अगर उसके अंदर कैल्शियम ऑक्साइड की परसेंटेज 10% से ज्यादा है उसी ऐश के अंदर, तो वही ऐश कैल्शियरियस फ्यूल ऐश कहलाएगी, पल्वराइज्ड फ्यूल ऐश नहीं कहलाएगी, वो कहलाएगी कैल्शियरियस। अगर उसके अंदर, ठीक है ना, कैल्शियम ऑक्साइड की परसेंटेज 10% से कम है तो वही सिलीशियस फ्यूल ऐश कहलाएगी। क्या कहलाएगी? Siliceous fuel ash. अच्छा, अब यही पल्वराइज्ड फ्यूल ऐश चार टाइप की थी। पहली थी फ्लाई ऐश, जिसको मैंने क्या कहा, उड़ती हुई ऐश को कैद कर लिया, किसकी मदद से? साइक्लोन सेपरेटर, इलेक्ट्रोस्टैटिक सेपरेटर की मदद से फ्लाई ऐश। वही बॉटम पे बैठ गई थी, मैं इकट्ठा करके ले आया बॉटम ऐश, ठीक है ना। वही फ्लाई ऐश और वही बॉटम ऐश को मिक्स किया और उसमें पानी मिलाकर उसे स्टोर कर लिया, पॉन्ड ऐश, ठीक है ना। उसे क्या कर लिया, पानी मिलाकर दोनों का मिक्स बनाया, फ्लाई ऐश का, बॉटम ऐश का, पानी मिलाया, स्टोर कर लिया, पॉन्ड ऐश। उसे पानी नहीं मिलाया, ऐसे ही स्टोर कर लिया, माउंड ऐश। तो चारों टाइप की ऐश हमें पता है। आपसे जो भी सवाल पूछा जाएगा आप हर टाइप का सवाल का जवाब दे पाएंगे। What is the minimum compressive strength of Portland pozzolana cement at 28 days should be 33 megapascal, 20 megapascal, 10 megapascal या फिर 50 megapascal. Yes everyone, yes everyone. तो देखिए minimum compressive strength of a Portland pozzolana cement in 28 days is same as that of ordinary Portland cement, यानी कि 33 मेगापास्कल, सिंपल एज that. ठीक है भाई। अच्छा, <clears throat> लो हीट सीमेंट की 28 दिन में स्ट्रेंथ कितनी होती है भाई? 35 मेगापास्कल, सब लोग लिखकर बता सकते हैं। असर्शन रीजन का सवाल है, time taken by free lime present in cement to react with water is very high. Reason, free lime present in cement is covered by thin film of the cement. तो देखिए कुछ फ्री लाइम रह जाता है सीमेंट के अंदर, ठीक है ना, यानी कि अनकंबाइंड फॉर्म में रह जाता है। तो वो कह रहा है कि वो लाइम क्या फ्री लाइम जो प्रेजेंट है सीमेंट के अंदर ज्यादा समय लेता है पानी के साथ रिएक्ट करने में, और इसलिए ज्यादा लेता है क्योंकि उसको सीमेंट की जो लेयर होती है फिल्म लेयर वो कवर कर लेती है। तो इसमें अलग अलग टाइप के सारे आंसर आ रहे हैं, मैं आपको बताना चाहूंगा, ठीक है ना। The answer is A, that is कि भाई फ्री लाइम जो है वो इतनी ज्यादा मात्रा में अवेलेबल नहीं होता क्योंकि सीमेंट के अंदर जो लाइम हम मिला रहे हैं that is in appropriate amount, ठीक है ना। अब जो अनकंबाइंड लाइम रह गया है उसको रिएक्शन करने का समय, मतलब उसको लेयर ही नहीं मिल पाती है। क्यों नहीं लेयर मिल पाती? क्योंकि उसके ऊपर सीमेंट की एक फिल्म बन जाती है।
ठीक है, चलिए, लेकिन जब उसमें पोजोलाना मिला देते हैं तो वही पोजोलाना जब इंटरग्राइंड करते हैं तो इंटरग्राइंड करने में बेसिकली क्या हो रहा है, वो लेयर ब्रेक हो रही है और पोजोलाना को मौका मिल रहा है उसके साथ रिएक्ट करने का, इसी वजह से आपकी अल्टीमेट स्ट्रेंथ बढ़ रही है और पोजोलानिक एक्शन हो रहा है। ठीक है भाई, अगला क्वेश्चन कहता है the percentage of fly ash use in high volume fly ash concrete. High volume fly ash concrete के अंदर बेसिकली आपको ये बताना है कि कितना परसेंटेज फ्लाई ऐश होता है, 50 से 60%, 10 से 25%, 70 से 80% या ग्रेटर देन 90%। तो एक high volume fly ash concrete के अंदर 50 से 60% लगभग क्या होता है, एक फ्लाई ऐश की परसेंटेज होती है। हालांकि अगर आपने इस तरह के क्वेश्चन नहीं भी किए तो मेरा जो सीमेंट का लेक्चर है इसी चैनल के ऊपर आप उसको पढ़ सकते हैं, उसके अंदर मैंने इसको डिटेल में बताया है। आज मैं बहुत ज्यादा डिटेल्स में नहीं जा रहा हूं क्योंकि आपको पूरा building materials रिवाइज करना है। ठीक है, चलिए, the use of final pozzolana, ठीक है, इनहिबिट्स और प्रिवेंट्स। तो भाई साहब जब आप फाइनल पोजोलाना का इस्तेमाल कर रहे हैं तो पोजोलाना तो प्रिवेंट करता है ब्लीडिंग को, हीट ऑफ हाइड्रेशन को कम करता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की लीचिंग करता है क्योंकि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को रिएक्ट करता है उसके साथ अनकंबाइंड लाइम के साथ, और पोजोलानिक एक्शन करके कैल्शियम सिलिका हाइड्रेट जेल बना लेता है। डीपैसिवेशन ऑफ स्टील नहीं करता है, ठीक है ना, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की लीचिंग करता है। तो आप एक बार के लिए क्या कह सकते हैं, कई बच्चों का आंसर सी, कई बच्चों का आंसर डी आ रहा है, ठीक है ना। तो आंसर ए एंड सी बनेगा क्योंकि हमारे पास सिर्फ दो ही ऑप्शन तो ठीक थे, एक ए वाला और एक सी वाला। ठीक है भाई, अच्छा अगला देख लेते हैं, असर्शन रीजन है, pozzolana is added to cement to increase early strength. नहीं, अर्ली स्ट्रेंथ तो कम हो रही थी, अल्टीमेट स्ट्रेंथ बढ़ रही थी। It reduces the heat of hydration, हाँ बढ़ा रहा था, रीजन सही है, असर्शन गलत है। A is false, reason is true, C will be the right answer. C आपका परफेक्ट आंसर है, ठीक है ना, सी आपका क्या हो गया, परफेक्ट आंसर हो गया। चलिए बहुत अच्छे। Which of the following is true regarding Portland pozzolana cement? Increases the initial setting time. क्या पोर्टलैंड पोजोलाना सीमेंट का इनिशियल सेटिंग टाइम इंक्रीज हो जाता है? नहीं, वो तो तीस ही मिनट था पोर्टलैंड पोजोलाना सीमेंट का। Increases early strength, early strength तो घट रही थी, अल्टीमेट स्ट्रेंथ बढ़ रही थी। Increases resistance to sulphate attack, हाँ सल्फेट अटैक से रेजिस्टेंस बढ़ जा रही थी, ठीक है ना। इनिशियल सेटिंग टाइम भी लगभग सेम थी, आप एक बार के लिए कह सकते हैं कि थोड़ी बहुत बढ़ सकती है, तो क्योंकि दो दो ऑप्शन के इन्होंने बनाए हैं तो तीसरे के साथ पहला हो सकता है, दूसरा नहीं हो सकता किसी भी हाल में। तो दूसरा वाला ऑप्शन ये है, दूसरा ये है, दूसरा ये है, एक ही हो सकता है, that is first, A will be the right answer. तो कभी कभी देखिए ऑप्शन की अप्रोच से भी आपको बनाना पड़ेगा, ठीक है।
मोटार, मोटार के ऊपर भी सवाल बन सकते हैं। देखिए मोटार क्या है, मोटार इज अ मिक्सचर। ये कंक्रीट से मोटार इस तरह से अलग है कि कंक्रीट के अंदर cement, fine aggregate, coarse aggregate और पानी का मिक्सचर है, लेकिन इसके अंदर आपको किसी भी तरह से कोर्स एग्रीगेट की कोई प्रेजेंस नहीं मिलेगी। इसके अंदर एक mortar is a mixture of cement plus fine aggregate plus water. अब इसका बेसिकली इस्तेमाल हम लोग कहां कर रहे हैं, कहीं पे जैसे कोई मैसनरी वर्क किया है तो उसकी अपीयरेंस को बढ़ाने के लिए, जैसे कोई ब्रिक मैसनरी वर्क है, कोई स्टोन मैसनरी वर्क है, इसमें कई तरह के मोटार इस्तेमाल किए जाते हैं। अब मोटार को क्लासिफाई करने का पैसा पहला तरीका यह हो सकता है उसके यूनिट वेट के हिसाब से क्लासिफाई कर लो। जैसे कि heavy weight unit, heavy weight mortar greater than 1500 KG per metre cube, ठीक है ना। हैवी वेट बनाने के लिए इसके अंदर बेसिकली जो चेंज आपको करने की जरूरत है कि आप एग्रीगेट कैसे इस्तेमाल कर रहे हैं। जैसे heavy quartz as an aggregate इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो क्या हो जाएगा, एक हैवी वेट मोटार हो जाएगा। लेकिन अगर प्यूमाइस एज एग्रीगेट इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो एक लाइट वेट मोटार बना के निकालेगा, लेस देन 1500 केजी पर मीटर क्यूब, ठीक है भाई। वहीं पर अगर मैं सीमेंट मोटार की बात करता हूं तो सीमेंट मोटार की सबसे अच्छी बात यह होती है कि इसकी स्ट्रेंथ ज्यादा होती है, इसकी वाटर से रेजिस्टेंस ज्यादा होती है, इसको वाटर लॉक्ड एरियाज में इस्तेमाल किया जा सकता है, इसको डैम प्रूफिंग कोर्स के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, इसको प्लास्टरिंग के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, ठीक है ना। लेकिन ये थोड़ा एक्सपेंसिव होता है, ठीक है ना। लेकिन अगर आप देखते हैं इसको कंपेयर करते हैं, किससे कंपेयर करते हैं, अगर एक लाइम मोटार से कंपेयर करते हैं तो इसकी प्लास्टिसिटी कम होती है। तो plasticity is more in case of lime mortar, but अगर आप कंपेयर करेंगे तो इसकी स्ट्रेंथ सीमेंट मोटार से कम होती है। इसको वाटर लॉक्ड एरियाज में इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, इसको डैम लोकेशंस में इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, इसका जनरल इस्तेमाल लाइटली लोडेड स्ट्रक्चर्स में किया जा सकता है, इसका इस्तेमाल एस्थेटिक अपीयरेंस के लिए किया जा सकता है, जैसे कि प्लास्टरिंग के लिए कर सकते हैं आप। अब तो भाई अगर आप देखते हैं एक लाइम मोटार के अंदर आपको अच्छी कोहेजन की प्रॉपर्टी मिलेगी, अच्छी प्लास्टिसिटी मिलेगी, सीमेंट मोटार से सस्ता पड़ेगा और श्रिंकेज इतना ज्यादा नहीं होता, क्योंकि सिर्फ लाइम मोटार के अंदर लाइम नहीं ना, सैंड भी तो मिक्स है, तो सैंड मदद करेगी आपको श्रिंकेज कम कराने में, ठीक है भाई। अब वहीं पे इन दोनों का एक कॉम्बिनेशन है जिसे हम कहते हैं cement lime mortar, it is best of both, क्योंकि इसका अगर आप देखते हैं तो ये स्ट्रेंथ सीमेंट की वजह से दे देगी, प्लास्टिसिटी लाइम की वजह से दे देगी, तो इंक्रीज्ड वाटर रिटेंटिविटी भी मिलती है, वर्केबिलिटी भी मिलती है, बाइंडिंग प्रॉपर्टीज भी मिलती हैं, फ्रॉस्ट रेजिस्टेंस भी अच्छी मिलती है और इससे एक स्मूथ फिनिश भी मिलता है। इसलिए प्लास्टरिंग वर्क में आप इसका इस्तेमाल करना चाहें कर सकते हैं, वाटर लॉक्ड एरियाज में इसका इस्तेमाल करना चाहें कर सकते हैं। लेकिन अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि बताइए वाटर लॉक्ड एरियाज में किसका इस्तेमाल करना चाहेंगे आप, तो आप क्या कहेंगे? आप कहेंगे मैं सीमेंट मोटार का इस्तेमाल करूंगा। किसका इस्तेमाल करूंगा? सीमेंट मोटार का। इसी सीमेंट लाइम मोटार को हम लोग एक और नाम से जानते हैं, आप सब लोग लिखकर बता सकते हैं, दैट इज गेज मोटार, ठीक है। एक फाइनल टाइप का मोटार जो कि है mud mortar. Mud mortar basically अगर आप देखेंगे तो विलेजेस में इस्तेमाल किया जाता है, खासकर इसका इस्तेमाल वही लोग करते हैं जो इकोनॉमिकली वीक होते हैं, जिनके छोटे और कच्चे घर वो लोग बनाते हैं, ठीक है ना, क्योंकि इनकी बहुत ज्यादा स्ट्रेंथ नहीं होती, वाटर रेजिस्टेंस अच्छी होती है लेकिन इतनी ज्यादा नहीं होती कि वो सीमेंट की बराबरी कर पाए, ठीक है ना। तो प्लास्टरिंग वर्क में, मैसनरी वर्क में, एक फ्लोर को सरफेस करने के लिए, मतलब उसको मुलायम करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, that is mud mortar. लेकिन अगर आप इसकी बात करते हैं कि इसकी स्ट्रेंथ बहुत ज्यादा होती है तो नहीं, नहीं होती भाई, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। अब यहीं पे लाइम के ऊपर आ जाते हैं। लाइम के लिए जो इंडियन स्टैंडर्ड कोड फॉलो किया जाता है, सब लोग कमेंट करके बताएंगे, ठीक है ना, that is seven one two, seven one two, ठीक है भाई। वहीं पे अगर आप बात करते हैं तो लाइम जो है बेसिकली लाइमस्टोन के फॉर्म में मिलता है, that is calcium carbonate, calcium carbonate C A C O three. उसी कैल्शियम कार्बोनेट को जब हीट किया जाता है तो उसे कहते हैं कैल्शी-, कैल्सिनेशन, ठीक है ना। वही कैल्सिनेशन जो है कितने टेम्परेचर पे किया जाता है, आठ सौ से नौ सौ डिग्री सेल्सियस पर किया जाता है, जिससे जो बनता है that is a quick lime calcium oxide. और इससे रिलीज होती है कौन सी गैस, कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो जाती है। ये जो क्विक लाइम है, ठीक है ना, ये क्विक लाइम जो है ये बेसिकली पानी की तरफ बहुत उत्तेजित होता है, इसकी एफिनिटी टुवर्ड्स वाटर बहुत ज्यादा होती है, पानी की प्रेजेंस में आते ही तुरंत रिएक्ट करता है बहुत तेजी के साथ। हालांकि कैल्शियम कार्बोनेट जिसको आप लाइमस्टोन कह रहे हैं, ये कई फॉर्म्स में नेचुरली अकर हो सकता है, जैसे कि आपके शी शेल्स होते हैं, जैसे कि आपका डोलोमाइट स्टोन है, जैसे कि आपका लाइमस्टोन है, जैसे कि आपका मार्बल है, ठीक है ना, जैसे कि आपका कंकड़ है। आ, ये कुछ एग्जांपल्स हैं जितने मेरे अभी दिमाग में आ रहे हैं। अच्छा, आ, एक मिनट, पानी भी लें। टूफा, टूफा जैसे कई सारे बच्चे सोच भी रहे हो, हो सकता है जो नए हो। Tufa is the purest form of limestone, तो किसी के प्योर फॉर्म को हम टूफा बोलते हैं। अच्छा, जैसे कि मैंने बताया डोलोमाइट, कंकड़, जिप्सम, चौक, ये सब क्या लाइमस्टोन ही है, ठीक है। अच्छा, अब सोर्सेज ऑफ लाइमस्टोन में जैसे कि मैं आपसे एक सवाल पूछा जाता है कि आपको प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ लाइम कहां से मिल सकता है, तो आप बताएंगे Coral lime is calcined from the purest source of lime. Coral lime क्या लिखकर बताएंगे सब लोग? कोरल लाइम। ये रिसेंटली एग्जाम में पूछा गया था, ठीक है। इस बार जैसे मैंने पिछले साल भी सिविल इंजीनियरिंग कैप्सूल्स लिए थे बच्चों के लिए, तो पिछली बार जिन बच्चों ने, हो सकता है आप में से कुछ बच्चे ऐसे भी हों जिन्होंने पिछले साल भी पढ़ा हो, क्योंकि सभी बच्चों का सिलेक्शन हर साल नहीं होता है, कुछ ही बच्चों का हो पाता है, और वो परसेंटेज अगर मैं आपको सुनाऊंगा तो हो सकता है आप हैरान रह जाएं। चलिए, हैरान करने की ज़रूरत तो है वैसे। 0.12% हर साल जितने बच्चे फॉर्म भरते हैं उसमें से 0.12% सिलेक्शन रेशियो है, ठीक है ना। तो कितनी मेहनत करने की ज़रूरत है आप समझते होंगे अब, ठीक है। अब देखिए I S seven one two ने क्या किया है बेसिकली, आ, आ, जो लाइम को है वो class A, class B, class C, class D और क्लास ई में बांटा है। क्लास ए लाइम है eminently hydraulic lime, class B है semi hydraulic hydraulic lime, class C है फैट लाइम, क्लास डी है मैग्नीशियम लाइम या फिर आप इसको डोलोमाइट लाइम भी कह सकते हैं, और क्लास ई है कंकड़ लाइम। ये बेसिकली कैसे क्लासिफाई हुए हैं अभी देखो, आपको बहुत सिंपल भाषा में बताता हूं। सबसे पहला टाइप का लाइम है लाइन या लीन या फिर पुअर लाइम, जिसकी प्योरिटी 70% से कम होती है। अगर प्योरिटी 70% से कम है तो इंप्योरिटी 30% से ज्यादा। इस तरह के लाइम को हम डोलोमाइट स्टोन के कैल्सिनेशन से ऑब्टेन करते हैं। इसका कलर मडी वाइट होता है। कैसा colour? Muddy white, muddy white होता है, ठीक है। इसका बहुत ही कम उस चीजों में इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि फाउंडेशन लाइनिंग में इसका इस्तेमाल किया जाता है। किसमें? फाउंडेशन लाइनिंग में इसका इस्तेमाल हम लोग करते हैं, ठीक है। खास पूछा जाता है ये। अच्छा, उसके बाद जो अगला लाइम है वो है हाइड्रोलिक लाइम। हाइड्रोलिक लाइम को ऑब्टेन किया जाता है कंकड़ के कैल्सिनेशन, तो यही कंकड़ लाइम है, यही हाइड्रोलिक लाइम है। इसकी प्योरिटी 70 से 95% के बीच में होती है, यानी कि इसकी क्ले इंप्योरिटीज कितनी होती है? 5 से 30% के बीच में। और इंडियन स्टैंडर्ड कोड ये बात भी कहता है, एक गुड लाइम की डेफिनेशन ये है कि अगर एक लाइम को आप अच्छा लाइम कहना चाहते हैं तो उसके अंदर इंप्योरिटीज 5 से 30% के बीच में होनी चाहिए, यानी कि हाइड्रोलिक लाइम को ही आप क्या कहते हैं? गुड लाइम भी कहते हैं। इसका जो रंग होता है वो ऑफ वाइट होता है, ना प्योर वाइट ना मडी वाइट, ऑफ वाइट, जैसे कि थोड़ा सा गंदा हो गया हो बस, ना बिल्कुल चमकता हुआ सफेद नहीं होता बस, ठीक है ना। इसका इस्तेमाल आप जैसे कि ब्रिक मोटार बना रहे हैं, ब्रिक मैसनरी वर्क कर रहे हैं, स्टोन मैसनरी वर्क कर रहे हैं, ठीक है ना, बेसिकली मैसनरी वर्क्स में किया जाता है जहां पर स्ट्रेंथ चाहिए हो। और इसका हाइड्रोलिक लाइम का इस्तेमाल अंडर वाटर कंक्रीटिंग के लिए भी किया जाता है, ठीक है ना, जहां पर अंडर वाटर काम करना हो, डैम्प लोकेशंस में काम करना हो। अब हाइड्रोलिक लाइम भी तीन तरीके के होते हैं।
ठीक है ना। एक है फीबली हाइड्रोलिक लाइम, एक है मॉडरेटली हाइड्रोलिक लाइम और एक है एमिनेंटली हाइड्रोलिक लाइम। अब देखो समझो भाई साहब, 5 से 30% के बीच में थी क्ले इंप्योरिटीज। अगर क्ले इंप्योरिटी 5 से 10% के बीच में है तो फीबली हाइड्रोलिक लाइम, अगर 11 से 20% के बीच में है तो मॉडरेटली हाइड्रोलिक लाइम, और 21 से 30% के बीच में है तो एमिनेंटली हाइड्रोलिक लाइम। अब आपसे सवाल पूछा जाता है कि डैम्प लोकेशन में कौन सा हाइड्रोलिक लाइम का इस्तेमाल कर सकते हैं, फीबली, मॉडरेटली या एमिनेंटली? तो आप बताएंगे जिसके अंदर क्ले इंप्योरिटीज ज्यादा होती हैं उसके, उसका इस्तेमाल आप डैम्प लोकेशंस में आसानी से कर सकते हैं। यानी कि आपका सही आंसर क्या होगा? Eminently hydraulic lime can be used in damp locations, damp places, जहां पर पानी की भी प्रेजेंस होती है। ठीक है, चलिए बहुत अच्छे। अब यहां पर ध्यान देने की बात है, लास्ट टाइप का लाइम है फैट लाइम। इसी फैट लाइम को प्यार से बुलाते हैं रिच लाइम, इसी को प्यार से बुलाते हैं प्योर लाइम, इसी को प्यार से बुलाते हैं हाईली कॉस्टिक लाइम, इसी को प्यार से बुलाते हैं व्हाइट लाइम, क्योंकि इसका रंग होता है व्हाइट, इसकी प्योरिटी होती है 95% से ज्यादा, इसीलिए इसको रिच और इसी को ही प्योर कहा गया है। ये पानी के साथ रिएक्ट करके अपना वॉल्यूम 2 से 3 गुना बढ़ा लेता है, इसीलिए इसको कहा गया है फैट लाइम। ठीक है ना, यानी कि इसकी जो क्ले परसेंटेज की इंप्योरिटीज हैं वो 5% से कम होती हैं, और इसका रंग सफेद होने की वजह से इसको एस्थेटिक अपीयरेंस के लिए इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि व्हाइट वॉशिंग के लिए, यानी कि कलर वॉशिंग के लिए किया जाता है। समझ गए? ठीक है यार, कह रहे हैं तो बढ़िया है कुछ, ओके वेरी नाइस। ठीक है भाई, अब यहां पर अगर देखा जाए तो अगला है ग्लास। लेकिन ग्लास से एक सवाल बनता है, जैसे crown glass is an example of sheet glass, soda lime glass, borosilicate glass या फिर लेड ग्लास। आप मुझे बताइए क्राउन ग्लास किसे कहा जाता है? तो हमने प्यार से आपको क्लास में बताया था Munna, soda lime glass, soda ash glass, soda glass, soft glass, इसी को ही हम क्या बुलाते हैं प्यार से, क्राउन ग्लास। ठीक है, तो चलिए, हालांकि ओ एक मिनट, ये गलत है, बोरोसिलिकेट ग्लास को ही क्राउन ग्लास बुलाया जाता है, दिस इज रॉन्ग, यहां पे गलत लिखा हुआ है, ठीक है ना, यहां पे गलत लिखा है बोरोसिलिकेट। अच्छा बोरोसिलिकेट ग्लास, अब इसका सिग्निफिकेंस बता देता हूं। आप कांच के बर्तन आते हैं, कह रहे हैं हाँ आते हैं। वो कांच के बर्तन जो हैं जिसके ऊपर आप खाना बनाते हैं गरम गरम, ठीक है ना, वो तब भी, भी खराब नहीं होते, वो चिटकते नहीं, वो जलते नहीं, क्योंकि वो बने होते हैं बोरोसिलिकेट। तो जब भी बाजार जाएं और एक अच्छा बर्तन खरीदना हो कांच का, जिसमें आप खाना रख सकें, खा सकें, आप कौन सा ग्लास खरीदेंगे, लिखेंगे, देखेंगे उस पर क्या लिखा है, it should be borosilicate glass. ठीक है, चलिए अगला देख लेते हैं। Lime mortar is generally made with quick lime, Fat lime, hydraulic lime या फिर व्हाइट लाइम। तो लाइम मोटार को जनरली हम किससे बनाते हैं? हाइड्रोलिक लाइम से बनाते हैं। किससे बनाते हैं? हाइड्रोलिक लाइम से बनाते हैं, ठीक है ना। ग्लास, अब देखिए ग्लास के ऊपर इंजीनियरिंग सर्विसेज में भी सवाल पूछा गया, क्या पूछा गया ये भी बताऊंगा, ठीक है ना। और बहुत ज्यादा चांसेस है कि ssc je में भी पूछा जाए, क्योंकि ssc je ने 2020 में भी, 2021 में तो खैर पेपर ही नहीं हुआ, 2022 में भी दोनों सालों में ग्लास से सवाल पूछे हैं, ठीक है। तो ग्लास क्या एक एमरफस सब्सटेंस है जिसका कोई परफेक्ट शेप एंड साइज नहीं होता, ठीक है ना। पहली बात, ये हार्ड होता है, ब्रिटल होता है, यानी कि ये कट करके टूटता है, ठीक है ना। ट्रांसपेरेंट भी हो सकता है, ट्रांसलूसेंट भी हो सकता है, ठीक है। अब इसी से आप खिड़की में इसका इस्तेमाल करते हैं, लैपटॉप में, मोबाइल में, चश्मे में, गाड़ी में, विंडो में, दुनिया भर जगहों में इस्तेमाल करते हैं। इसके जो रॉ कॉन्स्टिट्यूएंट हैं वो है एक सिलिका जो कि आपको सैंड से मिल जाता है, लाइम जो कि आपको चौक से मिल जाता है, लाइमस्टोन से मिल जाता है, कंकड़ से मिल जाता है, टूफा से मिल जाता है, शीशल से मिल जाता है, सोडा और पोटैश, ठीक है ना। इसको फ्यूजन का जो टेम्परेचर है, ग्लास को बनाया जाता है कितने टेम्परेचर पे? लगभग लगभग 1000 डिग्री सेल्सियस पर। खास बात यह है कि अगर मुझे इसके अंदर ब्रिलियंस लानी हो, इसकी हार्डनेस को बढ़ाना हो, इसके अंदर कलर की प्रॉपर्टीज को अच्छा करना हो, तो इसमें मैं तीन इंग्रेडिएंट मिला सकता हूं। एक है आयरन ऑक्साइड, एक है लेड ऑक्साइड और एक है बोरेक्स। अब इससे एक सवाल पूछा गया एग्जाम के अंदर कि मुझे बताइए डोर और विंडो में कौन सा ग्लास इस्तेमाल करते हैं आप? सो सोडा लाइम ग्लास को एक टेबल में कन्वर्ट कर दिया ताकि बहुत ज्यादा लंबा आपको पढ़ना ही ना पड़े। सोडा लाइम ग्लास, इसी को ही सो, सोडा ऐश ग्लास बोला जाता है, इसी को ही सोडा ग्लास बोला जाता है, इसी को ही सॉफ्ट ग्लास बोला जाता है, इसी को ही विंडो ग्लास बोला जाता है। डोर और विंडो में जो कांच इस्तेमाल होता है वो यही है। पोटैश लेड ग्लास, इसी को फ्लिंट ग्लास बोला जाता है। इलेक्ट्रिक बल्ब में, लेंस में, ऑर्नामेंटल वर्क जो कांच की आकृतियों वाले काम होते हैं वो सब पोटैश लेड ग्लास से होते हैं, फ्लिंट ग्लास से, ठीक है ना। बॉटल ग्लास सबसे ज्यादा मैन्युफैक्चर होने वाला ग्लास यही है, जिसको हम कॉमन इसीलिए कह रहे हैं क्योंकि कॉमनली यही बनता है। बॉटल जो कांच की बॉटल आती है इसी की बनी होती है। बोरोसिलिकेट ग्लास, जिसको आप क्राउन ग्लास भी कहते हैं, जिसको आप प्रिक्स ग्लास भी कहते हैं, लैब इक्विपमेंट, ग्लास के बर्तन, कांच के बर्तन इसी के बने होते हैं क्योंकि ये ज्यादा हीट रेजिस्ट कर पाता है। एक टेबल के अंदर आपके कांच के लगभग 60% सवालों का जवाब एकमात्र इस टेबल के अंदर है, ठीक है भाई। अब जैसे कि 2022 में यही सवाल आया था, Which type of glass is used in the manufacture of artificial gems, bulbs या फिर lenses? Soda lime glass, special glass, potash glass या फिर कॉमन ग्लास। तो भाई हमें पता है कि आर्टिफिशियल जेम्स हो, चाहे बल्ब हो, चाहे लेंसेज हो, उसमें हम पोटैश लेड ग्लास का इस्तेमाल करते हैं, जिसको हम फ्लिंट ग्लास के नाम से भी जानते हैं। तो आंसर क्या होना चाहिए? सी होना चाहिए, ठीक है भाई। अब यहीं पे कुछ अलग-अलग अगर मैं क्लासिफाई करूं तो ग्लासेस को मैं कम से कम 25 कैटेगरी में बांट सकता हूं, लेकिन मैं उसमें से कुछ चुनिंदा आपको बताऊंगा। जैसे लैमिनेटेड ग्लास, जिसको आप हीट प्रूफ ग्लास कह रहे हैं, साउंड प्रूफ ग्लास आता है, बुलेट प्रूफ ग्लास आता है। अब जैसे कि अगर यहां पर सबसे पहले हीट प्रूफ ग्लास की बात की जाए तो हीट प्रूफ ग्लास के अंदर क्या होता है, एक ग्लास की लेयर है, दूसरी ग्लास की लेयर है, उसके बीच में टिंटेड प्लास्टिक लगा दिया जाता है। क्या डाल दी जाती है एक लेयर, किसकी डाल दी जाती है, लिखकर बताएंगे, एग्जाम में यही एमसीक्यू में आएगा। क्या डालते हैं उसमें, tinted glass. Bullet proof glass कि भाई साहब बुलेट है, लगने के बाद भी ग्लास में कुछ नहीं हो रहा है, मोदी जी खड़े हैं भाषण दे रहे हैं, कुछ नहीं हो रहा है। कैसे? ग्लास की लेयर, उसके बीच में डाला विनाइल प्लास्टिक। क्या डाला? विनाइल प्लास्टिक। फिर एक ग्लास, फिर एक विनाइल प्लास्टिक, फिर एक ग्लास की लेयर, फिर एक विनाइल प्लास्टिक, फिर एक ग्लास की लेयर। तो ऑल्टरनेटली किसकी लेयर डाली जाती है? विनाइल प्लास्टिक की डाली जाती है। ठीक है भाई। अगला है इंसुलेटिंग ग्लास, ठीक है ना। इंसुलेटिंग ग्लास के ऊपर बेसिकली इंसुलेटिंग ग्लास के अंदर क्या होता है, ड्राई एयर को यहां पर डाल दिया जाता है बीच के अंदर, ठीक है ना। उसके लिए उसका प्रोसेस बिल्कुल अलग है। लेकिन आपसे ये पूछा जा सकता है कि बताइए हीट ट्रांसमिशन कितने परसेंट तक कम कर देता है, सब लोग लिखकर बताएंगे। हाँ जी, क्या कह रहे हो, नहीं बताऊंगा। अरे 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 अरे, ठीक है। हीट एब्जॉर्बिंग ग्लास कुछ ऐसे आते हैं, एक तो हीट रिफ्लेक्टिंग ग्लास होते हैं, एक होते हैं हीट एब्जॉर्बिंग ग्लास, ठीक है। तो हीट एब्जॉर्बिंग ग्लास जो होते हैं, ठीक है ना, वो अल्ट्रावायलेट रेज से बचाने का काम करते हैं हमको, सबसे पहली बात, ठीक है। तो फैक्ट्रीज में, हॉस्पिटल्स में, हेल्थ क्लब्स में, किचन्स में इनका कास काफी इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। अब आ जाते हैं क्ले टाइल्स के ऊपर। क्ले टाइल्स के ऊपर जो सवाल मेजरली पूछा जाएगा उसके ऊपर हम चलेंगे। सबसे पहले सवाल ये पूछा जाएगा, why is potash used during the manufacture of glass? Potash और सोडा क्या थे, उसके इंग्रेडिएंट थे ग्लास के। तो भाई पोटैश का इस्तेमाल क्यों किया जाता है? पोटैश का इस्तेमाल इसलिए किया जाता है ताकि ग्लास को फायर रेजिस्टेंट बनाया जा सके। तो आंसर क्या हो जाएगा? To make the glass fire resistant. सब लोग ध्यान देंगे, to make the glass fire resistant. बहुत अच्छे। आपसे एक और सवाल पूछा जा सकता है कि मुझे ये बताइए कि फायर रेजिस्टेंट बनाने के लिए ग्लास को किसका इस्तेमाल किया जाता है? पोटैश का, सोडा का, कलेट का या लाइम का? हाँ जी, तो भाई साहब उसी क्वेश्चन को उल्टा करके एक एग्जाम में पूछा गया और इंजीनियरिंग सर्विसेज में भी इसका इस्तेमाल, इस सेम क्वेश्चन को पूछा गया था। तो भाई साहब पोटैश का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन इसके साथ साथ याद रखेंगे सोडा का इस्तेमाल इसलिए किया जाता है ताकि वो फ्यूजन ऑफ ग्लास को, क्योंकि आप देखिए सिलिका, लाइम, पोटैश, सोडा, ये सारे कई सारे मटेरियल को इन्फ्यूज, फ्यूज करके ग्लास बना रहे हैं ना, तो इसका फ्यूजन तेज करने के लिए, एक्सेलरेट करने के लिए आप किसका इस्तेमाल करते हैं? सोडा का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना, to accelerate the fusion process. बहुत अच्छे।
ठीक है, अब मैन्युफैक्चरिंग ऑफ क्ले टाइल्स, देखिए जो क्ले टाइल्स आती हैं उनकी मैन्युफैक्चरिंग बिल्कुल जैसे ईंट को मैन्युफैक्चर किया जाता है वैसे ही होती है, लेकिन ब्रिक को मैन्युफैक्चर करने का टेम्परेचर आप बताएंगे, ठीक है ना। टाइल को मैन्युफैक्चर करने का जो टेम्परेचर होता है वो 1300 डिग्री सेल्सियस होता है, ठीक है ना। इसको बहुत ही ज्यादा प्लास्टिक क्ले से बनाया जाता है क्योंकि इनकी थिकनेस काफी कम रखनी होती है, ठीक है ना। तो इनकी थिकनेस एक ब्रिक से काफी कम होती है, थिनर होती है, लाइटर होती है, ठीक है ना। ब्रिक का बर्निंग टेम्परेचर है 900 से 1200, इसका है 1300, ठीक। चलिए अब यहीं पे आपसे जो सवाल पूछा जाएगा, एक ये पूछा जाएगा कि मुझे ये बताइए जो हैंड मोल्डेड टाइल्स होती है उनमें वाटर एब्जॉर्प्शन लिमिट कितनी होती है? 20% होती है। सब लोग लिखकर बताएंगे हैंड मोल्डेड टाइल्स की 20%, मशीन मोल्डेड टाइल्स की कितनी होती है? 15%। बस दो ही चीजें याद रखनी है, 20% 15%। मशीन वाले की ज्यादा एफिशिएंसी होती है तो 15% की लिमिट है, ठीक है। अगला आपसे ये सवाल ssc je में पूछा जा चुका है कि क्लास ए ए टाइप की जो टाइल्स होती हैं मैंगलोर पैटर्न की, उनकी वाटर एब्जॉर्प्शन लिमिट बताओ। तो ए ए टाइप जो है वो 18% की लिमिट रखती हैं और क्लास ए टाइप 20% की लिमिट। दोनों सवाल पूछे जा चुके हैं। 2018 में क्लास ए पूछा गया, 2020 के अंदर क्लास ए ए पूछा गया। अरे अरे वाह, ठीक है भाई, ठीक है ना। अब आ जाते हैं टिम्बर। टिम्बर को प्यार से हम और भी बुलाते हैं लुम्बर, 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 ठीक है ना। तो टिम्बर को प्यार से, जो वुड है, जो लकड़ी है, उसको हम टिम्बर बुलाते हैं। टिम्बर को प्यार से हम लुम्बर भी बुलाते हैं। एक पेड़ को अगर मैं अभी अभी काट कर लाया हूं, अभी अभी काट कर लाया हूं, ठीक है ना, तो वो कहलाता है ग्रीन टिम्बर, क्योंकि एक लकड़ी का अपने वजन, जो उसका वजन होता है जब आप उसको काट कर लाते हैं तो उसका अपना 50% वजन सिर्फ उसमें अवेलेबल वाटर की वजह से होता है, और उसके अंदर अभी पानी है, फ्रेशली काटा गया है उसे, इसलिए वो कहलाती है ग्रीन टिम्बर, ठीक है भाई। अब इसके बाद अगर हम बात करते हैं टिम्बर की, तो टिम्बर को अगर आप और ध्यान से देखें तो लकड़ी दो तरह के पेड़ों से आ सकती है, एक एक्सोजेनस एक एंडोजेनस। जिनका बल्क आउटवर्ड डायरेक्शन में बढ़ता है वो एक्सोजेनस ट्रीज कहलाती हैं, जिनका इनवर्ड डायरेक्शन में बढ़ता है वो एंडोजेनस ट्रीज कहलाती हैं। एक्सोजेनस ट्रीज में दो टाइप की होती हैं, एक कोनिफर्स और एक डेसिडियस। हमें जो मेजरली लकड़ी मिलती है इंजीनियरिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से वो कहां से, आप मुझे बताएंगे। खास बात यह है कि कोनिफर्स ट्रीज जो होती हैं, ठीक है ना, ये बेसिकली हमें हल्के रंग की लकड़ी, हल्के वजन की लकड़ी, सॉफ्ट वुड, बहुत ज्यादा स्ट्रेंथ ना होने वाली लकड़ी प्रोवाइड करती हैं। ऐसी लकड़ी प्रोवाइड करने वाले पेड़ों का नाम है जैसे कि देवदार, चीर, पाइन, फिर, स्प्रूस। ये कुछ ऐसे पेड़ हैं जिनसे हमें कोनिफर यानी कि हल्के वजन की हल्की सॉफ्ट वुड मिलती है। लेकिन मुझे इंजीनियरिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से एक हार्ड, एक अच्छे स्ट्रेंथ वाली लकड़ी की जरूरत होती है जो मुझे मिलती है डेसिडियस ट्रीज से, ठीक है ना। डेसिडियस ट्रीज से जो लकड़ी मिलती है वो गाढ़े रंग की होती है, इनका वजन ज्यादा होता है, इनकी स्ट्रेंथ ज्यादा होती है, जैसे शीशम की लकड़ी, जैसे टीक की लकड़ी, जैसे ओक की लकड़ी, ठीक है ना, जैसे कि आपकी सल की लकड़ी, ये कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स हैं। जैसे कि अगर मैं देखता हूं इसी लकड़ी को कई और तरीकों से भी क्लासिफाई किया जा सकता है। एग्जाम में ऑलरेडी पिछले साल भी पूछा गया था कि रफ टिम्बर आप किसे कहते हैं। तो सबसे पहली बात, एक लिविंग ट्री, जैसे कि एक पेड़ अभी ये लगा हुआ है, बढ़िया हिल रहा है, बढ़िया प्यारा प्यारा स्टैंडिंग टिम्बर है, अभी इसे काटा नहीं गया है। इसे काट देंगे अगर पेड़ को काट, मैं वैसे जैसे पिक्चर में जाते हैं ना, पिक्चर में लिखा होता है कि ये सारे आ, मतलब यहाँ पर हमने किसी इस चीज को नुकसान नहीं पहुंचाया, ऐसा टाइप टाइप। तो भाई साहब एक डिस्क्लेमर हम भी दे देते हैं कि पेड़ काटना अच्छा नहीं होता, हमारे सबके जीवन के लिए ये बहुत महत्वपूर्ण है, तो कोशिश करें कि पेड़ ना काटें, ठीक है ना। चलिए, हालांकि हम आगे बढ़ते हैं, अभी सिविल इंजीनियरिंग की बात चल रही है। तो भाई अगर मैंने उस पेड़ को काट दिया और काट के ले आया तो ग्रीन टिम्बर था, लेकिन उस पेड़ को हम रफ टिम्बर भी कहते हैं। A part of a felled tree is nothing but rough timber, पहली चीज। दूसरी चीज कि अगर मैं उसे काट पीट के एक शेप एंड साइज दे देता हूं जो मैं चाहता था, कहलाएगा कन्वर्टेड टिम्बर। क्या कहलाएगा? Converted timber. अब जो भी लकड़ी मैं काट कर लाया हूं, अगर उसकी मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी यानी कि यंग्स मॉडुलस की वैल्यू साढ़े बारह kilo newton per metre square से ज्यादा है तो वो ग्रुप ए टिम्बर है। अगर साढ़े बारह से लेकर नाइन पॉइंट एट के बीच में है तो ग्रुप बी टिम्बर है, और अगर नाइन पॉइंट एट से फाइव पॉइंट सिक्स के बीच में है तो ग्रुप सी टिम्बर है। क्या कह रहे हो? नहीं बताऊंगा। अरे वहीं पे उसको अवेलेबिलिटी के हिसाब से, अभी रिसेंटली एक एग्जाम के अंदर पूछा गया है, तो अगर उसकी अवेलेबिलिटी 1415 मीटर क्यूब पर ईयर से ज्यादा है किसी भी लकड़ी की, तो वो क्लास एक्स टिम्बर है। अगर 355 से लेकर 1415 के बीच में है तो वाई टिम्बर है। अगर 355 से कम है तो क्लास जेड टिम्बर है। अवेलेबिलिटी के हिसाब से क्लासिफाई किया, ठीक है। अभी आप उसको ड्यूरेबिलिटी के हिसाब से भी क्लासिफाई कर सकते हैं। किसके हिसाब से? ड्यूरेबिलिटी के हिसाब से भी कर सकते हैं। अगर एक लकड़ी का आप इस्तेमाल कर रहे हैं और वो लकड़ी 120 महीने यानी कि 10 साल से ज्यादा चल जाती है तो वो एक हाईली ड्यूरेबल टिम्बर है। अगर उसकी लाइफ 5 से 10 साल की यानी कि 60 से 120 महीने के बीच में, तो वो एक मीडियम ड्यूरेबल टिम्बर है। अगर उसकी लाइफ 5 साल से कम है तो वो एक लो ड्यूरेबल टिम्बर है। कह रहे हैं अच्छा ऐसा है क्या? हाँ। अगर मैं बात करता हूं सीजनिंग के हिसाब से, कुछ लकड़ियां ऐसी होती है जिनको सीजनिंग करना बड़ा डिफिकल्ट होता है, बहुत स्लो प्रोसेस होता है, that is highly refractory timber, class A timber. अगर उसका सीजनिंग करना डिफिकल्ट तो है लेकिन ठीक है हो जाएगी, क्लास बी टिम्बर यानी कि मीडियम रिफ्रैक्टरी टिम्बर। और अगर उसको आसानी से रैपिडली सीजन किया जा सकता है, कम समय में सीजनिंग की जा सकती है, तो वो एक low durable sorry low refractory timber है। अच्छा ऐसा है क्या? Okay very nice.
इस टेबल को याद रखना चाहें तो याद रख सकते हैं, वो आपकी इच्छा है, ठीक है ना। आ, इसमें हमने बेसिकली ये मतलब मेरे को तो नहीं लगता कि पूछेंगे, लेकिन अगर पूछ लिया तो वाली बात है, ठीक है। तो A B C D E में बांटा गया है। इजीली ट्रीटेबल है, मतलब उसमें प्रिजर्वेटिव लगाना है, आसानी से लग जाता है तो क्लास ए है। ट्रीटेबल है लेकिन सही तरीके से नहीं लग पाता है तो क्लास बी है। और ज्यादा मुश्किल है तो क्लास सी है, ठीक है ना। उस पर ट्रीटमेंट हो ही नहीं पा रहा है तो क्लास डी है। और बिल्कुल ही मान लो कि ऐसा है कि भाई ट्रीटमेंट हो ही नहीं सकता उसका तो क्लास ई है। तो सेम लाइन चिपका के देगा अगर देगा तो क्वेश्चन के अंदर जो मैंने यहां लिखी है एज it is देगा, ठीक है। कह रहे हैं ठीक तो है ही है वैसे, चलो। रईस कौर कौसर साहब कह रहे हैं कि प्यार से टिम्बर को हम लुम्बर कहते हैं। <laughs> बिल्कुल सही बात है। चलिए अच्छा, अब इसी टिम्बर को अगर आप देखें तो ये उसका क्रॉस सेक्शन है, ये एक्सोजिनस ट्री का होता है या एंडोजिनस का, ये आप मुझे बताएंगे। अब अगर देखें, ठीक है ना, तो इसके अंदर जो सबसे इनर मोस्ट पार्ट है उसे हम कहते हैं पिथ। इसके बाहर का जो पार्ट है उसे हम कहते हैं हार्टवुड। इसके बाहर की जो लेयर है उसे हम कहते हैं सैपवुड। इसके बाहर की जो लेयर है उसे कहते हैं कैम्बियम लेयर। और इसके सबसे बाहर की जो लेयर है उसे हम कहते हैं बार्क, ठीक है ना। और जो रेडियल डायरेक्शन में यहां पर रेज मूव करती हैं उन्हें हम कहते हैं मेडुलरी रेज। तो पिथ जो है ये एक dead part of the timber होता है, गाढ़े रंग का होता है, इसकी ग्रोथ इसकी स्ट्रेंथ में कोई रोल नहीं होता। हार्टवुड आपको स्ट्रेंथ एंड रिजिडिटी देता है टिम्बर के अंदर। Sapwood growth of the tree के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है और आप अपने घर के सैपवुड हैं। इसको याद रखने का एक बहुत अच्छा तरीका मैंने सिखाया था, लेकिन रिवीजन सेशन है तो मैं इतना समय दे नहीं सकता इस पे, ठीक है ना। और cambium layer, cambium layer basically क्या है, आपके चुन्नू मुन्नू, यानी कि ये क्या है, अभी इतने बड़े नहीं हुए हैं, तो ये फ्यूचर ग्रोथ ऑफ the घर के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। मेडुलरी रेज घर की माता जी के बराबर है, जो सारी की सारी लेयर्स को एकजुट करके रखने का काम करती हैं, यानी कि सैपवुड, हार्टवुड, कैम्बियम लेयर सबको होल्ड करने का काम करती हैं, स्ट्रेंथ एंड रिजिडिटी प्रोवाइड करती हैं, ठीक है ना। बार्क जो है एक आउटर कवरिंग है जो कि कैम्बियम लेयर को बाहर के एटमॉस्फेरिक एक्शन से बचाने का काम करती है। और एनुअल रिंग्स बेसिकली आपकी एज ऑफ the tree बताने के काम में आते हैं। जो मैंने आपको बताया ये सब आपको इस टेबल में लिखा हुआ मिल जाएगा, ठीक है। वहीं पर अगर आप देखते हैं तो एक लकड़ी को तैयार इस्तेमाल करने से पहले तैयार करना पड़ता है। तैयार करने के लिए सबसे पहला स्टेप होता है cutting of tree, then seasoning of timber, then sawing of timber and the final is preservation. अगर यहां पर देखा जाए तो सीजनिंग को, सीजनिंग में हम moisture content of the timber reduce करते हैं और जो सैप वाला हिस्सा है जो कि ग्रोथ ऑफ the tree के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है उसको हटा देते हैं। सीजनिंग के कई सारे फायदे होते हैं। लकड़ी की अगर सीजनिंग कर दी जाए तो कितने परसेंट मॉइस्चर कंटेंट तक मॉइस्चर कंटेंट रिड्यूस किया जाएगा ये आप मुझे बताएंगे। इसको रिडक्शन करने की वजह से टिम्बर की स्ट्रेंथ बढ़ जाती है।
हार्डनेस बढ़ जाती है, वजन कम हो जाता है, वर्केबिलिटी बढ़ जाती है, उसको आसानी से शेप एंड साइज दे सकते हैं, ठीक है ना, आसानी से उस पर प्रिजर्वेटिव लगा सकते हैं, फंगस से रेजिस्टेंस उसकी बढ़ जाती है, अब आसानी से कीड़े मकोड़े उसको खा नहीं सकते, ठीक है ना, उस पर पेंट करना आसान हो जाता है, उसमें श्रिंकेज और वर्पिंग क्रैक से रेजिस्टेंस बढ़ जाती है, सारे फायदे मिलते हैं, यानी कि ड्यूरेबिलिटी ऑफ the timber बढ़ जाती है। मॉइस्चर कंटेंट 12% तक रिड्यूस किया जाता है, बहुत अच्छे से हिसाब, ठीक है, हो गया, ठीक है। अब ये देखो सीजनिंग करने के कई मेथड है। एक तो नेचुरल मेथड है कि भाई हवा में रख दिया सुखा दिया, लेकिन इसमें दिक्कत की बात है कि टाइम का कोई पता नहीं कितना समय ले लेगा। इसमें डर यह भी रहता है कि इसमें अनइक्वल श्रिंकेज होने के चांसेस होते हैं, जिसकी वजह से लकड़ी में क्रैक भी आ सकते हैं। लेकिन सबसे आसान, सबसे सस्ता और टिकाऊ, बिना किसी इंफॉर्मेशन के आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन वहीं पर अगर आप मैं आपसे बात करता हूं तो आर्टिफिशियल मेथड भी है, जैसे कि water seasoning, boiling method, kiln seasoning, chemical seasoning, electrical seasoning. Electrical seasoning का सबसे रेयरली इस्तेमाल होता है, सबसे एक्सपेंसिव मेथड भी यही है। हालांकि अगर मैं देखूं तो kiln seasoning is the best method. अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि सबसे अच्छा मेथड सीजनिंग करने का कौन सा है, तो आप कहेंगे क्लिन सीजनिंग मेथड। कह रहे अच्छा ऐसा हो रहा है क्या, कह रहे यस। अगला यहां पर क्या है, सोइंग ऑफ टिम्बर। आपको लकड़ी को काटना है, जो भी शेप और साइज देना है वो देना पड़ेगा, है ना, काट के निकालना पड़ेगा कि नहीं? कह रहे हाँ। तो चार मेथड है, flat sawing, quarter sawing, tangential sawing, radial sawing. इसमें सबसे स्ट्रॉन्ग टिम्बर आपको मिलता है रेडियल सोइंग से, स्ट्रॉन्गेस्ट टिम्बर सेक्शन इससे मिलता है, ठीक है ना। सबसे इकोनॉमिकल मेथड फ्लैट सोइंग है। इसी फ्लैट सोइंग को ऑर्डिनरी सोइंग भी कहा जाता है, ठीक है ना। आपका मैक्सिमम वेस्टेज आपको किसमें देखने को मिलता है, इसी रेडियल सोइंग में देखने को मिलता है। मैक्सिमम वेस्टेज लकड़ी का इसी में होता है। मिनिमम वेस्टेज फ्लैट सोइंग में होता है, मिनिमम वेस्टेज, ठीक है ना। उसके बाद सबसे कम स्ट्रेंथ आपको जो मिलती है वो मिलती है क्वार्टर सोइंग में, मिनिमम स्ट्रेंथ। ये कुछ एमसीक्यू सवाल आपसे पूछे जाते हैं लगातार, ठीक है, तो आपको इन बातों पे भी ध्यान देना है। अगला यहां पर आपसे प्रिजर्वेशन ऑफ टिम्बर पे सवाल पूछे जा सकते हैं। लकड़ी के ऊपर हम लोग क्या करते हैं, कोई ना कोई केमिकल लगा देते हैं ताकि उसको दीमक ना लगे, ताकि उसको आग ना पकड़ सके या उसको पानी ना खराब कर सके, ठीक है ना। तो इसलिए प्रिजर्व किया जाता है from water, from fungus, from insects, from fire. इसके लिए सबसे पहला अगर मैं आपको बताना चाहूं तो हम आस्कू ट्रीटमेंट करते हैं व्हाइट एंट्स से बचाने के लिए, यानी कि टर्माइट अटैक से बचाने के लिए, ठीक है ना। सोलिंगनम पेंट्स भी व्हाइट एंट्स के अटैक से बचाने के लिए ही लगाया जाता है लकड़ी के ऊपर। कोलतार का इस्तेमाल फायर रेजिस्टेंस देने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। किसके लिए इस्तेमाल किया जाता है सभी लोग बताएंगे, फायर रेजिस्टेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से। सोडियम सिलिकेट का सोल्यूशन जिसको हम सर एबल्स प्रोसेस की मदद से लगाते हैं, इसका भी इस्तेमाल फायर रेजिस्टेंस प्रोवाइड करने के लिए लकड़ी को किया जाता है। एल्यूमिनियम सल्फेट, इसका इस्तेमाल रिसेंटली इंजीनियरिंग सर्विसेज में लास्ट टू लास्ट ईयर ये सवाल पूछा गया है और एक अभी एई के पेपर में भी पूछा गया था, ठीक है ना। एल्यूमिनियम सल्फेट का इस्तेमाल किस लिए करते हैं? लकड़ी को फायर रेजिस्टेंस प्रोवाइड करने के लिए ही करते हैं, ठीक है, ठीक है। ये आपका छोड़ देते हैं, अभी ये यहाँ पे नहीं, आगे काम आएगा, ठीक है। अगला अब यहां पर क्या है, कुछ प्रिजर्वेटिव वाटर सॉल्युबल होते हैं, कुछ प्रिजर्वेटिव वाटर इनसॉल्युबल होते हैं, ठीक है ना। जैसे कि जिंक क्लोराइड फंगस से बचाने के लिए लगाया जाता है, बोरिक एसिड बोरेक्स आपका फंगस से बचाने के लिए as well as fire resistance दोनों प्रोवाइड करने का काम करता है ये, ठीक है ना। साथ के साथ अगर हम बात करते हैं वाटर इनसॉल्युबल डीडीटी और पेंटाक्लोरोफिनॉल, ये बेसिकली इंसेक्ट से बचाने का काम आता है। और ये अभी रिसेंटली एक एग्जाम में पूछा भी गया था, जो बच्चे रेगुलर पढ़ रहे हैं उन्होंने इसके ऊपर क्वेश्चन भी किया होगा मेरे साथ। डीडीटी डाइक्लोरोडाइफिनाइल ट्राइक्लोरोइथेन का इस्तेमाल बेसिकली इंसेक्ट से रेजिस्टेंस के लिए किया जाता है। बहुत अच्छे। और देखो मैंने एक चीज आपको शुरुआत में ही बताई थी, क्लास में बहुत बच्चे आएंगे, बहुत बच्चे जाएंगे, ठीक है ना। कुछ बच्चे ओवर कॉन्फिडेंट हो जाएंगे, अरे मैं तो कर ही लूंगा। कुछ बच्चे कहेंगे यार मेरे को आ नहीं रहा। जो न्यूट्रल स्टेट में रहेगा ना, जब तक एग्जाम हो नहीं जाता वो जीतेगा। क्यों? क्योंकि जो जिसने मान लिया कि मेरे को आता है, वो एग्जाम तक जाते जाते इतना ओवर कॉन्फिडेंट हो जाएगा कि एग्जाम से जब वापस आएगा कहेगा यार मैंने पढ़ा तो बहुत था लेकिन याद नहीं रहा, क्योंकि वो ओवर कॉन्फिडेंट है, वो रिवीजन के समय अपना टाइम वेस्ट करेगा, ठीक है ना। और जो अंडर कॉन्फिडेंट है वो क्या करेगा, वो ये करेगा कि अरे यार मैं तो पता नहीं होगा नहीं होगा, वो परेशान नर्वसनेस के चक्कर में गलती करेगा। आप सब लोगों को किसमें रहना है, न्यूट्रल में। ये हर किसी के बस की बात नहीं है, लेकिन जो ये मान ले, जो ये ठान ले, वो कर सकता है, ठीक है ना। हो सकता है अभी आप नर्वस फील कर रहे हैं, हो सकता है आप ओवर कॉन्फिडेंट भी फील कर रहे हैं, लेकिन आपको किसमें रहना है, आपको नॉर्मल स्टेट में रहना है, अपने आप को संभाल के रखना है जब तक पेपर नहीं हो जाता, ठीक है। सबको क्लियर है ना? सबको क्लियर है? सबको अपने आप को स्थिर रखना है, ठीक है। हम स्थिर रखेंगे अपने आप को, कोशिश करेंगे कि हम ये मान के चलेंगे कि हर दिन हमें उतनी ही मेहनत करनी है जितनी करनी है, और रोज बढ़ानी है मेहनत, घटानी नहीं है, जब तक मेरा सिलेक्शन नहीं हो जाता, बस, ठीक है ना। अपने आप को स्थिर रखेंगे बस। क्लास चल रही है, पढ़ेंगे, आखिरी तक बैठ के पढ़ेंगे, मुश्किल लगेगी, मेहनत लगेगी, लगेगा मन करेगा कि यार चल टहल आए, चल ये कराएं, चल वो कराएं। हर तरह की सिचुएशन से लड़ना पड़ता है, अपने आप को धक्का मारना पड़ता है, अपने आप को पुश करना पड़ता है। You have to, कहते हैं ना कि पुश your limits, यही है वो, you have to push your limits, ठीक है ना। हर किसी में उतना दम नहीं कि सिकंदर बन पाए, ठीक है ना। और सिकंदर कितने लोग बन पाते हैं आप भी जानते हैं, 0.12% हर साल का फिक्स रेशियो है ये, 0.12%, 0.16%, इससे ज्यादा नहीं है, ठीक है। चलिए, आप सब लोग होशियार हैं, मेहनत कर रहे हैं, ठीक है। अब methods of application of preservative की भी अगर बात की जाए तो कई सारे मेथड हैं प्रिजर्वेटिव लगाने के, जैसे सरफेस पेंटिंग, सीधे सीधे पेंट कर दिया, ठीक है। सोकिंग मेथड आता है, आपने पूरा डुबो दिया पेंट के अंदर। एक हॉट एंड कोल्ड प्रोसेस है, एक बाउचरीज प्रोसेस है। यूपी ट्रिपल एस सी जेई का पेपर हुआ था, उसमें ये सारे प्रोसेस पूछे गए थे। पूछा गया था कौन सा नहीं है, तो कौन सा है आपको पता रहेगा, नहीं आप बता देना, ठीक है ना। तो फ्यूल सेल प्रोसेस, जिसको बीथल्स प्रोसेस भी कहते हैं, ये कई बार पूछा गया है। Empty cell process, diffusion process, ये सारे methods of application of preservative हैं, ठीक है। अब यहां पर कुछ डिफेक्ट भी आ जाते हैं टिम्बर में, check defect, shake defect, ring gall defect, knot defect, twisted fibre defect, foxiness, ठीक है। जैसे चेक डिफेक्ट है, चेक डिफेक्ट लॉन्गिट्यूडनल क्रैक्स जब आ जाते हैं एनुअल रिंग्स के अंदर, तब उसे चेक डिफेक्ट कहा जाता है। शेक डिफेक्ट, जब एनुअल रिंग्स के अंदर सेपरेशन हो जाता है, क्या होती है, लकड़ी की लेयर्स फट जाती है, अलग अलग हो जाती है। अब इसके ऊपर अलग से भी बात करेंगे, ठीक है ना। जैसे कि अगर मैं बात करता हूं यहां पर, ये देखिए, ठीक है ना, आपका ये है star shake defect. Star shake में क्या होता है, बाहर की तरफ क्रैक मोटा होता है और अंदर की तरफ पतला होता चला जाता है। हार्ड शेक डिफेक्ट इसका उल्टा है, ठीक है ना, अंदर क्रैक मोटा होता है, बाहर की तरफ पतला होता चला जाता है। देखो बिल्कुल उल्टा है, ठीक है ना। जो कप शेक डिफेक्ट है वो पूरा इस तरह का कप बना लेता है, क्रैक पूरे सर्कल में होता है, sorry ring shake defect. Cup shake defect जो होता है वो कुछ हिस्से में होता है, ये रिंग शेक पूरा रिंग बना लेता है, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। अगला है रिंड गैल डिफेक्ट। जब भी, भी क्या होता है, पेड़ की कोई भी, पेड़ का कोई भी हिस्सा सही तरीके से रिमूव नहीं किया जाता, इम्प्रॉपरली रिमूव किया जाता है। जैसे हमारे को अगर यहां पर कोई एकदम से चोट लग जाए तो सूजन आ जाती है, पेड़ में सूजन आ गई, ठीक है ना। पेड़ में सूजन आ जाने की वजह से, ठीक है ना, एबनॉर्मल ग्रोथ हो जाती है और यहां से हमें एक अच्छी क्वालिटी की लकड़ी नहीं मिलती इस हिस्से से, इसलिए हमारे लिए डिफेक्ट है एबनॉर्मल ग्रोथ, ठीक है ना, रिंड गैल डिफेक्ट, ठीक है। एक है फॉक्सिनेस, आप लकड़ी काट कर लाए ओवर मेच्योर ट्री की, यानी कि जो पेड़ अब बूढ़ा होने वाला था उस लकड़ी को काट कर आपने ऐसे रख दिया, लेकिन उसको प्रॉपर वेंटिलेशन, हवा पानी नहीं मिल रहा है, ठीक है ना, तो वो धीरे धीरे लाल पीला पड़ना शुरू हो जाता है, उसे कहते हैं फॉक्सीनेस, ठीक है। ड्राई रॉट, लकड़ी के अंदर क्या हो, धीरे धीरे फंगस का अटैक हो जाए, प्रॉपर वेंटिलेशन ना मिले, तो पुअर वेंटिलेशन की वजह से लकड़ी सूख कर फंगस के अटैक की वजह से पाउडर की तरह झड़ने लगती है, इसे कहते हैं ड्राई रॉट डिफेक्ट।
ठीक है। अगला है वेट रॉट डिफेक्ट। अगर लकड़ी को कभी गीली हो जाए, कभी सूख जाए, जैसे आपने देखा होगा जो बाहर बेंचें पड़ी रहती हैं पेड़ों के नीचे, कभी बारिश हुई गीली हो गई फिर सूख जाती हैं, फिर बारिश हुई गीली हो गई सूख जाती हैं, धीरे धीरे ग्रेइश कलर की, डार्क ग्रेइश पड़ने लग जाती हैं, सड़ जाती हैं लकड़ी। वेट रॉट, लकड़ी का सड़ जाना, रॉटिंग हो जाना, वेट रॉट डिफेक्ट, ठीक है। चलिए अब जैसे एक सवाल ये भी पूछ लिया जाता है कई बार कि मुझे बताइए अमरूद की लकड़ी, गुआवा की लकड़ी किस काम आती है? साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट्स बनाने के काम आती है। बबूल की लकड़ी एग्रीकल्चरल इंस्ट्रूमेंट्स बनाने के काम आती है। मलबरी की लकड़ी, सब लोग लिखकर बताएंगे, स्पोर्ट्स गुड्स बनाने के काम आती है। जैक फ्रूट की लकड़ी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स बनाने के काम आती है। बेंटीक की लकड़ी, ठीक है ना, आपकी बोट बनाने के काम आती है, ठीक है ना। प्लाईवुड की लकड़ी, ठीक है ना, प्लाईवुड की लकड़ी बेसिकली ये ऐसे उल्टा लिखा होना चाहिए, इधर उल्टा हो गया ये। टीक की लकड़ी प्लाईवुड बनाने के काम आती है। अच्छा, टीक की लकड़ी से आप कई सारी चीजें बना सकते हैं। फर, जो सारा महंगी क्वालिटी का फर्नीचर होता है वो टीक की लकड़ी से बनता है, ठीक है ना। दो तरह की लकड़ी जो खास फर्नीचर बनाने के काम आती है, टीक की और शीशम की। अगर आप देखेंगे तो शीशम से ज्यादा महंगी पड़ती है टीक की लकड़ी, क्योंकि इसका फिनिश ज्यादा अच्छा होता है, शाइन ज्यादा अच्छा होता है। लेकिन अगर आप ड्यूरेबिलिटी देखेंगे तो ड्यूरेबिलिटी आपको शीशम की लकड़ी में ज्यादा मिलती है, ठीक है। चलिए ठीक है, अब यहां पर उसी लकड़ी को अगर पतली पतली लेयरों में छील दिया जाए, पतली पतली लेयरों में छील दिया जाए तो उसे वीनर कहते हैं, ठीक है ना। लकड़ी की स्ट्रेंथ लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में ज्यादा होती है, रेडियल डायरेक्शन में कंपैरेटिवली कम होती है। लेकिन इसी वीनर को जब मैं क्या करता हूं, ठीक है ना, ऑल्टरनेटिवली प्लेस करता हूं, ठीक है ना, कैसे, एक लेयर ऐसे, दूसरी लेयर परपेंडिकुलर, तीसरी लेयर ऐसे, चौथी लेयर ऐसे, पांचवी लेयर ऐसे, छठी लेयर ऐसे, ऑड नंबर में, तो उसके कॉम्बिनेशन से बनता है प्लाईवुड। प्लाईवुड की खास बात यह होती है कि भाई लकड़ी के अंदर, एक नॉर्मल लकड़ी के अंदर एक डायरेक्शन में ज्यादा श्रिंकेज होता था, इसमें दोनों डायरेक्शन में कम श्रिंकेज होगा। इसकी उसकी स्ट्रेंथ एक नॉर्मल लकड़ी की एक डायरेक्शन में ज्यादा मिलती है, इसकी दोनों डायरेक्शन में अच्छी स्ट्रेंथ मिलती है। आपसे इंजीनियरिंग सर्विसेज में इसी बार यह सवाल पूछा गया, ठीक है ना, कि भाई साहब मुझे बता दीजिए कि सेवन प्लाई, सात प्लाई वाली जो प्लाईवुड आती है उसकी थिकनेस कितनी होती है। तो सात प्लाई वाली 9 mm की भी आती है, 12 mm की भी आती है, 15 mm की भी आती है, 16 mm की भी आती है। तीन प्लाई वाली, ठीक है ना, तीन प्लाई वाली तीन mm, चार mm, पांच mm और छह mm की आती है। पांच प्लाई वाली पांच, छह, आठ, नौ mm की आती है। सिर्फ इतना याद रखेंगे, तीन प्लाई, पांच प्लाई और सात प्लाई याद रखेंगे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, और कुछ नहीं याद करना है। जितना मैंने मार्क किया है सिर्फ उतना, ठीक है भाई।
अब यहां पर आपसे एक एडवांटेज, जैसे कि मैंने बताया, स्ट्रेंथ दोनों डायरेक्शन मिलती है, श्रिंकेज दोनों डायरेक्शन में कम होता है, ठीक है ना। और इसके इस्तेमाल से देखो लकड़ी का क्या होता है ना, लकड़ी यार पेड़ में से काट के नहीं, पेड़ अगर इतना चौड़ा है तो इससे चौड़ी क्या लकड़ी हो सकती है? नहीं हो सकती, क्योंकि इतना चौड़ा पेड़ था तो उसमें से मैक्सिमम जितना चौड़ा पेड़ है उतनी चौड़ी लकड़ी आ सकती है। तो आप कई सारे बल्लियों को जोड़कर एक खिड़की दरवाजा बनाते हैं। लेकिन प्लाईवुड, प्लाईवुड में क्या है, प्लाईवुड का आप इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं, आप लेयरिंग करके कितनी भी लंबी चौड़ी आप दरवाजा बनाना चाहें इसकी मदद से बनाया जा सकता है, ठीक है ना। तो that is advantage of plywood. खास बात यह है कि इसी वीनर की मदद से चिप बोर्ड, जिसे आप पार्टिकल बोर्ड कहते हैं, वो भी बनाया जाता है। जो लकड़ी वेस्ट हो जाती है, जो लकड़ी अच्छी क्वालिटी की नहीं होती है, जो लकड़ी हमारे किसी काम की नहीं होती है, हम उसको काट कर आरा मशीन के अंदर चूरा बना देते हैं। उसी चूरे को क्या करते हैं, कंप्रेस कर देते हैं मशीन के अंदर, और जितने बड़े साइज का बोर्ड बनाना चाहते हैं, जैसे बचपन में आप गत्ता कहते थे, ठीक है ना, वो पार्टिकल बोर्ड ही था, ठीक है ना। उसी पार्टिकल बोर्ड की वजह से सस्ती क्वालिटी का फर्नीचर, कैबिनेट, बॉक्सेस, खिलौना, ठीक है ना, ये सब बनाया जाता है, ठीक है। इससे इसका एडवांटेज ये है कि आप इसको, बस इसका एक दिक्कत होती है कि पानी में जल्दी खराब हो जाता है, पानी से दूर रखो बढ़िया चलेगा, ठीक है ना। हाँ, मतलब अगर आप इसकी एक टेबल, एक नॉर्मल लकड़ी की टेबल खरीदने जाएंगे तो कम से कम पंद्रह सोलह हजार रुपए की आएगी। इसकी एक टेबल खरीदने चले जाओ तीन हजार रुपए की आ जाएगी। <laughs> ठीक है, चलिए। तो इसकी खास बात यह होती है कि बस इसको, इसमें नेल मतलब कील ठोको को मत ज्यादा, ठीक है ना, और पानी से इसको बचा कर रखो। बाकी आप जिस भी शेप एंड साइज की बनाना चाहते हैं बन जाए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। अच्छा, अगला है लैमिन और बैटन बोर्ड। लैमिन और बैटन बोर्ड भी इसी वीनर से बनाए जाते हैं। अगर आप ध्यान दें तो हम क्या करते हैं, बैटन बोर्ड बनाने के लिए, बैटन बोर्ड बनाने के लिए एक वीनर की लेयर ऐसे बिछाई, एक वीनर की लेयर ऐसे बिछाई, उसके ऊपर हम क्या करते हैं, लगभग चौड़ी चौड़ी दो बल्ली 80 mm की ऐसे रखी, 80 mm की एक बल्ली रखी लकड़ी की, एक ऐसी रखी, एक ऐसी रखी, और इसके ऊपर एक और लेयर वीनर की लगा दी, देखो ऐसे लगी हुई है। तो 80 mm चौड़ी चौड़ी अंदर लकड़ी की बल्लियां लगाई जाती हैं, उससे बैटन बोर्ड बनता है। लेकिन लेमिन बोर्ड इससे अलग कैसे होता है, लेमिन बोर्ड के अंदर पतली पतली बल्लियां लगाई जाती है, देखो पतली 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 पतली, और वो पतली कितनी होती है, बहुत ज्यादा सात एम एम चौड़ी, बहुत ज्यादा सात एम एम। आप सोचिए यहां पर अस्सी एम एम, यहां पर सात एम एम चौड़ी, ठीक है ना, लेमिन बोर्ड। तो ये दोनों में फर्क है, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं। तो भाई इससे सवाल पूछे जा सकते हैं, जैसे normal according to relevant Indian standard code the weight of the timber to be reckoned at a moisture content of 8%, 12%, 0%, 4%। तो आपको बताना है कि भाई देखिए अगर मैं वेट बताना चाहता हूं एक लकड़ी का तो जनरली 12% मॉइस्चर कंटेंट पर बताता हूं। कितने परसेंट मॉइस्चर कंटेंट पे बताता हूं? 12% मॉइस्चर कंटेंट पे, ठीक है। आपसे जैसे एक सवाल ये पूछा जा सकता है, what is the presence of original rounded surface on the manufactured piece of timber called chip mark defect, torn grain defect, vein defect या डायगोनल ग्रेन। चिप मार्क जब होता है जब आप नुकीले आरा मशीन को इस्तेमाल कर लेते हैं। टॉर्न ग्रेन तब होता है जब उसके ऊपर कोई चीज गिर जाए वो फट जाए लकड़ी, ठीक है ना। When defect उसे कहते हैं जब उसका ओरिजिनल शेप वहां पर आपका एज it is रह गया, आपने उसे सॉ करना ही भूल गए, ठीक है, तो when defect answer होना चाहिए। डायगोनल ग्रेन तब होता है जब अनाड़ी आदमी आपके और मेरे जैसा अगर लकड़ी को क्या करने की कोशिश करता है, घिसने की कोशिश करता है, ठीक है, तो डायगोनल ग्रेन डिफेक्ट आ जाता है, ठीक है भाई, तो आंसर when defect हो गया। अगला है on the basis of seasoning characteristics highly refractory class A timber is classified as seasoning not required, moderately seasoned, slow and difficult to season या फिर रैपिडली सीजन्ड। सुजीत नागर कह रहा है मैं तो प्रो हूं। अच्छा चलो भैया प्रो हो यार तुम, <laughs> हम ही रह गए बस, हैं क्यों क्या कह रहे हो, मैं तो प्रो था। अच्छा आ, तो भैया देखो क्लास ए टिम्बर जो है slow and difficult to season रहता है, हाईली रिफ्रैक्टरी टिम्बर की कैटेगरी में आता है, ठीक है भाई। अच्छा अगला, अगला क्या है भाई, consider the following method of preservation of timber, ठीक है ना, डिपिंग, ब्रशिंग, प्रेशर इंप्रेगमेंटेशन। तो आपको डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ इफेक्टिवनेस के हिसाब से लगाना है। तो देखो सबसे ज्यादा इफेक्टिव कौन सा है, आप प्रेशर से लगा दीजिए, ठीक है ना। उससे आ, सबसे कम इफेक्टिव कौन सा है, डिपिंग या ब्रशिंग? ब्रशिंग सबसे कम इफेक्टिव होगा, दो, तो डिपिंग वाला इससे ज्यादा सही होगा, तो थ्री वन टू होना चाहिए। आंसर क्या हो गया, सी हो गया, ठीक है भाई। अगला देख लेते हैं, which of the following wood defect develops when a tree grows rapidly। अगर ट्री एकदम से रैपिडली ग्रो कर जाए तो उसे क्रोज ग्रेन डिफेक्ट हो सकता है, वाइडर एंगुलर रिंग्स हो सकती हैं, उसकी स्ट्रेंथ कम हो सकती है, क्या हो सकता है। एकदम से ग्रो होने की वजह से देखिए लकड़ी के बीच की लेयर जो होती है वो फट जाती है, जिसकी वजह से जो डिफेक्ट होता है उसे कहते हैं कोर्स ग्रेन डिफेक्ट, ठीक है ना। तो एनुअल रिंग्स, लेयर फट गई तो एनुअल रिंग्स वाइड हो जाएंगे, स्ट्रेंथ कम हो जाएगी, यानी कि तीनों कह रहा है, यानी कि सरकारी आंसर हो गया, ठीक है ना। ऑल ऑफ these होना चाहिए, वन टू थ्री।
ठीक है भाई, ये भी सही है। अगला, which of the following are the examples of industrial timber? Veneers, plywood, block board, impreg timber. Yes everyone, सभी बच्चों की तरफ से सेशन में लाइक होने चाहिए and I want everyone to make today. आपका टारगेट है कि you have to make 500 plus likes in the session today, ठीक है ना। सब लोगों को कोशिश करनी है कि we have to make a collaboratively cumulatively 500 plus likes in the session. क्या कह रहे हो, हो जाएगा? अच्छा जी, ये भी सही है। क्या कह रहे हो, जेई की पावर जानते नहीं हो? अरे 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 अरे, ठीक है। तो ध्यान देने की बात यह है कि वीनर्स कमर्शियल फॉर्म है भाई, एक लकड़ी थी आम, कमर्शियली उसको अलग अलग तरीकों के बोर्ड्स बनाने के लिए, वीनर बनाने के लिए, प्लाईवुड बनाने के लिए, इम्प्रेक टिम्बर बनाने के लिए, ब्लॉक बोर्ड बनाने के लिए हम लोग इसका इस्तेमाल कर रहे थे। यानी कि सरकारी ऑप्शन आंसर होगा ऑल ऑफ these, है जी, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, ठीक है। चलिए, which of the following is not an objective of seasoning of timber? Seasoning का ऑब्जेक्टिव इनमें से कौन सा नहीं है? Reduction of weight of the timber, reduction of natural defects in timber, reduction in shrinkage and warping, या increase in strength and durability. तो देखिए, ध्यान देने की सिंपल सी बात है, अगर हम इसको देखें तो सीजनिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से, अच्छा एक चीज इंपॉर्टेंट सबको शायद पता ना हो, आ, कल शाम की चार बजे की ये क्लास होगी, उस चार बजे की क्लास में भी मैं इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस आपको कराऊंगा, तो everyone has to be there. चार बजे की क्लास टेस्टबुक की एप्लीकेशन पे होगी, ठीक है ना। तो टेस्टबुक की एप्लीकेशन जो है आप सभी लोग डाउनलोड कर लें। और चलो चार बजे नहीं कराऊंगा कल, ऐसा करते हैं इसको कराते हैं छः बजे, नहीं छः, चलो ठीक है पाँच बजे, पाँच बजे चलो ठीक है, पाँच बजे ठीक रहेगा, ठीक। या रात को नौ बजे ही कराएं, तुम बता दो कमेंट करके पहले तो कि नौ बजे ही कराएं, मतलब आठ बजे से तो होगा ही होगा, वन ट्वेंटी प्लस क्वेश्चन का मैराथन सेशन करेंगे। अगर आप चाहते हैं कि एडिशनल क्वेश्चंस भी करा दें तो भाई थोड़े उसमें भी करा देंगे, ऐप पे भी करा देंगे थोड़े, ठीक है। नौ बजे तो नहीं होगी, आठ बजे से ही होगी क्लास, यूट्यूब पे तो आठ बजे से ही होगी। हाँ देखिए, रिडक्शन इन वेट ऑब्जेक्टिव था, नेचुरल डिफेक्ट्स में रिडक्शन हो जाए बढ़िया है, reduction in shrinkage and warping था, increase in strength and durability था, कह रहे कौन सा नहीं था? अच्छा, reduction in weight, reduction in natural defects, reduction in shrinkage and warping, increase in strength and durability, not an objective of seasoning.
मैं तो खुद अब ये क्वेश्चन नहीं समझ पा रहा हूँ। हाँ भाई बताओ, तुम ही बता दो, तुम तो मुझे लग रहा मेरे से भी ज्यादा बुरी हाल में। ठीक है, देखो एक तो मैं चाहता था कि यार देखो सीजनिंग हो जाए तो ग्रोथ रुक जाएगी, मॉइस्चर कंटेंट कम हो जाएगा, जिससे स्ट्रेंथ कम, स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी, ड्यूरेबिलिटी बढ़ जाएगी, ये ऑब्जेक्टिव था मेरा। श्रिंकेज भी कम हो जाएगा, ये भी ऑब्जेक्टिव था मेरा, ठीक है ना, उससे वेट भी कम हो जाएगा, ये भी ऑब्जेक्टिव था मेरा। नेचुरल डिफेक्ट, अच्छा नेचुरल डिफेक्ट तो रिडक्शन हो ही नहीं सकता ना, नेचुरल डिफेक्ट तो नेचुरली रहेगा ही रहेगा, उसमें तो कोई चेंज आ ही नहीं सकता, ठीक है, तो बी होना चाहिए आंसर, ठीक है ना, B should be the right answer, ठीक है। <clears throat> प्लाईवुड is specified by, कई जगहों पे इसके दो अलग अलग आंसर दिए, weight, volume, thickness, number of layers. हाँ जी, देखिए प्लाईवुड की अगर बात की जाए तो प्लाईवुड को कई जगहों पर थिकनेस के हिसाब से भी स्पेसिफाई किया गया है, कई जगहों पर नंबर ऑफ लेयर्स के हिसाब से भी स्पेसिफाई किया गया है, लेकिन अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए तो आप आंसर करेंगे कि हम इसे नंबर ऑफ लेयर्स के हिसाब से स्पेसिफाई करते हैं, ठीक है ना। Don't get confused, आपको कंफ्यूज होने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। चलिए, wood can be classified into X, Y and Z category on the basis of seasonal characteristics, durability, availability, elasticity. तो ध्यान देने की बात है, एक्स, वाई और जेड हम उसको अवेलेबिलिटी के हिसाब से करते हैं। अगर उसकी अवेलेबिलिटी 1415 मीटर क्यूब पर ईयर से ज्यादा है तो क्लास एक्स, 355 से 1415 मीटर क्यूब पर ईयर है तो क्लास वाई, और अगर 355 मीटर क्यूब से कम है पर ईयर तो क्लास जेड, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे, तो आंसर अवेलेबिलिटी हो जाएगा। According to IS 14315 1995, the maximum thickness of commercial veneers produced from the wood is, तो जो कमर्शियली वीनर्स प्रोड्यूस किए जाते हैं उनकी जो मैक्सिमम थिकनेस हो सकती है वो कितनी हो सकती है? 6 mm, ठीक है ना, सब लोग याद रखेंगे 6 mm। Knots reduce the tensile strength of wood across the grain, tangential to the grain, along the grain या फिर horizontal to the grain. Knot एक तरह का गांठ पड़ जाना, तो जब भी, भी लकड़ी के अंदर गांठ पड़ जाती है, ठीक है, तो उसकी स्ट्रेंथ जो है बेसिकली गांठ जो है उसकी strength, tensile strength basically along the grains क्या हो जाएँगी, रिड्यूस हो जाएगी, ठीक है ना, अलोंग the grains. अभी मीना बहुत अच्छे, ठीक है, और देख लेते हैं भाई।
अब आ जाते हैं स्टोन्स के ऊपर। सबसे ज्यादा बच्चों को अगर कहीं दिक्कत आती है तो इसी में आती है, ठीक है। क्यों? इसलिए नहीं कि मुश्किल है, इसलिए क्योंकि कंफ्यूजिंग हो जाता है। देखिए पत्थर जो है बहुत लंबे समय से इस्तेमाल कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि इनकी ड्यूरेबिलिटी बहुत ज्यादा होती है। इसका एग्जाम्पल है ताजमहल, कुतुब मीनार, लाल किला, ये सब, ठीक है ना, <clears throat> आमेर फोर्ट, दुनिया भर के। अच्छा, अब यहां पर अगर देखा जाए तो पत्थर जो हैं ड्यूरेबल भी बहुत बढ़िया और स्ट्रेंथ भी बहुत ज्यादा है, लेकिन इनको हम तीन तरह से क्लासिफाई करते हैं, जियोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, फिजिकल क्लासिफिकेशन और केमिकल क्लासिफिकेशन। अब अगर जियोलॉजिकल क्लासिफिकेशन की बात करता हूं तो तीन तरह की, जितना आप लिख सकते हैं लिख लिख कर याद कर लीजिए, क्योंकि यहां पे बहुत रोना होता है एग्जाम में इस पर्टिकुलर टॉपिक में, ठीक है ना। तो जियोलॉजिकल क्लासिफिकेशन जो है वो तीन टाइप की होती है, एक इग्नियस, एक होती है सेडिमेंट्री और तीसरी होती है मेटामॉर्फिक। फिजिकल क्लासिफिकेशन भी तीन टाइप की है, स्ट्रेटिफाइड, अनस्ट्रेटिफाइड और फोलिएटेड। केमिकल क्लासिफिकेशन भी तीन टाइप की है, कैल्शियस, सिलिशियस एंड आर्गिलिशियस। अब यहां पर अगर मैं सबसे पहले बात करता हूं तो सबसे पहली क्लासिफिकेशन जियोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में इग्नियस रॉक्स की कैटेगरी के अंदर अगर आप देखते हैं तो जो पत्थर आते हैं सब लोग लिख लिख कर याद करेंगे, जितना लिख सकते हो लिख डालो, basalt, dolerite, trap, ऑप्सी सॉरी ग्रेनाइट, साइनाइड और गैब्रो। सबसे ज्यादा पूछे जाने वाले पत्थर इनमें जो हैं वो है बसाल्ट, ग्रेनाइट और साइनाइड, ठीक है ना। सेडिमेंट्री रॉक में sandstone, limestone, laterite, dolomite, gypsum, shale, chalk. सबसे ज्यादा पूछे जाने वाले हैं सैंडस्टोन, लेटराइट, जिप्सम और शेल, ठीक है ना। मेटामॉर्फिक की कैटेगरी में आते हैं gneiss, schist, quartzite, marble, slate. सबसे ज्यादा पूछे जाने वाले हैं मार्बल, क्वार्ट्जाइट और स्लेट, ठीक है भाई। अब यहां पर अगर आप देखते हैं तो आप इग्नियस रॉक्स को भी तीन तरह से क्लासिफाई कर सकते हैं। इग्नियस रॉक्स को बेसिकली इरप्टिव रॉक्स के नाम से जाना जाता है। इग्नियस रॉक्स की जो क्लासिफिकेशन है वो तीन तरीके की है, लेकिन इग्नियस रॉक्स बनते हैं मॉल्टन मैग्मा के कूल डाउन होने की वजह से। अब अगर यहां पर देखा जाए तो ये तीन तरह से हैं, volcanic rock, hypabyssal rock, plutonic rock. अब यहां पर अगर देखा जाए तो सबसे पहले हैं, ठीक है ना, वॉल्केनिक रॉक, जो सरफेस के ऊपर फॉर्म हो जाते हैं उनको हम वॉल्केनिक रॉक कहते हैं, इसीलिए इनको एक्सट्रूसिव रॉक का नाम भी दिया गया है। क्या नाम भी दिया गया है? एक्सट्रूसिव रॉक का नाम भी दिया गया है। ये फाइन ग्रेन्ड होते हैं, इनके छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं, हल्के रंग के होते हैं, और इनका जो सबसे कॉमन एग्जाम्पल है वो है बसाल्ट। इसके अलावा ट्रैप, प्यूमाइस, ऑब्सीडियन। जितना एग्जाम्पल लिख सकते हैं लिख लीजिए, जितना लिख लिख कर अभी याद कर लेंगे एग्जाम में उतना ही काम आएगा। मैं फिर रिपीट कर देता हूं, ठीक है ना। जो हाथ बांधकर बैठा हुआ है घर में वो हाथ बांधकर ही एग्जाम में बैठेगा, ठीक है ना। अगर एग्जाम में वाकई में कुछ करना चाहते हो तो हाथ और दिमाग दोनों चलाने पड़ेंगे। और तीसरा काम भी कर सकते हो तो फिर तो कॉम्बिनेशन ऑफ ऑल बेस्ट हो जाएगा कि बोल बोल कर याद करो, जैसे मैं बोल रहा हूं आपके लिए, आपको लग रहा होगा कि मेरा काम है बोलना, ना काम मेरा नहीं है दोस्त, काम तो तुम्हारा ही है, तुम्हारी बजा तुम्हारी जगह पर मैं कर रहा हूं बस, ठीक है। दूसरा जो है वो है आपके हाइपेबसल रॉक। हाइपेबसल रॉक जो है वो धरती के नीचे फॉर्म होते हैं एट अ शैलो डेप्थ, शब्द इस्तेमाल कर रहा हूं एट शैलो डेप्थ, ये भी फाइन ग्रेन्ड होते हैं, ठीक है ना, लाइट कलर के होते हैं। इसका एकमात्र एग्जांपल जो आपको याद रखना है that is dolerite, that is dolerite, ठीक है भाई। इसके बाद अगर मैं बात करता हूं तीसरी and final classification is plutonic rock. इसको हम इंट्रूसिव रॉक के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से जानते हैं जी? इंट्रूसिव रॉक्स, ठीक है ना। इंट्रूसिव रॉक्स ये धरती के नीचे कंसिडरेबल, काफी ज्यादा डेप्थ पर फॉर्म होते हैं। ये कोर्स ग्रेन्ड होते हैं, गाढ़े रंग के होते हैं। इसका सबसे कॉमन एग्जांपल है ग्रेनाइट। इसके और भी कुछ एग्जांपल्स हैं जैसे कि गैब्रो, साइनाइट, डियोराइट। ये कुछ कॉमन एग्जांपल्स आपको इन तीनों क्लासिफिकेशन में याद रखने हैं। अब जैसे मेटामॉर्फिक रॉक है, मेटामॉर्फिक रॉक की कैटेगरी में अगर मैं चले जाता हूं, ठीक है ना, तो ग्नेस एक ऐसा रॉक है जो कि ग्रेनाइट से फॉर्म होता है। शिस्ट एक ऐसा रॉक है जो कि ग्रेनाइट से फॉर्म होता है। स्लेट एक ऐसा पत्थर है मेटामॉर्फिक का जो कि शेल से फॉर्म होता है। मार्बल एक ऐसा रॉक है जो कि लाइमस्टोन से फॉर्म होता है। क्वार्ट्जाइट एक ऐसा रॉक है जो कि सैंडस्टोन से फॉर्म होता है, या फिर आप कह सकते हैं मडस्टोन से भी फॉर्म होता है, ठीक है। अच्छा, ये कुछ कॉमन एग्जांपल्स आपको याद रखने हैं। फिजिकल क्लासिफिकेशन दूसरी क्लासिफिकेशन। अब कंफ्यूजन यहां से शुरू होगा, क्यों? क्योंकि जो पत्थर अभी तक आपने देखे वो जियोलॉजिकली देखे, लेकिन फिजिकली उन्हीं की क्लासिफिकेशन अलग तरीके से है। देखिए जैसे कि वहां पर सैंडस्टोन क्या था, एक सेडिमेंट्री रॉक था, लेकिन फिजिकली यहां पर एक स्ट्रेटिफाइड रॉक है, ठीक है ना। अब स्ट्रेटिफाइड की कैटेगरी में कौन से पत्थर आते हैं? Sandstone, limestone, shale, gypsum, slate. ज्यादातर पत्थर इस कैटेगरी में जो होते हैं वो सेडिमेंट्री नेचर के होते हैं, ठीक है ना। स्ट्रेटिफाइड रॉक्स वो रॉक्स हैं, अच्छा स्ट्रेटिफाइड रॉक्स कहते हैं किसको, आप मुझे बताएंगे, चलो ठीक है ना। अनस्ट्रेटिफाइड रॉक इनके उल्टे, ठीक है, जो कि बेसिकली ग्रेनाइट हो गया, बसाल्ट हो गया, ट्रैप हो गया, डियोराइट हो गया, डोलराइट हो गया, गैब्रो हो गया और साइनाइट हो गया, ठीक है ना। जिन जिन पत्थरों को देखकर ऐसा लगता है कि उनको पतली पतली लेयर जोड़कर बनाया गया है, वो स्ट्रेटिफाइड रॉक है, जो कि एक सॉलिड फॉर्मेशन दिखाते हैं जिसमें किसी तरह की लेयर फॉर्मेशन नहीं होती, वो अनस्ट्रेटिफाइड रॉक है। और फोलिएटेड रॉक वो हैं जो कि लेयर फॉर्मेशन तो दिखाते हैं लेकिन उनको पतली लेयर्स में आसानी से अलग भी किया जा सकता है, वो आपके फोलिएटेड रॉक्स हैं, जैसे कि स्लेट, शिस्ट, ग्नेस। लेकिन फोलिएटेड की कैटेगरी में ज्यादातर ऐसे पत्थर आते हैं जो मेटामॉर्फिक होते हैं नेचर में, लेकिन मार्बल और क्वार्ट्जाइट उसके अंदर दो एक्सेप्शन हैं जो कि मेटामॉर्फिक तो हैं लेकिन फोलिएटेड की कैटेगरी में नहीं आते। ठीक है भाई, बहुत अच्छे राजेंद्र पटेल, बहुत बढ़िया। ठीक है भाई, अगला है केमिकल क्लासिफिकेशन। जिन भी पत्थरों के अंदर मेजर इंग्रेडिएंट कैल्शियम होता है, लाइम होता है, वो होते हैं कैल्शियस रॉक, जैसे कि मार्बल, जैसे कि लाइमस्टोन, जैसे कि डोलोमाइट, जैसे कि जिप्सम, ये चारों के चारों लाइमस्टोन ही हैं एक्चुअली में। सिलीशियस रॉक जिनके अंदर मेजर इंग्रेडिएंट सिलिका होता है, ग्रेनाइट, बसाल्ट, ग्नेस, ठीक है ना, साइनाइड, ये सब क्या है आपके सिलीशियस हैं। ट्रैप, सैंडस्टोन, साइनाइड तो बोल ही दिया शायद मैंने, हाँ। आर्गिलीशियस की कैटेगरी में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, बच्चे इसी में कंफ्यूज होते हैं। स्लेट, लेटराइट और शिस्ट। लेटराइट एक सेडिमेंट्री रॉक है लेकिन आर्गिलीशियस है। आर्गिलीशियस रॉक वो होते हैं जिनके अंदर मेजर कॉन्स्टिट्यूएंट क्ले होता है और कुछ अमाउंट ऑफ एलुमिना भी मिल जाता है। ठीक है, वेरी नाइस। ठीक है, अब पत्थरों को बड़ी-बड़ी चट्टानों से तोड़कर लाना is quarrying of stone. Quarrying of stone के चार मेथड होते हैं। पहला मेथड खोद कर ले आओ, एक्सकेवेशन मेथड। दूसरा मेथड वेजिंग मेथड, छोटे छोटे पीसेस में काट कर ले आओ। तीसरा मेथड, अगर कोई पत्थर थोड़ा सा क्या है, हार्ड है, उसको हीट करके सॉफ्ट करा और तब उसको काट कर लिया, जैसे कि ग्रेनाइट, ठीक है ना। और एक फाइनल मेथड, अगर बहुत ज्यादा मुश्किल है तो ब्लास्ट कर दो, ब्लास्टिंग मेथड। ब्लास्टिंग के लिए जो दो मेजर एग्जांपल जो केमिकल्स इस्तेमाल किए जाते हैं, आप कमेंट करके बताएंगे, और उसमें से सबसे ज्यादा घातक कौन सा होता है वो भी आप मुझे बताएंगे। ठीक है भाई, तो दो में जो इस्तेमाल होते हैं, एक है ब्लास्टिंग पाउडर जिसे आप गन पाउडर कहते हैं, दूसरा है डायनामाइट। इसमें सबसे ज्यादा जो खतरनाक एक्सप्लोजिव है वो है डायनामाइट, ठीक है ना। सबसे खतरनाक एक्सप्लोजिव कौन सा है? डायनामाइट। इसका जो मेजर कॉम्पोजिशन है वो क्या है? नाइट्रोग्लिसरीन। लिखकर बताएंगे, नाइट्रोग्लिसरीन, सब लोग लिखकर बताएंगे। Nitroglycerine is the major ingredient of dynamite. Exam में पूछा जा सकता है, ठीक है।
अब जब पत्थर तोड़ के ले आए तो पत्थर तो ऐसा टेढ़ा मेढ़ा एड़ा था, इसको काट पीट के बढ़िया परफेक्ट शेप एंड साइज दे दिया छैनी हथौड़े से, ड्रेसिंग ऑफ स्टोन। इससे क्या हुआ, देखने में भी अब पहले से अच्छा लग रहा है, कोई छोटे मोटे इंपरफेक्शंस होंगे वो भी रिमूव हो जाएंगे, ठीक है ना। बस, तो रेजिस्टेंस टू वेदरिंग इसकी बढ़ जाती है। फिर उसी पत्थर को कुछ, इसका कोई परफेक्ट टाइम नहीं है, छह महीने भी लग जाते हैं, बारह महीने भी लग जाते हैं, सीजनिंग की जाती है, जिससे कि पत्थर पहले से हार्ड, पहले से कॉम्पैक्ट, पहले से वेदर रेजिस्टेंट हो जाता है, यानी कि उसकी ड्यूरेबिलिटी बढ़ जाती है। ठीक है, चलिए बहुत अच्छे। अब पत्थरों में बहुत सारे टेस्ट किए जाते हैं, जैसे कि एब्रेशन टेस्ट किया जाता है। किस मशीन में किया जाता है लिखकर बताएंगे, डोरीज टेस्टिंग मशीन में किया जाता है। क्यों किया जाता है? वियरिंग रेजिस्टेंस निकालने के लिए। एक किया जाता है एट्रीशन टेस्ट, किसमें किया जाता है? डेवल्स मशीन में किया जाता है। किस लिए किया जाता है? रेट ऑफ वियर रेजिस्टेंस निकालने के लिए, ठीक है ना। एक किया जाता है क्रशिंग स्ट्रेंथ टेस्ट, किसमें करते हैं? कंप्रेशन टेस्टिंग मशीन में करते हैं। किस लिए करते हैं? ठीक है ना, रेजिस्टेंस टू ग्रेजुअल लोडिंग निकालने के लिए, यानी कि कंप्रेसिव स्ट्रेंथ निकालने के लिए। स्मिथ टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट, सॉल्युबल मैटर पता करने के लिए कि भाई पत्थर में कोई सॉल्युबल मैटर तो नहीं है कि लगाया और कल को पत्थर रोड में लगाया, पानी में बारिश हुई, घुल के चला गया। ओहो। ब्रैड्स टेस्ट, ठीक है ना, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, फ्रॉस्ट रेजिस्टेंस पता करने के लिए। एसिड टेस्ट वेदर रेजिस्टेंस निकालने के लिए। क्रिस्टलाइजेशन टेस्ट, ये भी ड्यूरेबिलिटी निकालने के ही काम आता है। हार्डनेस टेस्ट, ठीक है ना, जो एब्रेशन टेस्ट था वो हार्डनेस टेस्ट ही था, लेकिन आपको ये सवाल पूछा जाता है कि किस स्केल पे हार्डनेस को मेजर किया जाता है, आप बताएंगे मोज स्केल पर किया जाता है, ठीक है ना। Impact test, resistance to sudden loading, और water absorption test, water absorption limit को निकालने के लिए, और एक अच्छे बिल्डिंग स्टोन की वाटर एब्जॉर्प्शन लिमिट पांच परसेंट होती है। कितनी होती है? पांच परसेंट। अब डोरीज टेस्टिंग मशीन में आपने क्या किया था? हार्डनेस टेस्ट यानी कि एब्रेशन टेस्ट किया था, ठीक है ना। तो वो बेसिकली उसमें जो फैक्टर है अगर जीरो से चौदह के बीच में है तो वो एक सॉफ्ट रॉक है, अगर चौदह से सत्रह के बीच में तो एक मीडियम हार्ड रॉक है, और सत्रह से ज्यादा है तो एक हार्ड रॉक है। इंपैक्ट टेस्ट यानी कि टफनेस टेस्ट आपने किया है तो एक स्टोन को अच्छा स्टोन रोड में इस्तेमाल करने के लिए तब माना जाता है जब उसकी टफनेस कोफिशिएंट की वैल्यू किससे ज्यादा हो, उन्नीस से ज्यादा, वेरी टफ स्टोन। सोलह से सत्रह है लगभग तो फिर मॉडरेट टफ है, और अगर सोलह से कम है तो पुअर टफ है।
एट्रीशन टेस्ट, ठीक है ना, एक अच्छे स्टोन की बेसिकली, ठीक है ना, एट्रीशन की जो वैल्यू है वो दो परसेंट से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। किससे ज्यादा नहीं होनी चाहिए? दो परसेंट से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। वेरी नाइस, ठीक है भाई। अब हार्डनेस टेस्ट करने के दो तरीके होते हैं, एक तो चाकू से लेकर ऐसे काट के देखो, दूसरा जो एक पहला तरीका था किसमें, डोरीज टेस्टिंग मशीन की मदद से। तो इंडियन स्टैंडर्ड कोड कहता है कि जो हार्डनेस है एक स्टोन की वो उसके अंदर किस तरह के मिनरल प्रेजेंट है इस पर डिपेंड करती है। अब अगर मिनरल टैल्क है तो उसकी हार्डनेस मोह स्केल पे कितनी होगी, वन होगी। सब लोग लिखकर बताएंगे। जिप्सम की कितनी होगी, दो होगी। कैल्साइट की कितनी होगी, तीन होगी। फ्लोराइड की कितनी होगी, चार होगी। एपेटाइट की कितनी होगी, पांच होगी। फेल्ड्स्पर की कितनी होगी, छह होगी। ठीक है ना। क्वार्ट्ज की कितनी होगी, वेरी इंपॉर्टेंट, सात होगी। टोपैज वेरी इंपॉर्टेंट कितनी होगी, आठ होगी। कोरेंडम की नौ होगी। डायमंड दस होगी। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, ठीक है भाई। अब ध्यान देने की बात यह है जैसे ग्रेनाइट है, बहुत ज्यादा पूछा जाता है कि कहां इस्तेमाल होता है, ठीक है ना, तो ब्रिज के पियर्स बनाने में बहुत ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है। मार्बल का इस्तेमाल ऑर्नामेंटल वर्क करने के लिए बहुत ज्यादा किया जाता है। लाइमस्टोन का इस्तेमाल सीमेंट और लाइम बनाने के लिए खास इस्तेमाल किया जाता है। स्लेट का इस्तेमाल डैम प्रूफिंग वर्क में किया जाता है। लिखकर बताएंगे स्लेट का इस्तेमाल कहां किया जाता है, डैम प्रूफिंग वर्क में। डैम प्रूफिंग वर्क जैसे कि रूफिंग, फ्लोरिंग। क्वार्ट्जाइट का इस्तेमाल बहुत बार पूछा गया है, रिटेनिंग वॉल्स में इस्तेमाल किया जाता है। बसाल्ट का इस्तेमाल रूबल मैसनरी वर्क में किया जाता है। कंकड़ का इस्तेमाल आपको याद होगा आज ही के सेशन में हमने बात करी थी, हाइड्रोलिक लाइम बनाने के काम आता है। यहां तक सबको क्लियर है तो क्लियर लिखकर मुझे बता सकते हैं। और हर बच्चा क्या करेगा, सेशन को शेयर जरूर करेगा भाई। मैं चाहूंगा कि इस सेशन को सभी लोग शेयर जरूर करें। मैं दो मिनट का ब्रेक ले रहा हूं क्योंकि दो घंटे से बोल रहा हूं तो गला जो है थोड़ा सा, ठीक है, तो दो मिनट का हम लोग ब्रेक ले रहे हैं, लेकिन उस दो मिनट के अंदर सभी बच्चे सेशन को लाइक भी कर देंगे और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर देंगे, ठीक है। तब तक मैं पानी पी लेता हूं जब तक आप शेयर कर रहे हैं। <clears throat> तो जय साहब पेपर फोड़ना है अपने को, ठीक है ना। अच्छा, कितने बच्चे ऐसे हैं यहाँ पर जिन्होंने शॉर्ट नोट्स बनाए हुए हैं, ठीक है ना, जिन्होंने बनाए हुए हैं वो येस कमेंट करके बता सकते हैं और जिन्होंने नहीं बनाए हुए हैं वो नो बता सकते हैं।
कुछ बच्चे हैं जिन्होंने बनाए भी हैं, कुछ बच्चों ने नहीं, कंप्लीट नहीं हुआ है। देखो कंप्लीट नहीं है तो ना हो गया ना, या तो आंसर हाँ होता है या ना। ऐसे थोड़ी होता है कि सिलेक्शन हुआ सर हो गया था, थोड़ा थोड़ा हुआ था सिलेक्शन, पूरा नहीं हो पाया, ऐसा नहीं होता, या तो होता है या नहीं होता, ठीक है। लेकिन यह है कि कोशिश ये करा करें कि सभी लोग शॉर्ट नोट्स अपने ज़रूर बनाया करें। हालांकि क्लास के बाद शॉर्ट नोट्स मैं आप लोगों को अपने टेलीग्राम ग्रुप के थ्रू दे दूंगा, ठीक है ना। Shubham Agarwal sir testbook, video के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भी दिया गया है, ठीक है। हाँ, और सभी बच्चे जो हैं मैं हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप लोग टेस्टबुक की एप्लीकेशन ज़रूर डाउनलोड कर लें, क्योंकि पता नहीं बहुत सारे बच्चों ने मुझसे एक सवाल पूछा, क्योंकि मैंने टेस्टबुक को ज्वाइन किए हुए शायद मेरे को अब डेढ़ महीना हो गया है शायद, और उससे पहले मैं काफ़ी सालों तक अपने प्रीवियस ऑर्गेनाइजेशन में था। काफ़ी सारे बच्चे निराश भी हुए कि मैंने उस ऑर्गेनाइजेशन को छोड़ा और नए ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन किया। इससे कई सारे बच्चों को हो सकता है थोड़ा सा दिक्कत भी महसूस हुई होगी, लेकिन मेरा प्राइम मोटिव रहा है हमेशा स्टूडेंट, और प्राइम मोटिव यही था। टेस्टबुक के इंडिया के अंदर सबसे अच्छी टेस्ट सीरीज़ है, और मैं ये चाहता था कि बच्चों को सबसे अच्छी टेस्ट सीरीज़ मिले, सबसे अच्छे सॉर्टेड नोट्स हैं हिंदी में भी और इंग्लिश लैंग्वेज दोनों में। कई सारे बच्चे हिंदी में भी पढ़ना चाहते हैं, कई सारे बच्चों ने इंग्लिश में पढ़ना चाहते हैं। तो अगर आप टेस्टबुक की एप्लीकेशन डाउनलोड करके उनके सेक्शन में जाके देखोगे नोट्स, मतलब मैं अपने आप को ये नहीं कह सकता कि यार मैं एक बेस्ट टीचर हूँ, मतलब कभी शायद कोई नहीं कह सकता, मैं मैं तो बिल्कुल नहीं कह सकता हूँ अभी, ठीक है ना। मतलब मैं तो आज से पचास साल बाद भी नहीं कहूँगा, लेकिन मैं इतना ज़रूर कह सकता हूँ आज बहुत कॉन्फिडेंटली कि सबसे अच्छे नोट्स और सबसे अच्छी टेस्ट सीरीज, सबसे अच्छा कंटेंट एक बच्चे के लिए एग्ज़ाम निकालने के लिए शायद सबसे ज़्यादा ज़रूरी यही होता है। तो सबसे अच्छी टेस्ट सीरीज़ अगर आपको यहाँ मिलती है, सबसे अच्छा कंटेंट, नोट्स, जैसे कई बार बच्चे मेरे से कहते हैं सर नोट्स दे दो, तो भाई सबसे अच्छे नोट्स आप टेक्स्ट बुक की एप्लीकेशन डाउनलोड करो, उसमें जाओ ले लो, ठीक है ना। दूसरी बात, आपके लिए यहाँ पर जो कोचिंग है अफोर्डेबल है। हमने बीटेक कितने में किया, डिप्लोमा कितने में किया, हम सब लोग जानते हैं। आप कमेंट करके अपना एक आइडिया भी दे सकते हो कि कितने पैसे खर्च कर दिए होंगे आपने चार साल बीटेक में और तीन साल डिप्लोमा में, ठीक है ना। तो इम्पोर्टेंट ये है कि आज ये आपको सारी टेस्ट सीरीज, सारे नोट्स, सारी क्लासेस कितने रुपए में देते हैं? शायद साढ़े तीन चार हज़ार रुपये में।
ठीक है ना। तो अगर उसके बाद भी अगर बच्चे लेते नहीं है, उसमें भी आनाकानी करते हैं, तो मुझे तो फिर लॉजिक ही नहीं समझ में आता। सही बताऊँ, मतलब मैं इसमें लुभाने वाली बात भी कर सकता हूँ, लेकिन वो मेरे से होती नहीं है, क्योंकि जिस चीज़ पे क्लियर है उस पर क्लियर है, ठीक है ना। तो इतने सालों पैसे बर्बाद करके देखें, एक बार यूटिलाइज करके देख लो, सही बात है। तो बस आपको कुछ नहीं करना, टेस्टबुक की एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, उसमें जाइए, एजे एग्जाम्स को एक्सप्लोर करिए, वहाँ पे सबसे अच्छे टेस्ट सीरीज हैं, सबसे अच्छे सब्जेक्ट वाइज नोट्स हैं, हर एक टॉपिक के ऊपर बहुत सॉर्टेड, बहुत प्रिसाइज, और क्या कहते हैं क्लासेस भी हैं, ठीक है। आप AE JE का सब्सक्रिप्शन हर बच्चे के पास होना चाहिए। मतलब जैसे मैंने एक चीज़ बहुत एनालाइज करी, कई जगहों पर कॉस्ट बहुत ज़्यादा है, कई जगहों पर कॉस्ट बहुत कम है। अब देखिए कई सारे बच्चे इसको ऐसे भी देखते हैं कि मेरे को सबसे सस्ते में मिल जाए, कई सारे बच्चे ऐसे भी देखते हैं कि यार मेरे को सबसे अच्छा मिल जाए। बस मैंने ये चूज़ किया कि बच्चे को अच्छा भी मिले और ठीक रेट में भी मिले, तो वो टेक्स्ट बुक था। क्यों? क्योंकि वो आपको पूरा सब्सक्रिप्शन हर एग्जाम का, हर एग्जाम का सब्सक्रिप्शन आपको एक सिंपल सा सब्सक्रिप्शन दे दे रहा है, जिसमें कि सारे एग्जाम के नोट्स भी मिल जा रहे हैं, सारे एग्जाम की टेस्ट सीरीज भी मिल जा रही हैं, हिंदी इंग्लिश में भी मिल जा रही है, नॉन टेक टेक की भी मिल जा रही हैं, क्लासेस भी मिल जा रही हैं। तो क्या बुरा है यार, ठीक है ना भाई। आप और मैं तो स्टूडेंट और टीचर है ना भाई, सही बात है। आपको जहाँ अच्छा मिलेगा आप वहाँ पढ़ेंगे, जहाँ मुझे अच्छा मिलेगा मैं वहाँ पढ़ाऊंगा, एक स्टूडेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से, सिंपल एज that, ठीक है। <clears throat> तो हमें अच्छा करना है, हमें सिलेक्शन बनाना है अपना, अपने जीवन को सक्सेसफुल बनाना है। देखिए सिंपल सी बात है, ठीक है ना। चलिए, तो कल मैराथन सेशन भी है, महाकुंभ सेशन भी है कल building materials के ऊपर। हाँ, उसके ऊपर हम करीब सौ डेढ़ सौ सवाल जो भी हो सकते हैं सारे लगा डालेंगे कल। As per Mohs scale of hardness, the hardness dash moving from quartz to gypsum, ठीक है ना, increases, decreases, remains same, first increases then decreases. अब देखो यार हार्डनेस जा रही है क्वार्ट्ज से जिप्सम की तरफ, ठीक है ना। तो क्वार्ट्ज का आ, भाई मोह स्केल पे कितना नंबर था, सात था। जिप्सम का कितना नंबर था, तीन था। तो भाई डिक्रीज हो रही है, सिंपल। क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है, ठीक है। Identify the incorrect statement with respect to laterite stone. Laterite stone is an igneous rock. हाँ, लेटराइट तो सेडिमेंट्री रॉक होता है, गलत है। Laterite stone is suitable for rough stone masonry work, हाँ कर सकते हैं। Can split into thin slabs, हाँ कर सकते हैं, ठीक है ना। Laterite stone has porous and cellular structure, हाँ पोरस स्ट्रक्चर होता है इसका, तो इग्नियस नहीं होता, ये सेडिमेंट्री होता है, ठीक है। तो गलत स्टेटमेंट है जी। स्टोन दिए गए हैं, which of the classification are incorrect. देखो बसाल्ट इग्नियस होता है, ग्रेनाइट इग्नियस होता है, स्लेट सेडिमेंट्री नहीं होता, शेल सेडिमेंट्री होता है, ग्रिस मेटामॉर्फिक होता है, लाइमस्टोन तो सेडिमेंट्री होता है, मेटामॉर्फिक नहीं होता। तो स्लेट और लाइमस्टोन सही तरीके से नहीं दिए हैं, स्लेट और लाइमस्टोन डी बन गया।
ठीक है ना? Yes. Which of the following building stone absorbs water more? Quartzite, slate, shale या ग्रेनाइट? ठीक है ना? तो स्टोन एब्जॉर्ब्स वाटर मोर। देखो क्वार्ट्जाइट की मॉइस्चर कंटेंट लिमिट होती है लगभग एक परसेंट, एक परसेंट, ठीक है ना। स्लेट भी करता है लगभग एक परसेंट, शेल करता है लगभग दस परसेंट, ग्रेनाइट की भी कम है लगभग दो तीन परसेंट, एक से दो परसेंट के आसपास है। तो वो कह रहा है कि एब्जॉर्ब्स वाटर मोर, तो शेल सबसे ज्यादा करता है, शेल। ठीक है, चलिए बहुत अच्छे। Based on geological classification, six rock types are given below. ठीक है, identify the rock type which do not fall under the category of metamorphic. ठीक है, शिस्ट एक मेटामॉर्फिक रॉक होता है, स्लेट एक मेटामॉर्फिक रॉक होता है, बसाल्ट एक इग्नियस रॉक होता है, मार्बल एक मेटामॉर्फिक रॉक है, ग्नेस एक मेटामॉर्फिक रॉक है, क्वार्ट्जाइट एक मेटामॉर्फिक रॉक है, लाइमस्टोन एक सेडिमेंट्री रॉक है। तो बसाल्ट और लाइमस्टोन नहीं लाए करते हैं। ठीक हो गया, परफेक्ट। ठीक है भाई। Which of the following process used to extract or take out stones from the natural rock bed? Quarrying, placing, placer mining, fertilization, building. तो ध्यान देने की बात यह है कि यार अगर देखा जाए नेचुरल रॉक बेड से निकाल कर एक्सट्रैक्ट करके तोड़ कर लाने को हम क्वेरिंग ऑफ स्टोन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? क्वेरिंग ऑफ स्टोन्स। ठीक है भाई, ठीक है, यस। ssc je की कल से नई क्लासेस शुरू हो रही हैं सॉइल मैकेनिक्स के साथ, कल शाम पांच बजे से। ठीक है भाई। अच्छा, आप टेस्टबुक की एप्लीकेशन पर अगर जाते हैं और सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो उसके अंदर आप डिस्काउंट कोड एक यूज कर सकते हो, शुभम सर। बस डिस्काउंट कोड में शुभम सर लिख देना, वो डिस्काउंट हो जाएगा। ठीक है, चलो। Which of the following is not a durability test conducted on a building stone? Mohs scale test, acid test, Smith test या फिर ब्रैड्स टेस्ट। और सीबीटी टू में इस बार बहुत पंगा होगा, उसके लिए आपको बहुत ध्यान देना पड़ेगा। देखो एक चीज बता देता हूं आपको, not a durability test, तो मोह स्केल टेस्ट जो है वो हार्डनेस टेस्ट होता है, हार्डनेस निकालने के काम आता है। एसिड टेस्ट ड्यूरेबिलिटी टेस्ट है, स्मिथ टेस्ट ड्यूरेबिलिटी टेस्ट है, ब्रैड टेस्ट ड्यूरेबिलिटी टेस्ट है। तो मोह स्केल टेस्ट हो जाएगा आंसर। ठीक है। Which of the following durability test of stone is prescribed by Bureau of Indian Standard? अच्छा, ड्यूरेबिलिटी टेस्ट इनमें से ऐसा कौन सा है जो बीआईएस ने रिकमेंड किया है? Smith test, crystallization test, Brad's test, acid test, ये चारों ही ड्यूरेबिलिटी के टेस्ट हैं, लेकिन इसमें क्रिस्टलाइजेशन टेस्ट एक ऐसा टेस्ट है जो कि Bureau of Indian Standard recommend करता है, प्रिस्क्राइब करता है। ठीक है।
Schist is a type of metamorphic rock, sedimentary rock, igneous rock या फिर मिनरल। तो शिस्ट जो है आपका बैठता है एक मेटामॉर्फिक रॉक। किससे, कौन से स्टोन से फॉर्म होता है आप कमेंट करके बताएंगे। Specific gravity of most of the building stones lies between दो से ढाई, ढाई से तीन, तीन से साढ़े तीन, साढ़े तीन से चार। तो भाई साहब एक अच्छे बिल्डिंग स्टोन की जो स्पेसिफिक ग्रेविटी होती है वो 2.7 से 2.9 के बीच में, जो कि ऑप्शन के हिसाब से बी बनेगा, क्योंकि 2.7 से 2.9 के बीच की जो रेंज है वो बी ऑप्शन में आ रही है, ठीक है ना। और ये ग्रेनाइट से फॉर्म होता है शिस्ट। किससे फॉर्म होता है? ग्रेनाइट से, ठीक है। Limestone is a type of plutonic rock, igneous rock, sedimentary rock या फिर मेटामॉर्फिक रॉक। तो देखिए लाइमस्टोन जो है वो एक हो जाता है सेडिमेंट्री रॉक, ठीक है। Stones use for ornamental work should be soft, hard, light या फिर हैवी। ऑर्नामेंटल वर्क में आपको क्या करना होगा? कार्विंग करनी होगी। अब कार्विंग करने के लिए स्टोन का सॉफ्ट होना जरूरी है, सॉफ्ट, ठीक है। Crushing strength of a good building stone should be more than 50 megapascal, 100 megapascal, 150 megapascal या 200 मेगापास्कल। तो it should be greater than 1000 KG per centimetre square, या फिर आप कह सकते हैं 100 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर, और न्यूटन पर एमएम स्क्वायर ना कहें तो मेगापास्कल भी कह सकते हैं। तो बी आपका एक परफेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है भाई। आ जाते हैं पेंट के ऊपर। पेंट को पूरा समराइज कर दिया मैंने एक ही टेबल के अंदर। देखो पेंट जो है आपकी अपीयरेंस बढ़ाने का काम आता है, पहली चीज। दूसरा प्रोटेक्टिव लेयर की तरह काम करता है। अब पेंट के अंदर बेसिकली पांच इंग्रेडिएंट होते हैं, बेस, व्हीकल, व्हीकल को दो और नामों से जाना जाता है, आप कमेंट करके बताएंगे, ठीक है ना। तीसरा पिगमेंट, चौथा ड्रायर और पांचवा सॉल्वेंट। सॉल्वेंट को हम एक और नाम से जानते हैं थिनर। अब बेस जो है बेसिकली पेंट की जो बल्क होता है पेंट का वो इसी की वजह से होता है, जो बाइंडिंग प्रॉपर्टीज होती हैं वो इसी की वजह से होती हैं, अल्ट्रावायलेट रेज से बचाने का काम भी ये करता है। खास बात यह है कि इसके बेस के कुछ एग्जाम्पल जो आपको खास याद रखने हैं, that is white lead, red lead और लिथोफोन, ठीक है ना। वहीं पर व्हाइट लेड जो है वो टिम्बर पे प्रेफर किया जाता है, रेड लेड स्टील वर्क पे प्रेफर किया जाता है। व्हीकल को हम लोग कैरियर और बाइंडर के नाम से भी जानते हैं, इसके कुछ एग्जाम्पल आप लोग मुझे बताएंगे। व्हीकल का काम होता है सारे इंग्रेडिएंट्स को मिलाकर सस्पेंशन में रखना, जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर, ठीक है ना, पॉपी ऑयल, टंग ऑयल, सबसे कॉमन एग्जाम्पल आप मुझे बताएंगे, लिनसीड ऑयल, नट ऑयल, या फिर आप ऐसा कह सकते हैं फाइनली स्टैंड ऑयल। पिगमेंट जो है वो बेसिकली इंपरफेक्शन छुपाने का काम आता है और इसका प्राइम मोटिव होता है पेंट में कलर प्रोवाइड करना। सॉल्वेंट और थिनर जिसके एग्जाम्पल हैं टर्पेंटाइन, नेप्था, बेंजीन, और ये बेसिकली Spreading power of the paint बढ़ाने के काम आते हैं। ड्रायर का काम होता है पेंट को जल्दी सुखाना। इसका सबसे कॉमन एग्जांपल है लिथार्ज। लिथार्ज को हम लोग बेसिकली केमिकल कॉम्पोजिशन के हिसाब से क्या कहते हैं, आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। अब यहां पर ध्यान देने की बात यह है कि जो बेस है, ठीक है ना, उस बेस के अंदर जैसे कि एल्यूमिनियम पेंट है, एल्यूमिनियम पेंट के अंदर व्हीकल की तरह इस्तेमाल किया जाता है वर्निश को। एग्जाम्पल जो मैं पूछ, जो मैं मार्क कर रहा हूं सिर्फ वो खास ध्यान रखेंगे, वर्निश को, ठीक है ना, ऑयल वर्निश को एज अ व्हीकल इस्तेमाल किया जाता है। एल्यूमिनियम पेंट की जो रिफ्लेक्टिव प्रॉपर्टीज अच्छी होती हैं, इसलिए इसको थोड़े अंधेरे वाले एरिया जहां पे जैसे फैक्ट्रीज वगैरह होती है उसमें इस्तेमाल किया जाता है। अच्छा, लिथार्ज का जैसे कि मैंने केमिकल कॉम्पोजिशन आपसे पूछा था तो it was lead oxide, ठीक है ना। मैंने जहां तक देख रहा हूं किसी का भी आंसर आया नहीं है, बहुत बढ़िया, ठीक है। चलो, एस्बेस्टॉस पेंट, ये मोस्ट फायर रेजिस्टेंट पेंट होता है। इसके अंदर जो बेस होता है वो एस्बेस्टॉस खुद होता है, ठीक है ना। ये थर्मल इंसुलेशन और साउंड इंसुलेशन दोनों के काम आता है, और एस्बेस्टॉस का इस्तेमाल वहां पर भी किया जाता है, ठीक है ना, जैसे कि आपको अच्छा मैंने बता ही दिया, फायर रेजिस्टेंट सीमेंट बनाने के लिए, ठीक है भाई। अच्छा, इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो एक जो इससे सवाल पूछा जाता है सेल्यूलोज पेंट से। सेल्यूलोज पेंट के अंदर बेसिकली जो व्हीकल इस्तेमाल किया जाता है that is petroleum, और इसमें जो बेस होता है वो मिथाइल आपका सेल्यूलोज होता है, नाइट्रोजन कॉटन होता है। लिखकर बताएंगे नाइट्रोजन कॉटन, यहां पे लिखा हुआ नहीं है। सेल्यूलोज पेंट का इस्तेमाल कार, बाइक, प्लेन, इन पे जो पेंट होता है इस पे किया जाता है। क्यों? क्योंकि इसकी resistance to acid, resistance to alkalis, resistance to smoky air, ठीक है ना, इनकी रेजिस्टेंस काफी ज्यादा अच्छी होती है, इसकी शाइन बहुत बढ़िया होती है, इसका लस्चर बहुत बढ़िया होता है। बिटुमिनस पेंट का इस्तेमाल वहां पर किया जाता है जैसे स्टील के कोई पाइप है, आपको उसको अंडर वाटर डालना है तो उसके ऊपर बिटुमिनस पेंट लगा दिया जाता है, ठीक है ना। तो इसके अंदर आसफाल्ट एज अ बेस इस्तेमाल किया जाता है और नेप्था एज अ व्हीकल इस्तेमाल किया जाता है। आपसे ये सब एग्जाम में सवाल पूछे जा सकते हैं, ठीक है भाई। आ, इस सीमेंट पेंट नहीं, इनेमल पेंट। इनेमल पेंट से एक सवाल बनता है कि इनेमल पेंट के, के अंदर एज अ वार्निश क्या इस्तेमाल किया जाता है, तो आप बता सकते हैं इनेमल पेंट के अंदर as a varnish, sorry vehicle, as a vehicle की तरह वार्निश को इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। Yes, very nice everyone. चलिए, अब व्हीकल में जैसे कि मैंने आपको बताया था कुछ एग्जांपल, इसका सबसे कॉमन एग्जांपल होता है linseed oil. Linseed oil most common example है, ट्रांसपेरेंट होता है, इसका अपना कोई रंग नहीं होता, ठीक है ना, लेकिन ये बहुत थिन होता है, ये सूखने में समय लेता है, इसीलिए इसको उबाल कर ठंडा करके इस्तेमाल किया जाता है, जिसे कहते हैं बॉइल्ड लिनसीड ऑयल। वो थोड़ा थिक हो जाता है, ठीक है ना, जल्दी सूख जाता है। स्टैंड ऑयल, स्टैंड ऑयल तब इस्तेमाल किया जाता है जब आपको शाइनी और ड्यूरेबल सरफेस चाहिए हो। टंग ऑयल तब इस्तेमाल किया जाता है जब आपको एक सुपीरियर क्वालिटी का पेंट चाहिए हो। पॉपी ऑयल का इस्तेमाल तब किया जाता है जब आप चाहते हैं कि पेंट अपना रंग ना छोड़े लंबे समय तक।
और किसी भी ऑर्डिनरी वर्क में आप नट ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है भाई। व्हीकल की तरह अगर मैं आपको बोलता हूं, ठीक है, तो लिथार्ज सबसे कॉमन एग्जांपल था, ठीक है ना। लिथार्ज का मैंने बताया भी था आपको, लेड ऑक्साइड पीबीओ, ठीक है ना। इसमें जो रेड लेड है वो एज अ बेस भी इस्तेमाल किया जाता है और रेड लेड को एज अ ड्रायर भी इस्तेमाल किया जाता है। ये गलत लिखा है, ये ड्रायर है भैया, ये ड्रायर है, ठीक है ना। तो लिथार्ज तो एक ड्रायर होता है, व्हीकल बोल दिया मैंने भी। ओके, लगता है अब मैं भी थोड़ा थक रहा हूं धीरे धीरे, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, हम पहले पूरा बिल्डिंग में रिवाइज करेंगे, उसके बाद ही मूव करेंगे आगे कहीं, ठीक है। अगला है वार्निश। देखो वार्निश भी क्या एक तरह का पेंट ही है, ठीक है ना, पेंट ही है। कैसे? ध्यान देने की बात यह है कि वार्निश जो है वो खासकर लकड़ी के ऊपर ब्रिलियंस लाने के लिए लाया गया है। जैसे कि आप देखिए लकड़ी इस हिस्से में यहाँ पे वार्निश लगा हुआ है, देखिए चमकदार, तो इससे इसकी ब्रिलियंस आ जाती है, इसमें शाइन आ जाती है और भाई आसानी से पानी में खराब नहीं होती, देखने में बढ़िया लगती है, ठीक है ना। तो वुड ग्रेन्स के ऊपर लगाने के काम आता है। अभी वार्निश भी बेसिकली चार टाइप के हैं, oil varnish, spirit varnish, water varnish और आसफाल्ट वार्निश। ऑयल वार्निश जो होता है मोस्ट ड्यूरेबल वार्निश होता है। आपसे कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि मोस्ट ड्यूरेबल वार्निश का नाम बताइए, आप कमेंट करके बताएंगे। इसके अंदर जो रेजिन इस्तेमाल किए जाते हैं वो है एम्बर और कोपल, और जो सॉल्वेंट इस्तेमाल किया जाता है that is boiled linseed oil. आपको अभी अभी बताया था boiled linseed oil, most durable varnish. Spirit varnish, इसके अंदर लैक और शिलैक को एज अ रेजिन इस्तेमाल किया जाता है और मिथाइलेटेड स्पिरिट इसके अंदर सॉल्वेंट है। वाटर वार्निश, इसके अंदर शिलैक को इस्तेमाल किया जाता है और हॉट वाटर एज अ इसमें क्या इस्तेमाल किया जाता है, सॉल्वेंट। हालांकि resins are not soluble in water, ये रेजिन्स जो होते हैं पानी के अंदर सॉल्युबल नहीं होते, लेकिन एकमात्र स्लैक है जो कि हॉट वाटर के अंदर सॉल्युबल होता है। लेकिन अगर आपसे कोई पूछे कि क्या वार्निश पानी में सॉल्युबल होते हैं, नहीं होते। आसफाल्ट वार्निश, जिसको कई बार टर्पेंटाइन वार्निश भी बोला गया है, क्योंकि आसफाल्ट वार्निश के अंदर रेजिन को आसफाल्ट की तरह इस्तेमाल किया जाता है, मतलब आसफाल्ट को रेजिन की तरह इस्तेमाल किया जाता है, और इसके अंदर जो सॉल्वेंट होता है वो बेसिकली क्या होता है, टर्पेंटाइन होता है, ठीक है। तो टर्पेंटाइन, इसीलिए इसको कभी-कभी आसफाल्ट वार्निश की बजाय टर्पेंटाइन वार्निश भी कह दिया जाता है। अच्छा, जो मैप होती है, जो पिक्चर्स होती हैं, जो उस पर वार्निश लगाया जाता है वो वाटर वार्निश होता है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। अगर कोई प्री फैब्रिकेटेड स्टील वर्क है तो स्टील वर्क के ऊपर कोई वार्निश लगाया जाएगा तो बिटुमिनस पेंट बोला था ना, यही था वो आसफाल्ट वार्निश। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया नागर साहब, ठीक है। अब बात बिटुमिन की चली है तो बिटुमिन पे तो बातचीत करनी पड़ेगी। देखिए बिटुमिन क्या है, बिटुमिन नेचुरली अकरिंग मटेरियल है, पहली चीज, नॉन क्रिस्टलाइन सॉलिड है, ठीक है ना। तीसरा कि ये विस्कस होता है नेचर में। सॉलिड फॉर्म में इसी को आप एस्फेल्ट कहते हैं और सेमी फ्लूइड फॉर्म में इसी को आप बिटुमिन कहते हैं। क्या कहते हैं? बिटुमिन। मिनरल तार लिखा हुआ है, बिटुमिन कहते हैं, ठीक है ना। इसका रंग काला हो सकता है, गाढ़ा ब्राउन हो सकता है। अब अगर मैं बिटुमिन और तार के बीच के एक बेसिक डिफरेंस की बात करता हूं, क्योंकि बहुत ज्यादा सवाल इसके ऊपर एग्जाम में बनते हैं। बिटुमिन जो है वो बेसिकली आपका फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से मिलता है फ्रॉम the petroleum. किससे मिलता है लिखकर बताएंगे, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से। लेकिन तार आपका किससे मिलता है? डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन से मिलता है। किसके? वुड और कोल से। आपका जो बिटुमिन है it is soluble in carbon tetrachloride या फिर कार्बन डाइसल्फाइड। लेकिन तार जो है वो सॉल्युबल होता है किसके अंदर? टाउलिन के अंदर। टेम्परेचर चेंज से अगर मैं बात करता हूं, ज्यादा इफेक्ट जो पड़ता है वो तार पे पड़ता है। टेम्परेचर चेंज होने की वजह से बिटुमिन पे कम फर्क पड़ता है। ज्यादा पॉल्यूटिंग तार होता है क्योंकि इसमें कार्बन कंटेंट ज्यादा होता है। और खास बात यह है कि पानी से रेजिस्टेंस जो है वो बिटुमिन की ज्यादा होती है, ठीक है भाई। एक सवाल और भी पूछा जाता है कि मुझे स्पेसिफिक ग्रेविटी बता दीजिए बिटुमिन की और तार। सभी बच्चे कमेंट करके बताएंगे। तो बिटुमिन की स्पेसिफिक ग्रेविटी भी बतानी है और आपको तार की भी बतानी है। बिटुमिन की 0.98 से 1.02 के बीच में स्पेसिफिक ग्रेविटी होती है, ठीक है ना। कहीं जैसे ए के पटेल साहब ने 0.97 बोला, दैट इज आल्सो ओके, उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना। लेकिन तार की स्पेसिफिक ग्रेविटी कितनी होती है? हाँ जी, तार की specific gravity it is approximately 1.04 से, ठीक है ना, 1.12 के आसपास, ठीक है ना। तो कहीं पे 1.02 से ही दिया है, कहीं पे 1.03, कोई परफेक्ट वैल्यू नहीं है, लेकिन आप कह सकते हैं 1.04 से 1.12 के आसपास, ठीक है भाई, ये भी सही है। फिर अगर इसके बाद बात आती है तो बिटुमिन भी बेसिकली चार टाइप के हैं, bitumen emulsion, blown bitumen, cutback bitumen और आपका प्लास्टिक बिटुमिन। देखिए सबसे पहले बिटुमिन इमल्शन की बात करता हूं। बिटुमिन इमल्शन का इस्तेमाल पेवमेंट्स में किया जाता है टैक कोट करने के लिए, बहुत बार पूछा गया है। क्या करने के लिए, सब लोग लिखकर बताएंगे, टैक कोट करने के लिए।
ब्लोन बिटुमिन, ब्लोन बिटुमिन कुछ इस तरह बनाया जाता है कि जब हम बिटुमिन को एक हाई टेम्परेचर पर ले जाते हैं, उसके थ्रू एयर पास करते हैं, तो जो बिटुमिन की फॉर्मेशन होती है उसे ब्लोन बिटुमिन कहते हैं। इसका इस्तेमाल बेसिकली दो जगहों पर किया जाता है, जहां पर मुझे डैम प्रूफिंग वर्क करना हो या जहां पर मुझे हीट इंसुलेटिंग मटेरियल की तरह इसका इस्तेमाल करना हो, यानी कि थर्मल इंसुलेशन वर्क करना हो। ठीक है भाई। जो तीसरा टाइप का बिटुमिन है कटबैक बिटुमिन, सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला बिटुमिन। जब भी मैं बिटुम, बिटुमिन की विस्कोसिटी को घटाने के लिए उसके अंदर कोई इमल्सिफाइंग एजेंट मिलाता हूं, जैसे कि एग्जांपल के तौर पर केरोसिन, जैसे कि नेप्था, जैसे कि कोई किसी तरह का ऑयल, तो उसे कटबैक बिटुमिन कहा जाता है। इसका इस्तेमाल खास दो जगहों में किया जाता है, एक रोड कंस्ट्रक्शन में और एक सॉइल स्टेबलाइजेशन में। आपसे एक सवाल और भी बन सकता है कि जनरली सर कितने परसेंटेज में करते हैं सॉइल स्टेबलाइजेशन में इस कटबैक बिटुमिन का इस्तेमाल? दो से चार परसेंट। सब लोग लिखकर बताएंगे, दो से चार परसेंट। ठीक है यार, बात तो ठीक है, कर लेंगे जी, ठीक, okay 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 okay, ठीक है। अगला अगर मैं यहां पे बात करता हूं, the last is plastic bitumen. Plastic bitumen का इस्तेमाल बेसिकली कहां किया जाता है? जब मुझे कहीं, ये बहुत बार पूछा गया ईएसई में भी और एई एग्जाम से भी पूछा गया, जेई एग्जाम से भी पूछा गया, ठीक है। जैसे पूछा गया कि लीकेजेस को स्टॉप करने के किस बिटुमिन का, प्लास्टिक बिटुमिन का। कहीं पे कोई मैसनरी स्ट्रक्चर है, ईंट का, पत्थर का, उसमें क्रैक आ गया, फिल करने के लिए किसका इस्तेमाल करूं? ये प्लास्टिक बिटुमिन का। बहुत बार पूछा गया, ठीक है। अब इस प्लास्टिक बिटुमिन को अगर आप बात करते हैं तो प्लास्टिक बिटुमिन के अंदर बेसिकली एक बिटुमिन होता है, एक थिनर मिला होता है और एक इसमें फिलर मटेरियल होता है। वो फिलर मटेरियल कितनी परसेंटेज में होता है कई बार पूछा गया है, ठीक है ना। और मुझे लगता है कि ये पूछा भी जा सकता है स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन में। तो चालीस से पैंतालीस परसेंट, चालीस से पैंतालीस परसेंट, वेरी नाइस, ये भी सही है, ठीक ठीक है ना। और आज के सेशन में सभी बच्चों को 500 प्लस लाइक्स करने हैं विद अ क्यूमुलेटिव इफेक्ट, ठीक है ना। यस, चलिए बहुत अच्छे। अब यहां पर ध्यान देने की बात यह है कि यहां पर बिटुमिन के अलावा जो दूसरा है वो है तार। और तार कैसे मिल रहा था? डिस्ट्रक्टिव। देखो फ्रैक्शनल और डिस्ट्रक्टिव में अंतर बताओ। देखो अगर मैं एक पेट्रोलियम प्रोडक्ट है, उसी पेट्रोलियम प्रोडक्ट से जो क्रूड ऑयल जमीन से निकलता है उसी से डीजल बनाता हूं, उसी से केरोसिन बनाता हूं, उसी से पेट्रोल बनाता हूं, तो मैं उसके फ्रैक्शनल पार्ट को तोड़ तोड़ कर उसको प्रोसेस करके उसी से डीजल उसी से पेट्रोल बना रहा हूं। तो बिटुमिन भी उसी से ही बना रहा हूं, fractional distillation of the petroleum. लेकिन जब लकड़ी और कोयले की बात आती है तो उसको जलाकर, उसको डिस्ट्रक्ट करके, उसकी प्रॉपर्टीज को चेंज कर कर जो मैं बनाता हूं वो है तार। बात तो पते की है, ठीक है ना। तो भाई ये भी विस्कस होता है, ऐसा नहीं कि ये विस्कस मटेरियल नहीं है, लेकिन ये किससे मिल सकता है? वुड से मिल रहा है तो वुड तार, कोल से मिल रहा है तो कोल तार। अगर आपको याद हो तो प्रिजर्वेटिव में हमने एक प्रिजर्वेटिव पढ़ा था टिम्बर के अंदर, क्रियोसोट ऑयल। तो क्रियोसोट ऑयल बेस्ट प्रिजर्वेटिव माना गया था टिम्बर के ऊपर लगाने के लिए। क्यों? क्योंकि वो लाइफ ऑफ the timber को दो गुना कर दे रहा था, ड्यूरेबिलिटी ऑफ the timber को बढ़ा दे रहा था। किससे बनाया था? वो इसी वुड तार और इसी कोल तार से बनाया जाता है। अब ये जो वुड तार है ये भी पाँच ग्रेड में बांटा जा सकता है। रोड तार ग्रेड वन, रोड तार ग्रेड टू, रोड तार ग्रेड थ्री, रोड तार ग्रेड फोर, रोड तार ग्रेड फाइव। अगर मैं यहाँ पर ध्यान देता हूँ तो सबसे ज्यादा बार अगर कोई रोड ग्रेड पूछा गया एग्जाम के अंदर तो वो है रोड ग्रेड थ्री और रोड ग्रेड फाइव। फिर भी हम पाँचों के ऊपर बातचीत कर लेते हैं। रोड तार ग्रेड वन सरफेस कोट के लिए इस्तेमाल किया जाता है एग्रेसिव वेदर कंडीशंस में, जैसे कि कोल्ड वेदर कंडीशंस हैं, कहीं पे फेवरेबल कंडीशन जहाँ पर बहुत ज्यादा नहीं होती। लेकिन अगर नॉर्मल क्लाइमेटिक कंडीशंस और सरफेस कोट करना है तो आप रोड तार ग्रेड टू से कर सकते हैं। अगर कहीं पे रिन्यूअल कोट करना है, रिन्यूअल कोट करना है तो रोड तार ग्रेड थ्री का इस्तेमाल करेंगे। अगर कहीं पे बेस कोर्स में वुड तार, इसका तार का इस्तेमाल करना है तो आप रोड तार ग्रेड फोर का इस्तेमाल करेंगे। और कहीं पे ग्राउटिंग के पर्पस से सबसे ज्यादा बार पूछे जाने वाला सवाल, ग्राउटिंग के पर्पस से आप किसका इस्तेमाल करेंगे? सबके, सबका आंसर होना चाहिए कमेंट सेक्शन में। रोड तार ग्रेड फाइव का इस्तेमाल करेंगे। Yes everyone, please comment in the comment section, किसका इस्तेमाल करेंगे? रोड तार ग्रेड फाइव का इस्तेमाल करेंगे। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, ठीक है भाई, बहुत बढ़िया। तो सबको याद है ना कि कल हम लोग रात आठ बजे से, ठीक है ना, कितने बजे से? नहीं, आठ बजे से नौ बजे से, इसमें नौ लिखा हुआ है। चलो आप चैनल पे एक बार देख लेना, सेशन अभी लाइव हो गया होगा। मेरे को आठ या नौ कंफर्म नहीं है, इसमें नौ लिखा हुआ है क्योंकि वैसे तो मैंने आठ बोला था, आ, देख लेंगे, चलो ठीक है ना, एक बार आप चेक कर लेना, ठीक है। और हम फिफ्टीन हंड्रेड प्लस सीरीज में चला रहा हूँ, जैसे आज हमने बीएमसी का पूरा रिवीजन कर, कर, कर रहे हैं हम लोग, ठीक है ना। तो उसमें अब रिवीजन करने के बाद एग्जाम में तो आंसर भी करना है क्वेश्चन का, तो इसीलिए हम लोग क्या करेंगे, आ, कल इसके ऊपर जो भी क्वेश्चंस हमारे पास बेस्ट क्वेश्चंस हो सकते हैं, जो एग्जाम में लगता है कि आ सकते हैं, चाहे वो किसी भी एग्जाम में आए हों या अपने बनाए गए कुछ नए क्वेश्चंस हों, उस हर तरीके के क्वेश्चन जो हैं कल हम सेशन में करेंगे, ठीक है, बीएमसी। फिर परसों हम ऐसे ही जैसे हम आज रिवीजन कर रहे हैं बीएमसी का, परसों हम एस्टिमेट का पूरा रिवीजन करेंगे, ठीक है ना। फिर उसके अगले दिन हम एस्टिमेट के ऊपर जितने क्वेश्चन हो सकते हैं लगा देंगे, फिर उसके अगले दिन हम सर्वे का रिवीजन करेंगे, फिर उसके ऊपर अगले दिन ऐसे क्वेश्चन लगा देंगे। तो हर एक सब्जेक्ट का एक एक करके सॉइल मैकेनिक्स, स्टील, हाईवे, जितने सब्जेक्ट है अपने सारे एक सबका रिवीजन भी करते जाएँगे और सबका क्या कहते हैं क्वेश्चन भी लगाते जाएँगे, ठीक है ना। यस, ईशान कह रहे हैं सर 300 क्वेश्चन तक कराइए सर पर सब्जेक्ट। हाँ करा तो सकते हैं, अपनी जगह पे कंप्यूटर खड़ा कर देता हूँ तो करा सकते हैं, ये हो सकता है। क्या कह रहे हो, फ्री में क्लास हो रही है यूट्यूब पे तो कुछ भी बोलूँगा? अच्छा चलो ये बात भी ठीक है। वैसे चलिए एक अच्छी बात ये है कि कम से कम आप कह तो रहे हैं, लेकिन एटलीस्ट बात ये कि प्रैक्टिकल बात करते हैं, ठीक है ना। क्वेश्चन बनाने में, टाइप होने में, उनको सॉल्व करने में, उनको तैयार करने में, ये जो आपको मैं देने की भी कोशिश कर रहा हूँ, छः महीने से जब प्रिपेयर कर रहा हूँ तब आज आपको दे पा रहा हूँ। पाँच मिनट कमेंट में लिख दिया, ठीक है, तो ऐसी हरकतें मत करो। जैसी कुछ जो प्रैक्टिकली चीज़ें मैं कर सकता हूँ वो मैं आपके लिए कर दूंगा, और जो बेस्ट हो सकती है। अब तुम तो ऐसा कह रहे हो जी मेरे को एक साल का खाना दो दिन में खिला दो, तो वो नहीं हो सकता ना, ठीक है। हाँ तो ये चीज़ का थोड़ा सा हमें ध्यान रखना है। लेकिन मैं चाहूंगा कि सब आप सभी लोग अपने लिए ज़रूर क्लैपिंग करें, बहुत अच्छी क्लैपिंग करें आप सभी लोग मिलजुल के एक दूसरे के लिए, क्योंकि आप सबने पूरे सेशन में बैठकर पूरे building materials को रिवाइज कर दिया, हर एक टॉपिक को रिवाइज कर दिया, उसके ऊपर कुछ कुछ क्वेश्चन तो आज ही के सेशन में पचास साठ क्वेश्चन लगा डाले कम से कम, और कल के सेशन में भी 120 प्लस क्वेश्चन आप लगाने वाले हैं, ठीक है ना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात होती है और हर किसी के बस की बात नहीं है। बहुत सारे बच्चे इस सेशन में आए होंगे और चले गए होंगे, ठीक है ना, लेकिन जो शुरुआत से आखिरी तक बैठा है उसके लिए तो हैट्स ऑफ है भाई, ठीक है ना, क्योंकि वो मेहनत करने के लिए यातुर है, मेहनत करने के लिए तैयार है, सिलेक्शन के लिए वाकई में सीरियस है, and this is what is needed for the examination, ठीक है। So you can clap everyone for yourself. और आपको कोई भी दिक्कत आती है you can always email me on my email ID, ठीक है ना, Shubham S H U B H M Shubham dot A G A R W A L Agarwal dot faculty at the rate testbook dot com, ठीक है ना, पहली चीज। दूसरी चीज ये है कि आप सभी लोग टेस्टबुक की एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड कर लेना। टेस्टबुक की एप्लीकेशन के अंदर आप टेस्ट सीरीज को जरूर लगाएं, क्योंकि test series is the very important factor for any examination. जिस जिसको बच्चे को मैं दो बातें बोलूंगा, बस खास दो बातें आखिरी, जिसको सुनना है सुने, नहीं सुनना है मत सुने, क्योंकि एग्जाम देकर आएगा तो मेरी बात जरूर याद आएगी। एक, टेस्ट सीरीज जरूर लगानी है, पहली चीज, तो टेस्टबुक की एप्लीकेशन डाउनलोड कर ही लो हर हाल में, पहली चीज। दूसरी चीज, ठीक है ना, कि नॉन टेक नहीं तो सिलेक्शन नहीं। जो बच्चे नॉन टेक पे ध्यान नहीं दे रहे हैं, सर अपने आप को इंजीनियर हूँ, सिविल इंजीनियर हूँ, साइंस का स्टूडेंट हूँ, ये कर दूंगा, रीजनिंग में टीचर की जरूरत नहीं होती, प्रैक्टिस को क्या ही करना है उसका, जो ये इस तरह से सोच रहा है, जो पेपर दे के आएगा ना और उसके बाद बोला कसम से बता रहा हूँ, खून खौल जाएगा मेरा, ठीक है ना। <laughs> तो इतनी मेहनत करने के बाद अगर तुम सिलेक्शन अपना खराब कर दोगे तो, तो क्लास उसकी भी चल रही है and you can get it. रही बात, ठीक है ना, आपको शॉर्ट नोट्स चाहिए सब्जेक्ट के तो वो मैं आज अपने टेलीग्राम ग्रुप में डाल दूंगा, आप वहां से डाउनलोड कर लेना, ठीक है ना। इस सेशन का जो पीडीएफ है, ठीक है ना, लेकिन बहुत सारी चीजें आपको सेशन में ही मिलेंगी, पीडीएफ में नहीं मिलेंगी, ठीक है ना। तो लेकिन जितनी इंपॉर्टेंट चीजें होंगी वो पीडीएफ में होंगी, ठीक है, तो ये चीजें रहेंगी, ठीक। तो जितनी इंपॉर्टेंट चीजें वो पीडीएफ में डाल दूंगा, लेकिन जितनी चीजें आपको सेशन में बताई गई हैं वो हर चीज पीडीएफ में हो ये जरूरी नहीं है, ठीक है। तो take care for the day, और कल हम लोग फिर मिलेंगे आठ बजे नौ बजे, ठीक है ना, फॉर 120 प्लस क्वेश्चंस ऑन बीएमसी, जो टॉप क्वेश्चंस हैं। और कल का सेशन भी 100 लाइक के साथ ओपन होगा, जैसे कि आज आपने ओपन किया था। So take care for the day and you all are going to do great, क्योंकि आप सब लोग बेहतरीन हैं। So take care and good night and congratulations for revising the full subject in one session.